से आ, हम आपको बताने वाले हैं। <coughs> I am really sorry. हाँ, तो syllogism को बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि हम इसमें कवर क्या-क्या करने वाले हैं। तो syllogism में अगर प्री में देखा जाए तो प्री में आपको तीन टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। मेंस में भी इनमें से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वो टाइप्स लिख लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बिल्कुल बेसिक सिलॉग्स कराएंगे। तो यहाँ पे जो आपके टाइप वन सिलॉग्स होंगे जो आज हम पढ़ने वाले हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो है हमारे बेसिक सिलॉग्स का बिल्कुल बेसिक पढ़ेंगे कि भाई होता क्या है। टाइप टू जब आएगा हमारा तो टाइप टू में हम पढ़ने वाले हैं इसके आइदर और केसेस, ये भी हम आज ही बताएंगे आपको। फिर टाइप थ्री में हम आपको बताएंगे पॉसिबिलिटी के केसेस जो आजकल बहुत ट्रेंडिंग है, मतलब कि बेसिक अगर आ गया तो उसी के साथ थोड़ा बहुत रिलेट करके हमें पॉसिबिलिटी सीखना होगा। टाइप फोर में मैं आपको कराऊंगी न्यू पैटर्न के syllogism. अब आप बोलेंगे मैम syllogism में भी न्यू पैटर्न बता रहे हैं, हमने तो इतने ही केसेस देखे थे। जी नहीं, इसके अलावा भी syllogism में एक न्यू पैटर्न केस होता है जिसे हम बोल सकते हैं कोडेड syllogism, ठीक है। तो ये न्यू पैटर्न syllogism भी मैं आपको कराऊंगी। और कोडेड syllogism आपको अगर इस साल की बात करूं तो इस साल के काफी अच्छे लेवल के एग्जाम्स में देखने को मिला था। जनवरी में जो ibps po का मेंस हुआ था उसमें कोडेड syllogism आया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके मेंस के लिए और ये सब इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके प्री प्लस मेंस दोनों के लिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, वो बोल रहे हैं, पूछ रही है, अनुराग पूछ रहे हैं कि मैम नोट्स कहाँ मिलेंगे। पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, बट उसका थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा। कुछ ये सेशन खत्म होने के कुछ टाइम बाद ही मिलेगी, ठीक है, पर हाँ चौबीस घंटे के अंदर मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करें। रिवर्स syllogism करा दिया जाएगा, आप डोंट वरी, हर एक चीज यहाँ पे कराई जाएगी, ठीक है, हर एक चीज। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। न्यू पैटर्न केसेस में मैं आपको सब चीज करवा दूंगी और उसके बाद हम syllogism की ओवरऑल एक प्रैक्टिस भी करेंगे, ठीक है। चलिए बेसिक कॉन्सेप्ट, तो आज हम करने वाले हैं टाइप वन, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट में अब क्या होगा, syllogism आपको क्या मिलता क्या है एक्चुअली syllogism के क्वेश्चंस में आपको स्टेटमेंट, कथन दिए होते हैं, उसके नीचे कुछ कंक्लूजन्स मतलब कि निष्कर्ष दिए होते हैं, उसके नीचे मिलते हैं आपको पांच ऑप्शन और उन पांच ऑप्शन में से आपको कोई एक ऑप्शन टिक करना होता है, राइट। ये होता है आपका syllogism के क्वेश्चंस। अब इसमें स्टार्टिंग में बहुत साल पहले की बात है जब पॉसिबिलिटी के केसेस नहीं आए थे तो बस दो केसेस चलते थे एग्जाम्स में, वो थे टाइप वन और टाइप टू, मतलब कि बेसिक और आइदर और के केसेस। आज हम देखेंगे उन्हीं बेसिक कॉन्सेप्ट को आज हम करने वाले हैं, मतलब कि टाइप वन syllogism का।
अब ये जो बेसिक है, मतलब ये जो पूरा फंडामेंटल है सिलॉक्स का, ये चार पिलर्स पर टिका हुआ है, ठीक है। तो ये चार पिलर्स क्या-क्या है? इनमें आपके चार पिलर्स में एक है कुछ, एक है कुछ नहीं, एक है सभी और एक है कोई भी नहीं। मतलब थोड़ा अजीब लग रहा होगा, बट हाँ, ये ही चार स्टेटमेंट आपको पढ़ने होंगे, बस इसी में पूरा निचोड़ है सिलोगिज्म का। एक आएगा आपका सम ए आर बी, एक आएगा आपका some A are not B, एक आएगा no A is B and last all A are B. बस ये चार स्टेटमेंट्स के अकॉर्डिंग हम आपको वेन बताएंगे, उसके अकॉर्डिंग कुछ कंक्लूजन्स बताएंगे और फिर पूरा चैप्टर का जो बेसिक निचोड़ है वो आपके सामने क्लियर हो जाएगा। अब देखिए टाइप वन में एक्चुअली हम आपको कराने क्या वाले हैं, हम आपको बताएंगे कि कोई भी निष्कर्ष आपका सही और गलत कब होता है डेफिनेट केस में, ठीक है, not in possibility but in definite case. तो डेफिनेट केस मतलब कि जब आपसे वो कंक्लूजन की डिमांड कर रहा हो, या फिर हम बोल सकते हैं जब वो आपसे आंसर मांग रहा हो और उसे क्या चाहिए हो, पूरी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी चाहिए हो, मतलब वहां पे पॉसिबिलिटी या संभावना जैसा कुछ भी नहीं दिखेगा। वहां पे आपको मिलेगा, वहां पे आपको मिलेंगे डायरेक्ट सेंटेंसेस, डायरेक्ट एक कंक्लूजन मिलेगा। फॉर एग्जांपल वो डायरेक्ट कहेंगे कुछ मैंगो पपाया है और उसके अकॉर्डिंग कुछ वेन बना होगा, उसको देख के आपको बताना होगा क्या ये सही है या गलत। जब आप उस पर हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे ओनली तभी आप उस कंक्लूजन को सही करोगे, वरना अगर आपको उस पर श्योरिटी नहीं है और थोड़ा सा भी संदेह है तो आप उसे रॉन्ग कर देंगे। मतलब कोई भी कंक्लूजन सही कब होगा, जब आपको उस पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी। तो यहाँ पे जब आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी किसी भी कंक्लूजन पे, तभी आप उसे राइट करेंगे। दूसरी चीज, आपका निष्कर्ष कंक्लूजन कभी भी आपके कथन के विरुद्ध नहीं जाएगा, मतलब it should never opposes your statement, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं अगेंस्ट नहीं होगा स्टेटमेंट के, ठीक है।
For example if I say, मैं अगर आपको आके कहती हूँ कि आप सभी विद्यार्थी हैं, अब मैंने बोल दिया आप सभी स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके निष्कर्ष निकाले, अब आप बताना सही या गलत। मैंने तो बोल दिया, स्टेटमेंट बोल दिया ये सभी स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके बोले इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स नहीं हैं, तो आप क्या बोलेंगे, इनका निष्कर्ष हंड्रेड परसेंट गलत है, क्योंकि ये क्या किया इसने, इसने स्टेटमेंट के ना अपोजिट बात कर दी। इसलिए इसलिए यहाँ पे नॉट अगेंस्ट योर स्टेटमेंट, कोई भी कंक्लूजन आपके स्टेटमेंट के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। अगेंस्ट कब होता है? जब वो आपसे ठीक विपरीत बात कर रहा होता है। अगर वो अगेंस्ट हो जाता है आपके स्टेटमेंट के, तो वो वाला निष्कर्ष जो होगा वो गलत हो जाएगा। तीसरी चीज हमेशा याद रखिएगा, statement is always truth. Statement सत्य है, उसे भगवान मान लीजिए, है ना। तो यहाँ पे स्टेटमेंट इज ट्रुथ, उस पर शक मत कीजिएगा। वो बोलेगा ब्लू ग्रीन है, आप बोलेंगे हाँ है, और वो कुछ भी बोल सकता है, ठीक है, तो उसे दिल पे मत लीजिएगा। चलिए फिर आगे चले। बस ये था आपका एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। अगर कुछ क्वेरीज हो तो हाँ अनुराग जी पूछिए ना, यहाँ पे क्वेरीज, हम यहाँ पे खड़े हैं ना। हम्म, रॉन्ग होगा, वेरी गुड। चलिए फिर आगे चलते हैं, ठीक है। अब आ गए हम हमारे वन ऑफ द पिलर्स पे, मतलब कि एक पिलर पे। कोई भी स्टेटमेंट पढ़ने के बाद हम एक वेन डायग्राम बनाएंगे। एक मेथड होता है हंड्रेड फिफ्टी रूल, मैं उसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ और ना ही आप उसे, अ, सोचते होंगे कि उसे अप्लाई किया जाए, क्योंकि हमें बैंकिंग के एग्जाम्स में या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या चाहिए होती है, हमें चाहिए होती है एक्यूरेसी, और एक्यूरेसी आपके वेन डायग्राम से ही बनती है। इसलिए चाहे आपको एक दो सेकेंड, अ, ज़्यादा भी लग जाए, लेकिन एक्यूरेसी आपकी नहीं जानी चाहिए। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे हम, अ, वेन डायग्राम बनाएंगे और वेन डायग्राम के अकॉर्डिंग हम कैसे एज्यूम करेंगे हर एक चीज़ को, या फिर किसी भी निष्कर्ष को कब सही और कब गलत करेंगे। एक बात और मैं बताना चाहूँगी, यहाँ पे हमें तीन रिश्ते, अ, देखने को मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब कि एक तो होगा हमें सम मिलेगा, एक नो मिलेगा, एक ऑल मिलेगा, ठीक है। कुछ, कोई भी नहीं या फिर सभी, ये तीन ही रिश्ते होते हैं। तो चलिए आइए, ओके सिमरन, अ, मैं देख के आपको करती हूँ रिप्लाई, ठीक है। हाँ आइए, यहाँ पे आपका स्टेटमेंट है सम ए आर बी, कुछ ए बी है, इसको देखते ही हम एक वेन बनाएंगे। ए का कुछ पार्ट बी में आ गया, इसका हिंदी यहाँ पे सारा दे रखा है, ठीक है। फिर ये बोलते हैं पहला कंक्लूजन, अब बताइए कौन सा कंक्लूजन सही और कौन सा गलत। पहला कंक्लूजन है कुछ बी ए है, बी का कुछ हिस्सा ए में है, हाँ जी ये है तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है, इसलिए कर दीजिए इसे सही।
Some A are not B, कुछ ए बी में नहीं है। अब हम बोलेंगे ए का कुछ हिस्सा बी में है ये तो पता है, लेकिन ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है इसकी हमें गारंटी नहीं है। अब आप बोलेंगे मैम जो आपका हमेशा क्वेश्चन रहता है, मैम ये जो पार्ट है ए का ये थोड़े ना बी में है, तो बोलिए ना ये सही है। मैं बोलूंगी ये सही हो भी सकता है और नहीं भी, गारंटी नहीं है मुझे इसकी। क्यों नहीं है? क्योंकि जब भी नो का रिश्ता वो बताएगा तो वो आपको कुछ ऐसे नो के लिए कुछ स्ट्रेट लाइन करके उस पर क्रॉस बना देगा। अगर ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा, इसका मतलब ए में कुछ पार्ट शो करके वो बी से उसका क्रॉस का रिश्ता दिखाएगा, मतलब नो का रिश्ता दिखाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे तो नो का कुछ नहीं दिख रहा ना, सब पॉजिटिव पॉजिटिव है, इसलिए ये बात हम बोलेंगे हमें खुद नहीं पता कि ए का कुछ हिस्सा बी में है, मतलब है तो पता है पर नहीं है इसकी गारंटी नहीं है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक से हम आपको बता रहे हैं। आइए ओनली फर्स्ट फॉलो बता रही है Shreya and, uh, she is here. ठीक है, चलिए वेरी गुड। विद्या भी बता रही है, विशाल, गगन भी आ चुके हैं, okay very good. Some B are not A. Similarly अभी अभी जो समझाया बी का कुछ हिस्सा ए में नहीं है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, क्योंकि देखो एक्चुअली होता क्या है ना, बी का ये हिस्सा ए में है इसके बारे में हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, लेकिन बी का ये हिस्सा इस ए से क्या रिश्ता रखता है ये हमें खुद नहीं पता, और जब हमें ही नहीं पता तो हम कैसे बोल दें कि कुछ हिस्सा नहीं है ए में, तो ये भी हो जाएगा गलत। ऑल ए आर बी, क्या सभी ए बी के अंदर दिख रहे हैं? नहीं जी, हमें नहीं पता, इतने दिख रहे हैं ना, इतने की ही बात कीजिए, गलत हो गया। ऑल बी आर ए, सभी बी ए के अंदर है, फिर गलत हो गया। नो ए इज बी, जब भी नो बोले ना मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं है। अरे एक बात बताओ, कोई भी ए बी में नहीं है, एक सेकेंड ये क्या आ गया है, ओके, uh, कोई भी ए बी में नहीं है, इट मीन्स नो मतलब दोनों अलग अलग बैठेंगे। और यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे तो ए का कुछ हिस्सा बी में है। अब मैंने आपको तीन पॉइंट्स इससे पहले समझाए थे, वो बस ऐसी समझाने के लिए नहीं, यहाँ पे अप्लाई होने थे वो पॉइंट्स, मतलब यहाँ पे उसका एप्लीकेशन था। मैंने आपको बोला था कभी भी आपका जो भी निष्कर्ष होता है ना, आपके स्टेटमेंट के अपोजिट नहीं जाना चाहिए, मतलब कि उसके अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे ये बोल रहे हैं कुछ ए बी में है, स्टेटमेंट तो यही कह रहे हैं। यहाँ पे ये बोल रहे हैं भाई कोई भी ए बी में नहीं होगा, दोनों अलग होंगे। हम बोलेंगे आप तो हमारे स्टेटमेंट पे ही शक कर रहे हो, स्टेटमेंट के अगेंस्ट जा रहे हो, तो आप बिल्कुल गलत हैं। या फिर यहाँ पे देख के बता सकते हैं ना। और नो बी इज ए, हम बोलेंगे नहीं, नो मतलब कोई भी बी ए में नहीं है, तो आप तो गलत कह रहे हैं, ये तो हंड्रेड परसेंट गलत है। समझ में आई बात? हम्म। आगे चले, चलिए यहाँ पे ओनली फर्स्ट इज राइट, तो आप सब सही थे जिन्होंने भी आंसर किया था। अब आ गया है हमारा दूसरा statement, all A are B. देखिए मैंने आपको बोला है जितने भी अभी हमें स्टूडेंट्स ज्वाइन कर रहे हैं तो उन्हें एक बार मैं फिर से बता दूं, हम syllogism को फोर पार्ट्स में कंप्लीट करने वाले हैं।
उस टाइम थोड़े कम स्टूडेंट्स थे। पहला टाइप हम कर रहे हैं जो बेसिक है, उसके बाद आज हम इधर आइदर और के भी कॉन्सेप्ट सीखेंगे, कुछ क्वेश्चंस भी देख लेंगे, उसके बाद मैं आपको पॉसिबिलिटी बताऊंगी और उसके बाद new pattern cases. New pattern cases में आपके मेंस के क्वेश्चंस तो होंगे ही, जैसे कि कोडेड syllogism, और कुछ न्यू पैटर्न वर्ड्स को भी आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगी उससे, ठीक है। जैसे कि आजकल यूज हो रही है can be, can never be, आजकल यूज हो रहे हैं at least, at most, maximum, minimum, कम से कम, ज्यादातर, ये सभी वर्ड्स को हम किस तरीके से यूज करेंगे या फिर परसेंटेज बेस्ड syllogism कैसे किए जाते हैं, वो सब भी मैं इसी में बताऊंगी, ठीक है। तो आपको बस जुड़े रहना है डेली बेसिस पे 10 बजे यहाँ पे, और syllogism की तो हम छुट्टी कर देंगे, बहुत अच्छी तरीके से इसे कर लेंगे। चलिए फिर सभी ये भी है तो सबसे पहले हम वेन बनाएंगे। अब एक बात और, हर एक जो सेंटेंस होता है, एक बात तो मैं ये बोल दूं कि जो भाई जो भी सेंटेंस बोल रही होती हूँ ना, जो भी निकल रहा होता है, सभी सेंटेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ध्यान रखा रखा करिए। जैसे अभी मैं जो बोलने वाली हूँ, मैं ये बोलने वाली हूँ कि syllogism के एक स्टेटमेंट के बहुत सारे डायग्राम्स बन सकते हैं। अब उसमें पॉसिबल और स्टैंडर्ड डायग्राम्स होते हैं। हम कौन से डायग्राम बनाते हैं? स्टैंडर्ड डायग्राम। स्टैंडर्ड डायग्राम वो डायग्राम होता है जिसके बेसिस पे हमें करेक्ट कंक्लूजन मिल जाता है हमेशा, ठीक है। रियलिटी में अगर देखा जाए या पुराने ज़माने की बात की जाए तो होता क्या था, आपके स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बहुत सारे डायग्राम्स बनाए जाते थे, पॉसिबल भी और स्टैंडर्ड भी। उन सभी डायग्राम्स के बेसिस पे हम कंक्लूजन देखते थे। अगर वो कंक्लूजन, वो एक कंक्लूजन हर एक डायग्राम में सही बैठ रहा है तो वो कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाता था, और अगर वो एक भी कंक्लूजन में, एक भी डायग्राम में वो कंक्लूजन गलत हो जाता था तो वो कंक्लूजन रॉन्ग हो जाता था। समझ में आई बात मैम? एक बार <clears throat> ये क्या है, मुझे लगा कुछ बहुत अच्छी बात लिखी होगी। बोल रहे मैम एक बार हंस दो। ऐसा कौन सा मोमेंट होता है जब मैं हंसती नहीं हूँ? मैं हंसते हंसते ही पढ़ाती हूँ, ठीक है, एंजॉय करते करते, तो वो वो नेचुरल है। चलिए <clears throat> मुझे लगा आप कुछ पूछ रहे हैं हमसे। चलिए आइए, पहला कंक्लूजन, कुछ बी ए है, बी का कुछ हिस्सा ए में है क्या, दिख रहा है क्या? हाँ, आप बोलेंगे मैम ये है तो बी का हिस्सा ए में, सही हो गया। Some A are not B, क्या ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है? अरे यार सभी ए बी के अंदर है, मैंने बोला ना आप सभी स्टूडेंट्स हैं, स्टेटमेंट बोल दिया। अब कोई आके बोले कि आप इनमें इन, ये जो बैठे हैं ना इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स नहीं है, ऐसा हो सकता है, बट हाँ जब हम syllogism की बात करते हैं तो ये बात बिल्कुल गलत होगी, क्योंकि मैंने क्या स्टेटमेंट दी, ये सभी स्टूडेंट्स है, और जब मैंने बोल दिया तो आके कोई अब क्या बोल रहा है कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स नहीं है, तो वो पक्की तौर पे गलत बात कह रहा है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही हो गया, जब सभी ए बी के अंदर है तो कुछ ए बी कैसे नहीं होंगे जी, ये तो गलत है बिल्कुल। Some B are not A, अब बहुत ध्यान से देखना, आप बोलोगे मैम बी का जो ये वाला पार्ट है ना ये ए में नहीं है, तो ये तो सही है, हमें दिख रहा है। मैंने बोला नो वाला दिखा क्या आपको ऐसा कुछ?
बी का कुछ हिस्सा नो का रिश्ता बना रहा है क्या? नो के लिए क्रॉस चाहिए, क्रॉस नहीं दिख रहा है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। सम ए आर बी, कुछ ए बी है, आप सभी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप सभी स्टूडेंट्स हैं। और फिर कोई आके बोले कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स हैं, तो ये सही होगा या गलत? अरे सही होगा ना। एक बात याद रखना, जो मुझे पता है आपके माइंड में क्या चल रही होगी, आप बोलेंगे मैम कुछ नहीं सभी हैं, मैंने बोला उसने कुछ गलत थोड़ी ना कहा है, मैंने एक बॉक्स दिया चॉकलेट्स का, मैंने बोला इनमें सभी ना किटकैट रखी है, अब वो आके बोल देगा इनमें से कुछ किटकैट है, आप बोलोगे हाँ श्योरिटी तो है, तो ये कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाएगा। जब सभी किटकैट है तो कुछ चॉकलेट्स भी किटकैट ही होगी। ऐसे ही आ, मैंने आपको रिप्लेस कर दिया अभी चॉकलेट से, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी अगर बात करूँ, आप सभी स्टूडेंट्स हैं, कोई आके आके बोले इनमें से कुछ स्टूडेंट्स हैं, तो यह राइट कंक्लूजन होगा, क्योंकि वो बचे हुए लोगों के बारे में कुछ टिप्पणी नहीं दे रहा है, वो बोल रहा है कुछ लोग तो स्टूडेंट्स पक्का है, हम बोलेंगे हाँ ये बात तो सही है, जब सभी हैं तो कुछ तो होंगे ही। ऑल बी आ रहे, क्या सभी बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? हम बोलेंगे भाई ए बी का ये वाला हिस्सा ए के अंदर है या नहीं है हमें नहीं पता, तो भाई when we are not hundred percent sure we can't conclude. आगे देखिएगा, यहाँ पे हो गए हम चार छः सौ पार, तो थैंक यू एवरीवन छः सौ पार करने के लिए। और एक दिन ये हमें हज़ार पार भी लेके जाना है और वो दिन आज भी हो सकता है, बस आप लोगों को शेयर करना होगा इस सेशन को दूर तक, और यहाँ पे अ, सभी को बुला लेना होगा if you are enjoying the session. और लाइक्स इतने कम क्यों, लाइक्स भी कीजिए प्लीज़। चलिए <laughs> हाँ संजय जी, हम वापस आ गए हैं और अब ये कोर्स बिल्कुल आ, आ, दौड़ेगा, अब रुकेगा नहीं ये। चलिए, नो ए इज बी. अब देखो इसने क्या किया, कथन के विरुद्ध बात कर रहा है। अरे भाई सभी ए बी के अंदर है, क्या बात कर रहे हो? बोल रहा है कोई भी ए बी में नहीं होगा, दोनों अलग अलग बैठेंगे। हम बोलेंगे बिल्कुल गलत बात कर रहे हो जी, अभी मैंने बोला आप सब स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके बोले इनमें से कोई भी स्टूडेंट ही नहीं है, ऐसा तो हो ही नहीं, पहली बात ऐसा तो हो भी नहीं सकता मुझे लग रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि इसने मेरे स्टेटमेंट के अगेंस्ट बात कर दी। नो बी इज ए, हम बोलेंगे भाई बी का कुछ हिस्सा पक्की तौर पे ए के अंदर है, कैसे बोल रहे हो कोई भी बी ए में नहीं होगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, only first and fourth are correct. आया समझ? चलिए फिर आगे चलते हैं। वेरी गुड, लाइक्स बढ़ा दिए आपने सेकंड्स में, मतलब थैंक यू। चलिए अब तीसरा स्टेटमेंट पे आते हैं, सब ए आर नॉट बी. अब देखिए जब भी आपको नो या नॉट दिखे ना आपके स्टेटमेंट में, तो आपको बस एक काम करना है, दोनों वेन डायग्राम्स को अलग अलग बना देना है। तो यहाँ पे आपने ए को रखा और यहाँ पे आपने बी को रखा, और ए का कुछ हिस्सा बी में कभी भी नहीं आएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आपके Banking Exams के लिए। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम अगर स्टूडेंट्स को आती है तो इसी स्टेटमेंट में आती है, ठीक है।
जिस दिन ये स्टेटमेंट आपका क्लियर हो गया, इट मीन्स पूरा सिलॉग्स आपका क्लियर हो गया, ठीक है। तो one of the, uh, one of the important questions में से एक है ये। uh, आइए इधर, सम ए आर नॉट बी, तो ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा। एक बात याद रखना, जब ये बी की बात करता है ना, जब पीछे ये बी आता है तो ये पूरे बी की बात करता है, कुछ हिस्से की बात नहीं करता, इसलिए इसके पूरे सर्कल के साथ इसका नो का रिश्ता बन जाता है। कंक्लूजन है पहला, एंड, uh, एक सेकेंड, ओके, थोड़ी यहाँ पे गर्मी इस टाइम ज़्यादा हो रही है, ठीक है, तो सॉरी थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ा। इधर आइए, conclusion, some B are A, कुछ बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? हम बोलेंगे अरे नहीं, दोनों अलग अलग बैठे तो हैं, गलत है। कुछ ए बी के अंदर है क्या? नहीं है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी तभी सही करेंगे। ऑल ए आर बी, सभी ए बी के अंदर है क्या? हम बोलेंगे अरे यार ये क्या पूछ रहे हैं, मतलब कि ये दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता। और कभी आप आएंगे क्या, एक बार बताओ, सभी ए बी के अंदर कभी आ भी सकते हैं? ऐसा हो भी सकता है? कभी होगा ही नहीं, ये भी हो गया गलत। All A are B, some B are not A, एक सेकेंड, ये वाला मैंने अभी पढ़ा नहीं है, पहले नीचे वाला कर लेते हैं फिर इसे भी बताएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका गलत। ऑल बी आर ए, सभी बी ए के अंदर दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे ना, कट कर दीजिए। नो ए इज बी, अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप बोलोगे मैम देखिए है तो ये वाला ए बी में नहीं है, ये बोल रहे हैं नो ए इज बी, मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं होगा, मतलब ये पूरे ए का सर्कल कभी बी में जाएगा ही नहीं। अगर ऐसा होता तो इसके सर्कल से इस सर्कल का नो का क्रॉस का रिलेशन होता, बट इसमें तो कुछ पार्ट दिखा रखा है ना, तो ये गलत हो जाएगा। नो बी इज ए, कोई भी बी ए के अंदर नहीं है। हम अब बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी बी या फिर बी का कोई भी हिस्सा कभी भी ए के इस पार्ट में नहीं होगा। काफ़ी लोगों के कॉन्सेप्ट्स, आप लोगों ने काफ़ी कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं से सीख रखे होंगे और आपको थोड़ा अलग लग रहा होगा कि मैम आप ये किस तरीके से बता रही हो, पर आई कैन एश्योर यू, जिस दिन आप इस तरीके से क्वेश्चंस को देखने लगेंगे, जिस दिन आपका नज़रिया चेंज हो जाएगा, हर चीज़ भूल जाइए, जो बताया जा रहा है उस पर देखिए और फिर उसे अप्लाई करके देखिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग नहीं होगा। बस एक प्रैक्टिस कीजिएगा इसी ही थॉट के साथ, एक भी आपका क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा, फाइव में से फाइव मार्क्स आपके होंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। हमेशा याद रखिए, ये बोल रहा है नो बी इज ए, मतलब वो बोल रहा है कि बी का कोई भी हिस्सा इस पूरे ए में कभी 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 कहीं भी आएगा ही नहीं। आप ऐसे सोच लो कि भाई बी का ये जो पूरा गोला है इसका नो का रिलेशन है ए के इस हिस्से से, इससे है इसका झगड़ा, इससे इसका नो का रिलेशन है। अब ये लोग क्या कह रहे हैं कि भाई इस बी का ना, इस पूरे बी का, इस पूरे ए से ही नो का रिलेशन है। हम बोलेंगे जी इसका तो नहीं पता भाई, बी का इस हिस्से से ए के इस हिस्से से क्या रिश्ता है हमें खुद नहीं पता, तो क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। आई बात समझ में? पॉसिबिलिटी होगा फिर थर्ड राइट होगा। अच्छा श्रेया पॉसिबिलिटी की भी बात कर रही है, तो सबसे अच्छी बात तो यही है कि जो स्टूडेंट्स प्रो लेवल के हैं, जहाँ यहाँ पे जुड़े हुए हैं, मेरे स्टूडेंट्स हैं और मैं उन्हें प्रो लेवल का ही बोलती हूँ, हमने बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस कर रखे हैं, वो भी आज इस फाउंडेशन में हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो इससे सबसे पहले तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जब मैं यहाँ पे खड़ी हो जाती हूँ तो वो लोग कितने भी बिजी हो, कुछ भी कर रहे हो, ज़रूर आते हैं पढ़ने के लिए। और दूसरी बात, जो नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया है उनको भी बहुत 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 thank you बोलना चाहूँगी कि यहाँ पे आए हैं और एक यहाँ पे आप अपना एक इंटरेक्शन भी दिखा रहे हैं, आंसर्स भी दे रह, दे रहे हैं, क्योंकि मुझे बहुत नए बच्चों के नाम भी यहाँ पे बार बार दिख रहे हैं, ठीक है। आ, तो हाँ चलिए प्लीज़ रिपीट दिस, ठीक है अभी रिपीट करते हैं। यहाँ पे बी का कोई भी हिस्सा ए के इस हिस्से में नहीं जाएगा, लेकिन ए के इस पूरे गोले में कहीं भी नहीं जाएगा, इसकी हमें गारंटी नहीं है। And when we are not hundred percent sure it means we can conclude, so इसलिए उसे हम रॉन्ग कर देंगे। समझ में आई बात? तो इसमें सही कौन सा होगा? कोई भी नहीं, ठीक है, इसमें कोई भी कंक्लूजन सही नहीं होगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। <coughs> नो ए इज बी, एक बचा है क्या अपना? चलो देखते हैं और कौन सा बचा है। एक बचा था some B are not A, इधर भी आ जाइए। ये बोल रहे हैं बी का कुछ हिस्सा ए में नहीं है। हाँ अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, कोई भी बी या बी का कुछ भी हिस्सा ए के इस पार्ट में तो नहीं है, लेकिन इस पूरे ए में नहीं है, इसकी हमें गारंटी नहीं है, ठीक है, इसलिए हम श्योर नहीं है, और श्योर नहीं है तो ये भी हो जाएगा गलत, ठीक है। एक बात याद रखना, कुछ भी ए के इस हिस्से में तो नहीं है पर इस पूरे ए में नहीं है, पता है नहीं पता ना, इसलिए ये गलत हो जाएगा। और यहाँ पे फिर से हम लोगों ने एक बहुत अच्छा बार सेट कर लिया है, मतलब 700 बार कर ली है। किसके वजह से? मेरे स्टूडेंट्स की वजह से, और किसके वजह से, है ना। यहाँ पे जो मेरे श्रेया, निशा, नवजोत और यहाँ पे अनिमा, सभी जो है ये हमारे ही स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो मैम परसेंट बेस्ड भी syllogism भी पढ़ाओगे ना? हाँ जरूर, एक भी syllogism का टाइप ऐसा नहीं होगा जो ना कराएं हम यहाँ पे आपको, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब लास्ट है आपका ये पिलर। अब ये जो चार पिलर होते हैं ना किसी भी चीज को, मतलब किसी भी इमारत को बनाने के लिए, वो चौथा पिलर है ये। इसके बाद इमारत बन गई समझिए, बस उसे ऊपर ऊपर फ्लोर बढ़ाते जाने हैं। No A is B, no मतलब क्या होता है, मैंने क्या बोला, जैसे ही नो दिखे नॉट दिखे, आप दोनों ही वेन को, दोनों ही सर्कल्स को अलग अलग बैठा देंगे। नो ए इज बी मतलब कोई भी ए बी में नहीं होगा, तो ए को बिठाया इधर, बी को बिठाया इधर, और ए का कोई भी हिस्सा बी में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, कुछ भी ए है, अभी अभी मैंने आपको बोला एक स्टेटमेंट, आप में से कोई भी स्टूडेंट नहीं है, अब आके कोई कंक्लूजन निकाले, इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट नहीं है, अरे सही बात तो है, ठीक है। जब कोई भी आप में से स्टूडेंट नहीं है तो कुछ ये उठा लीजिए, ये उठा लीजिए, मतलब क्या बोल रही हूँ, आप इनको ले लीजिए, इनको ले लीजिए, कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा, नहीं होगा ना, तो ये बात हो जाएगी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है ना, हाँ है। Some A are not B, some B are A, sorry some A are not B right होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट भी कर लेते हैं, ठीक है। तो जब कोई भी ए बी में नहीं है तो कुछ ए भी बी में कभी भी नहीं होगा, ठीक है। अब आ जाती है इस ऊपर वाले स्टेटमेंट की बात, सम बी आर ए, कुछ बी ए के अंदर दिख रहे हैं क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं, ऊपर से नो का रिश्ता है, साफ साफ गलत है, डेफिनेटली फॉल्स है। Some B are not A, फिर से वही बात जो अभी अभी मैंने आपको समझाई थी कि भाई जब कोई भी बी ए में नहीं है तो इसका ये हिस्सा ले लो, ये हिस्सा ले लो, कोई भी हिस्सा ले लो, कभी भी ए में नहीं आएगा, तो ये भी हो जाएगा बिल्कुल सही। श्योरिटी है ना हंड्रेड परसेंट, राइट कर दिया। ऑल ए आर बी, सभी ए बी के अंदर है क्या? ना जी, कहाँ है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, ये भी हो जाएगा गलत, और ये तो बिल्कुल स्टेटमेंट के ही विरुद्ध जा रहा है। ऑल बी आर ए, ये सभी बी ए के अंदर है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं। नो बी इज ए, कोई भी बी ए में नहीं। अब इसमें आप बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, मैम ये तो सही होगा, अरे ये तो गलत होगा, आप ऐसे बोलते हैं। गलत क्यों होगा? इसने बोला मैंने तुमसे करी दुश्मनी, तुम्हारे घर में कर दी नो एंट्री। इसके घर का कोई भी बालक, कोई भी रिश्तेदार कभी भी इसके घर नहीं जाएगा, तो भाई इसके घर से भी तो नो एंट्री हो रखी है, गेट बंद है, कैसे चले जाएंगे वहां पे? तो ये बोल रही है आ, कोई भी बी ए में नहीं होगा, तो बिल्कुल सही बात है ना। जब यहाँ से नो एंट्री है, इस सर्कल से, इस सर्कल की नो एंट्री है, तो यहाँ से भी नो एंट्री है, ये दोनों साइड से इक्वल दुश्मनी निभाई जा रही है, ठीक है, बिल्कुल सही हो जाएगा। सम ए आर बी, कुछ ए बी के अंदर दिख रहे हैं क्या? अरे दोनों अलग अलग बैठे, गलत हो गया। तो आंसर क्या हो गया? Second, third and second last are the correct answer. यही है टू थ्री सिक्स, टू थ्री सिक्स। नेहा का भी यही है, वेरी गुड नेहा। अमिता, अमित राव ने भी यही किया है, यहाँ पे अजय का भी ये है, very good very good very good. Okay चलिए फिर आगे चलते हैं। हम्म। अब आती है, चलो अब इनके एप्लीकेशन भी करते हैं। देख लिए चार पिलर्स बन चुके हैं, आ, आ जाइए अब इसके एप्लीकेशन करते हैं। तो ये है हमारा पहला क्वेश्चन, बिल्कुल बेसिक वाले सिलॉक्स पे, और फिर हम देखेंगे आइदर और केसेस में क्या क्या चीजें होती है। आइए, सम बॉयज आर स्टूडेंट्स, कुछ बॉयज स्टूडेंट्स हैं, तो बॉयज का कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स में आ गया, ऑल स्टूडेंट्स आर टीनेजर्स, ये सभी स्टूडेंट्स टीनेजर्स के अंदर आ गए। पहला कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन क्या है? सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स हैं। क्या ये सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स के अंदर दिख रहे हैं? अभी अभी हमने एक सभी ए बी है पढ़ा था। क्यों पढ़ा था? इसलिए पढ़ा था। जब मैं बोल रही थी ये ए है और ये बी है, जब मैं बोल रही थी सभी बी ए है, ऑल बी आर ए, तो मैंने, तो आपने क्या बोला कि नहीं मैम हमें नहीं पता कि बी का ये हिस्सा ए में है कि नहीं है, तो हमें जब श्योरिटी नहीं है तो हम कैसे बोल दें। तो यहाँ पे यही बोल रहे हैं सभी टीनेजर्स स्टूडेंट्स हैं, ये सभी टीनेजर्स के अंदर है क्या, स्टूडेंट के अंदर है? बोलेंगे नहीं नहीं हमें नहीं पता, कट करिए। और ये मैं क्यों बोल रही हूँ, आप बोलेंगे मैम आप ये क्यों बोल रही है, हमें नहीं पता, हमें पता है ये नहीं है। मैं बोलूँगी नहीं पता, क्योंकि इसका स्टूडेंट से क्या रिश्ता है एक्चुअली हमें कुछ पता ही नहीं है, ना सम का, ना ऑल का और ना ही नो का। ठीक है, चलिए। Some boys are teenager, boys का कुछ हिस्सा टीनेजर के अंदर है। अरे टीनेजर का गोला ये, बॉयज का ये, हाँ ये है, सही है। सही कब कर रहे हैं, कुछ समझ में आई बात? जब हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। और गलत कब कर रहे हैं? जब हमें खुद कुछ पता ही नहीं है तो गलत कर दीजिए। ठीक है, very good, thank you for sharing the session and I know कौन कर रहे हैं ये शेयर, मेरे स्टूडेंट्स ही कर रहे हैं। तो एक बार इन लोगों की संख्या कम होती है और मेरे को पता चल जाता है ये लोग सब शेयर करने गए हैं। uh, तो थैंक यू बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। No flower is mango, no A is B. No देखते ही दोनों मैंगो अलग अलग बैठा दीजिए। तो कोई भी फ्लावर मैंगो में नहीं होगा। नो मैंगो इज चेरी, कोई भी मैंगो चेरी नहीं है। अब यहां से मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। इन्होंने बोला पहले कि भाई कोई भी फ्लावर मैंगो में नहीं होगा, फिर ये बोलते हैं कोई मैंगो चेरी में नहीं है। ये लीजिए, कोई भी मैंगो चेरी में भी नहीं है। अब पहला conclusion, no flower is cherry, कोई भी फ्लावर चेरी में नहीं है। अब इन, फिर कोई कुछ स्टूडेंट्स आ जाएंगे मैम सही है सही है, ठीक है, और यहाँ पे मुझे दिख भी गया, कह भी दिया सही है, ठीक है। तो जल्दी से देखते हैं कि ये गलत है। इसने क्या बोला, इसने फ्लावर और चेरी के बारे में एक बात कह दी, ठीक है। बहुत गर्मी हो रही है यहाँ पे। चलिए यहाँ पे इसने फ्लावर के बारे में और चेरी की बात कर दी। अब देखिए एक एग्जांपल लेते हैं, और यहाँ पे मैंने ले लिया हमारी फेवरेट निशा को, अदिति को और नेहा को। एन ट्रिपल एन हो गए, नहीं एन ए एन हो चुके हैं, ठीक है, आ, नान हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारी निशा है, ये है हमारी अदिति और ये है हमारी नेहा, और ये तीनों ही हमारे स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे हम आठ सौ पार कर चुके हैं। अरे वाह, मेरी तो खुशी का ठिकाना ही नहीं है। थैंक यू एवरीवन। चलिए आइए, थैंक यू बच्चों।
ये है निशा। निशा बहुत प्यारी लड़की है पहली बात, और ये दोनों भी। अब देखो निशा की बट स्टिल नेहा से दुश्मनी हो गई किसी भी समहाउ, और अदिति से भी दुश्मनी हो गई। इन दोनों की, निशा की इससे दुश्मनी हो गई और निशा ने इससे भी दुश्मनी कर ली, अब ये दोनों एनिमीज हो गए। तो इसका मतलब ये है क्या ये नेहा और अदिति भी एक दूसरे की दुश्मन हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है क्या? अरे एक बात बताओ, दोस्त दो जो आपके दुश्मन होते हैं वो दोनों दोस्त भी तो हो सकते हैं, ऐसे बोलते भी है ना। तो एक I think ऐसी कोई लाइन भी है, बहुत यूज़ करते हैं, जो दुश्मन होते हैं, दुश्मन दुश्मन दोस्त होते हैं। तो यहाँ पे नेहा और आदिति के बारे में एक्चुअली इनका क्या रिलेशनशिप है किसी को नहीं पता। ये दोस्त भी हो सकते हैं, ये दुश्मन भी हो सकते हैं और ये बेस्टीज भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए कभी भी फ्लावर का चेरी से कोई रिश्ता आप नहीं बता सकते। इसकी दुश्मनी इससे, इसकी दुश्मनी इससे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फ्लावर की दुश्मनी चेरी से हो जाएगी या फिर फ्लावर की दोस्ती चेरी पे है। इन दोनों पे शक रहता है हमेशा, इन दोनों पे हमेशा शक रहेगा कि ये अनजान बन रहे हैं पर दोस्त हो सकते हैं और ये दुश्मन भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ हटा देते हैं और यहाँ पे आ गए हैं हम। पहला वाला नो फ्लावर इज चेरी, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, फ्लावर और चेरी दुश्मन है कि दोस्त है हमें नहीं पता, हटा दीजिए। सम चेरीज आर मैंगोज, कुछ चेरी मैंगो के अंदर है क्या? अरे दुश्मन ही है जी, कैसे हो जाएंगे, गलत हो जाएगा। क्या हो गया, दोनों ही अपने अपने में गलत हो गए, तो दोनों ही गलत है, तो आंसर क्या होगा, नाइदर फॉलोज, ठीक है। तो ये सभी का बिल्कुल सही था। नेक्स्ट, आई होप एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। और यहाँ पे हमें इसे हजार तक ले जाना है और अभी हमारे पास कितना टाइम है, बीस मिनट है। और <laughs> ठीक है, <laughs> संजय कह रहे हैं झगड़ा भी आपने ही कराया है मैम, सब मैम पे ही डाल दो, वो बस इल्यूजन था, ऐसे कोई झगड़ा नहीं है। चलिए आइए, सम पप्स आर काउस, कुछ पप्स काउस में है, पप्स का कुछ हिस्सा काउस में आ गया। No kittens are pups, kittens शायद कैट्स के बच्चों को कहते हैं ना। नो किटन्स आर पप्स, ठीक है। अब नो का रिश्ता है किसका, पप्स का और किटन्स का, तो नो का देखते ही ना दोनों लाइन को पहले तो अलग अलग बना दीजिए। अब यहाँ पे किटन आ गए और कोई भी कप, कप बोल रही हूँ, पप, कोई भी पप्स किटन में नहीं होंगे। पहला conclusion, no pups are kitten, कोई भी पप किटन में नहीं है ना, दिख रहा है, सही चीज है, दोनों जगह से है ना झगड़ा, नो एंट्री है ना, यहां से भी है तो भाई यहां से भी होगी, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, मतलब ये अपना वाला, अगर तुम दुश्मनी कर रहे हो तो हम भी कम नहीं है, दुश्मनी रहो। फिर इधर आओ, कुछ काउस किटन है, काउ का कुछ हिस्सा किटन में है क्या? अरे बेचारी काउ इधर किटन इधर, हमें नहीं पता, जब नहीं पता तो When we are not 100% sure, it means that conclusion must be wrong. Next question पे आते हैं। तो इफ ओनली फर्स्ट सभी का सही है। Very good, well done guys. और लाइक्स भी कर दीजिए भाई, थोड़ा लाइक की संख्या बढ़ाओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से, बॉयज और थीव्स। बॉयज के साथ थीव्स क्यों लिखा गया है यहाँ पे, और डिकॉइट्स क्यों लिखा गया है? <laughs> कुछ अच्छा भी हो सकता था। I am really sorry, boys तो बुरा मान जाएंगे हमारी क्लास के कि ये क्या मैम। ये सब मैंने बोला था ना स्टार्टिंग में ही मैंने कह दिया था, स्टेटमेंट ट्रूथ होती है, पर यहाँ पे आ, मतलब हमें मानना होता है, ये ज़रूरी नहीं है ट्रूथ हो, पर ये मानना पड़ता है। सभी का आंसर आना स्टार्ट हो गया है, वेरी गुड, वेल डन। आइए, सब बॉयज आर थीव्स, कुछ बॉयज थीव्स में आ गए, थोड़ा अच्छे से बना देते हैं, ठीक है। ऑल थीव्स आर डेकॉइट्स, ये सभी थीव्स डेकॉइट्स में आ गए, ठीक है। पहला कंक्लूजन, कुछ बॉयज डेकॉइट्स हैं, बॉयज का कुछ हिस्सा डेकॉइट्स में है क्या? हाँ जी ये है, तो तो सही हो गया। ऑल डेकॉइट्स आर बॉयज, ये सभी डेकॉइट्स बॉयज के अंदर बैठे हैं क्या? नहीं जी, हमें नहीं पता। जब नहीं पता तो वो रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। एंड योर नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वेरी गुड, वन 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 वन। और यहाँ पे धमाके वाला साइन भी भेजा जा रहा है, तो धमाका आप लोगों को ही करना है। धमाका क्या होता है आप सभी को पता होगा। यहाँ पे स्ट्रेंथ बढ़ानी है और इस संख्या को 900 पार तो लेके जाना ही है, है ना। चलिए <clears throat> कौन चोर है, हाथ उठाओ। कोई नहीं है यहाँ पे, दोनों रॉन्ग। ओके, ये दोनों रॉन्ग बता रहे हैं, लेट अस सी। कुछ बॉयज स्टूडेंट्स हैं, तो बॉयज का कुछ हिस्सा स्टूडेंट्स में है, सभी स्टूडेंट्स टीनेजर हैं, ये सभी स्टूडेंट्स टीनेजर के अंदर आ गए। पहला conclusion, your first conclusion is all teenagers are students. क्या ये सभी टीनेजर स्टूडेंट के अंदर है क्या? हम बोलेंगे भाई ये वाला हिस्सा है कि नहीं है, हमें नहीं पता। जब नहीं पता तो गलत हो जाएगा। कुछ बॉयज टीनेजर है, बॉयज का कुछ हिस्सा टीनेजर में, हाँ जी ये हिस्सा है तो टीनेजर वाले गोले में बिल्कुल सही है। तो क्या हो जाएगा, if only conclusion second follow. Very good very good very good. मैं डेकॉइट हूँ। हाँ, क्या है आप लोग पीछे ही पड़ गए उस वाले क्वेश्चन के, इतना नहीं लेना है दिल पे आपको। चलिए Now it's the time कि हम आइदर और, देखो आज कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्लासेस चल रही है, तो ये जो क्वेश्चंस थे ये बस आपके पिलर्स का काम कर रहे थे, मतलब कि आपका बेस का काम कर रहे हैं। अब हम एक और नया बेस बनाने जा रहे हैं आइदर और केसेस का। इनके ऊपर प्रैक्टिस मैं आपको नेक्स्ट सेशन में कराऊंगी बहुत सारी। अभी जो हमने क्वेश्चंस करे वो बस कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए किए हैं, बट एक्चुअल क्वेश्चंस हम कल करेंगे इन्हीं कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आइदर और केसेस क्या होते हैं? आइदर और केसेस के लिए जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक स्टेटमेंट दे रखा है, यदि आपका कथन है सम ए आर बी, मतलब कुछ ए बी है, और फिर आपका कथन है some B are C. Writing पे मत जाना मेरे बच्चों, ऐसी राइटिंग है, ठीक है। मुझे बहुत लोग बोल भी चुके हैं मैम राइटिंग थोड़ा सम, मतलब थोड़ा अच्छा नहीं है। मैं बोलती हूँ कोई नहीं, उसका क्या लेना है, रीजनिंग से राइटिंग का क्या मतलब है, ठीक है। तो थोड़ा आप लोग भी एडजस्ट कर लेना, समझ तो रही होगी, समझने लायक है ना। बस कुछ बी सी है, ठीक है, बस ये है हमारा स्टेटमेंट। अब इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम एक बना देंगे डायग्राम। तो वेन डायग्राम बनाते हैं पहले कि भाई ए का कुछ हिस्सा पहले तो बी में आ जाएगा और फिर बी का कुछ हिस्सा सी में चला जाएगा, ठीक है। अब हमें यहाँ पे ए से बी का रिश्ता पता है, बी से सी का रिश्ता पता है, क्या पर क्या आपको ए से सी का रिश्ता पता है? आप बोलेंगे हमें नहीं पता मैम, भाई दूर दूर बैठे हैं, हमें क्या पता इसका सम नो ऑल क्या रिश्ता है, हमें नहीं पता। तो अब क्या करेंगे, अब अगर ये आपको कुछ कंक्लूजन देते हैं नीचे, कंक्लूजन मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आपका और वो इंग्लिश में ही लिख रही हूँ, हिंदी में समझा दूंगी, ठीक है। पहला कंक्लूजन, पहले ये बोलते हैं सम ए आर सी, फिर ये बोलते हैं सम ए आर, एक सेकेंड, नॉट सी, ठीक है, ऐसे बोला। पहला कंक्लूजन क्या है कि कुछ ए सी है, ए का कुछ हिस्सा सी के अंदर दिख रहा है क्या, हमें नहीं पता, तो हम बोलेंगे भाई ये तो गलत है। दूसरा क्या है, some A are not C, A का कुछ हिस्सा सी के अंदर नहीं है क्या? अब देखो ये ये मत बोलना मैम नहीं है नहीं है, ये फिर मैं मेरे को अच्छा नहीं लगेगा। अभी अभी हमने बताया है ना, जब तक आपको ना ऐसे क्रॉस नहीं दिखता ना तब तक नो नहीं मानते, मतलब कोई रिश्ता ही नहीं मानते अगर ये क्रॉस नहीं दिख रहा है तो। दोनों बस अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता इनका रिश्ता। ये बोल रहा है कुछ ए सी में नहीं है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, तो इसे भी कर देंगे गलत। ये दोनों गलत हो गए। जैसे ही ये दोनों गलत हुए, अब आपकी डायरेक्ट आपकी नजर कहाँ जानी चाहिए, इनके एलिमेंट्स पे। क्या है, यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे भी ए है, सी यहाँ पे भी है, सी यहाँ पे भी है, दोनों में क्या है, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत है। दूसरी चीज, दोनों के ही एलिमेंट सेम है। और तीसरी चीज हमें चाहिए होती है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, और one of the complementary pairs में से एक ये ही है जो है सम और सम नॉट. तो आपको यहाँ पे तीन स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। बहुत बहुत, मैं बहुत इजीली आपको बताने वाली हूँ। अब देखो आइदर और का रूल क्या होता है, ठीक है। तो ये आपका आइदर और केस है, ये आपका आइदर और केस है। भाई क्यों है? क्योंकि आइदर और के सभी स्टेप्स इसने फॉलो कर लिए। और यहाँ पे अब मैं आपको बताती हूँ कि एक्चुअली आइदर और में हमें क्या चीज़ चाहिए होती है, ठीक है। ठीक है, आइदर और के लिए आपको क्या क्या चीज़ चाहिए होती है। फॉर आइदर और सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन, पहला step, both the conclusions should be wrong individually, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत होने चाहिए। बहुत, both the conclusions should be wrong. अब ये नोट्स आप बनाएंगे भाई, ये लाइफ लॉन्ग रहेंगे आपके साथ, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और ये फर्स्ट एंड लास्ट नोट्स होने चाहिए, मैं तो यही चाहती हूँ। Both conclusions should be wrong individually, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत होने चाहिए, wrong individually. Both conclusions should be wrong individually. Step two आपका क्या होता है, ये पहले तो ये चीज फॉलो करनी चाहिए, ये भी लाइन से चलना चाहिए, पहले दोनों गलत होने चाहिए। दूसरी चीज आप देखते हैं that elements of both the conclusions should be same. Elements या फिर वेरिएबल्स, या फिर वेरिएबल्स, तत्व दोनों ही निष्कर्ष के सेम होने चाहिए, शुड बी सेम, ठीक है। एलिमेंट्स वेरिएबल सेम होने चाहिए दोनों ही कंक्लूजन के। तीसरा स्टेप क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। अब देखो जितनी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बता रही हूं ना, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कितनी होती है, तीन कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होती है। कौन सी कौन सी यहां पे लिख रही है, हमेशा याद रखना, बस ये तीन ही होती है। एक होती है आपकी सम प्लस नो, एक होती है आपकी सम प्लस सम नॉट, कुछ और कुछ नहीं, और एक होती है ऑल प्लस सम नॉट, मतलब सभी और कुछ भी नहीं। अब इसके अंदर भी मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग सा आपको फैक्ट बताने वाली हूँ, शायद आपको आज तक पता नहीं होगा, तो यहाँ पे मुझे वो बताना चाहिए, ओके ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आ, चलिए, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर तीन होती है, some plus no, some plus some not and all plus some not, ठीक है। तो पहले तो ये फॉलो होना चाहिए, फिर ये और फिर तीसरे, इनमें से एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर आपको मिलनी चाहिए, तो वो केस क्या हो जाएगा, आइदर और हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आइए, नेक्स्ट। अब पहला क्वेश्चन आया है। अब देखो मैंने आइदर और केसेस पे आपको कुछ क्वेश्चंस लाए हो आपके लिए। द ओके चलिए, सम गुड आर मैन, कुछ गुड मैन में आ गए, सभी मैन कैश हैं, ये सभी मैन कैश के अंदर आ गए। नो कैश इज चेक, अब देखिए कोई भी कैश चेक नहीं है, मतलब जैसे ही नो दिखा दोनों मैन बन जाएंगे अलग अलग। चेक लिखा यहां एंड कोई भी कैश चेक में नहीं होगा, ठीक है। चलिए पहला कंक्लूजन, कोई भी मैन चेक नहीं है। अब इधर देखिए मैन का कोई भी हिस्सा चेक में नहीं है, कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है क्या? देखो जरा ध्यान से देखिए। आप बोलेंगे मैम कैश का कोई भी हिस्सा चेक में नहीं जाएगा, भाई कैश के अंदर पूरा मैन बैठा है। अब ये जो व्यक्ति है ये भी कभी भी चेक में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, तो श्योरिटी है तो राइट कीजिए ना, ये तो बिल्कुल सही है फिर, है ना। आगे देखिएगा एक minute, some good are man, all man are cash, no cash is cheque. आगे देखते हैं, some cash is good, cash का कुछ हिस्सा गुड में है, हाँ जी है, ये है तो बिल्कुल सही है, दोनों पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, तो बोथ सही हो जाएंगे, दोनों ही आ, सही हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, और स्टूडेंट्स पूरा एफर्ट लगा रहे हैं, I know, मुझे सब पता चल जाता है, <laughs> टेलीग्राम पे भी मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं, तो thank you बच्चों, आपने इतना कर दिया। ये हम अभी आठ सौ चौंतीस है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये ये हमारी बॉन्डिंग शो करता है और आपने इतना किया है, मैं इससे बहुत खुश हूँ। ये बहुत बड़ी संख्या है जिसमें हम जुड़े हुए हैं, ठीक है। Thank you, thank you everyone, share करने के लिए भी और यहाँ पे इतना प्यार दिखाने के लिए, मुझे मेरे लिए वो बड़ी बात है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, ये वाला क्वेश्चन प्लीज कीजिएगा। चलिए नन नन आइए। ऑल फ्रूट्स आर मैंगो, ये सभी फ्रूट्स मैंगो में है। ऑल मैंगो आर ऑरेंज, ये सभी मैंगो ऑरेंज में है। सम ऑरेंजेस आर पपाया, कुछ ऑरेंजेस पपाया के अंदर है, ये लीजिए, ठीक है। आप देखिए सब पॉजिटिव दिख रहा है, जल्दी से देखते हैं कंक्लूजन क्या है। सभी मैंगो फ्रूट्स हैं, क्या ये सभी मैंगो इस फ्रूट्स के अंदर दिख रहे हैं क्या? वही वाला हो गया ऑल ए आर बी वाला। क्या ये सभी मैंगो इस फ्रूट्स के अंदर दिख रहे हैं? हम बोलेंगे हमें नहीं पता, ये वाला हिस्सा इसके अंदर है कि नहीं है, ये हटाइए, गलत कर दीजिए क्योंकि हमें नहीं पता। श्योरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ पपाया फ्रूट्स है, पपाया का कुछ हिस्सा इस फ्रूट्स के अंदर है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं। अभी बात याद रखना, दोनों अलग अलग बैठे हैं, मतलब कि अगर यहाँ पे कोई हमारे रंजीत बैठे हैं और यहाँ पे अभिषेक बैठे हैं, तो ये दोनों अलग अलग सिटी में कहीं बैठे हैं, इनके बारे में मुझे खुद नहीं पता, तो मैं कौन होती हूँ इन पर टिप्पणी करने वाली।
मतलब कि मुझे जब श्योरिटी नहीं है कि ये दोनों आ, क्या है, ये दोनों फ्रेंड्स हैं कि एनिमीज हैं, नहीं पता ना, तो मैं नहीं बोलूँगी कुछ, ठीक है, क्योंकि मैं डेफिनेट केस में बोलने जा रही हूँ। पर हाँ, आगे जब पॉसिबिलिटी आएगी ना तो तो फिर हम हम तो लोग हैं, फिर लोगों का काम है कहना, फिर तो हम कहेंगे हो सकता है ये दोनों दुश्मन हो, हो सकता है ये दोनों भाई हो, तो हो सकता है लगा के हम काफ़ी कुछ बोल जाएंगे। कुछ पपाया फ्रूट्स है, पपाया का कुछ हिस्सा फ्रूट्स में है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, गलत हो गया, ठीक है। <coughs> हम्म आइए, तो ये दोनों दोनों ही गलत हो जाएंगे, मतलब कि नन फॉलोज, ठीक है, none follows, neither first nor second follows. और यहाँ पे नवनीत सर भी आ चुके हैं and he saying share everyone and make thousand cross. तो जल्दी से मैं भी आपसे अब ये कहूँगी और कहना बनता है क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ पे साढ़े आठ सौ तक पहुँच चुके हैं, तो जल्दी से एक बार भाई अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर करिए और यहाँ पे हज़ार की संख्या में अपन सब होने चाहिए, वो भी इतनी रात में, है ना। चलिए, तो सब गए हैं, मैं समझ गई हूँ, सब गए हैं मेरे स्टूडेंट्स यहाँ पे शेयर करने और नवनीत सर के स्टूडेंट्स। चलिए, सभी गार्डन स्कूल्स में है, सभी गार्डन स्कूल में आ जाएंगे, सभी स्कूल्स कॉलेजेस है, ये सभी स्कूल्स कॉलेजेस हो गए। पहला कंक्लूजन, सभी गार्डन कॉलेजेस है। एक बात बताइए, इसने बोल दिया भाई ये सभी गार्डन स्कूल में है, ये सभी स्कूल कॉलेज में है, तो ये गार्डन तो खुद कॉलेज में आ रहा है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है ना? हाँ जी है, तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही। Some gardens are not colleges. अब देखो एक बात याद रखना, इसे मैं देखते ही कैंसिल कर दूंगी। क्यों? क्योंकि जब भी आपकी स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है तो कंक्लूजन कोई भी नेगेटिव होगा ही नहीं, लेकिन कौन से केस में? डेफिनेट केस में, निश्चित रूप वाले केस में। मतलब यहाँ पे जैसे ही आपने नॉट देखा और सभी स्टेटमेंट आपके पॉजिटिव थे तो इसको देखते ही काट दीजिएगा, पहला कंक्लूजन ही सही होगा, आप सभी सही हैं बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट, जल्दी करेंगे। हम्म अब हमने अभी हमने मैंने आपको थोड़ा सा घुमाया था, अब आ रही, अब आपका ये जो केस है ये थोड़ा सा आप आइदर और से रिलेट कर सकते हैं, तो प्लीज रिलेट कीजिएगा। First time in my class, okay. नमस्कार करता हूँ मैम, नमस्ते। चलिए, all lotus are lilies, sorry all lotus are flowers, तो ये सभी लोटस फ्लावर्स में आ गए।
नो लिली इज लोटस, अब कोई भी लिली लोटस में नहीं है, नो देखते ही ना दोनों मैन को अलग अलग बिठा दीजिए। ये लीजिए लिली लिखा है यहाँ पे और कोई भी लोटस लिली में नहीं होगा। पहला conclusion, no lily is flower, कोई भी लिली फ्लावर में नहीं है। बहुत ध्यान से देखिएगा, कोई भी लिली कहाँ नहीं है, लोटस में नहीं है, लेकिन इस पूरे फ्लावर में कहीं भी नहीं है, इसकी हमें गारंटी नहीं है, और गारंटी नहीं है तो ये गलत हो जाएगा जी। सम लिलीज आर फ्लावर्स, कुछ लिली फ्लावर में दिख रहे हैं कि अरे ये यहाँ बैठा है, ये यहाँ बैठे हैं, हमें नहीं पता, तो ये भी हो जाएगा गलत। दोनों गलत हो गए। अब थोड़ा माइंड चलाना, अरे दोनों ही कंक्लूजन अपने अपने में गलत है, दोनों के ही निष्कर्ष के जो वेरिएबल्स हैं, जो तत्व हैं, वो सेम है, लिली लिली फ्लावर फ्लावर। तो तीसरा स्टेप क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। कॉम्प्लीमेंट्री पेयर कितनी होती है, तीन होती है, उसमें से एक कौन सी होती है, सम प्लस सम नॉट। यहाँ पे क्या दे रखा है, नो, और एक होती है सम प्लस सम नॉट और एक होती है सम प्लस नो। यहाँ पे दे रखा है सम और एक में नो, तो ये हमारी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन गई और हो गई सम प्लस नो वाली, इसलिए क्या हो जाएगा, आइदर फर्स्ट और सेकंड फॉलोज। ठीक है, बिल्कुल बेसिक बता रहे हैं और कल इसे ही और ज़्यादा एक और स्टेप आगे लेके जाएंगे इसे, आप सभी ज़रूर जुड़िएगा वहाँ पे भी। मैंने आपको बताए थे डेफिनेट केसेस। डेफिनेट केसेस मतलब कि निश्चित रूप में पूछे गए कंक्लूजन्स कब सही होते हैं कब गलत होते हैं। जब डेफिनेट केसेस की बात आती है syllogism में, तो हमेशा हमें याद रखना होता है हमारा कोई भी निष्कर्ष तभी सही होता है जब हमें उस पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होती है। तो पहला होता है कि we should have hundred percent surety on that. ठीक है, डगमगाया हुआ नहीं होना चाहिए आपका आंसर, आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहती हूँ आप में से सभी स्टूडेंट्स हैं और फिर कोई आके निष्कर्ष निकाले कि इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स हैं, तो ये बात तो बिल्कुल बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ हाँ कहेंगे, हाँ, तो ये बिल्कुल सही कंक्लूजन हो जाएगा। ठीक है, तो जो बात आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ पता चल रही है ना, उसको हमेशा आप सही कर सकते हैं। बट अगर थोड़ा सा भी आपको संदेह है, आपको लग रहा है ऐसा हो सकता है और ऐसा हो नहीं भी सकता है, तो आप उसे राइट नहीं करेंगे, क्योंकि आपको क्या चाहिए भाई, हमेशा हंड्रेड परसेंट श्योरिटी चाहिए। दूसरी चीज आपकी क्या थी, आपको अपने स्टेटमेंट में कभी शक नहीं करना। आपका जो कथन होता है ना वो सत्य होता है हमेशा। स्टेटमेंट इज ऑलवेज ट्रुथ। वो कहेगा हरा पीला है, आप मान लेंगे। वो कहेगा आ, काला नीला है, आप मान लेंगे। ये सब हमें मानना होगा because statement is going to be a truth for us. Statement is truth.
थर्ड चीज अब हम करने वाले हैं, ये तो मैंने आपको बताया था डेफिनेट केसेस, 100% श्योरिटी होनी चाहिए, ज्यादा घुमाना नहीं है अपने आप को, और स्टेटमेंट जो होगा वो सत्य होगा हमेशा की तरह। अब एक बात हमेशा याद रखिएगा, एक केसेस मैंने आपको बताए थे आइदर और केसेस, ठीक है, तो आज उसका भी मैं थोड़ा सा जल्दी से रिव्यू करा देती हूँ आपको। आइदर और केसेस कब होता है, तो ये इस साइड ले लेते हैं। आइदर और केसेस कब होता है और इसके लिए क्या क्या कंक्लूजन में होना चाहिए। तो हमें तीन स्टेप्स फॉलो करने होते हैं आइदर और केसेस के लिए। जो हमारा स्टेप पहला होता है वो ये होता है कि हमारे दिए गए दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत होने चाहिए। सबसे पहले तो दोनों ही गलत होने चाहिए, ठीक है, both conclusions should be wrong. Step two हमारा होता है, अब इसके बाद ये देखना होता है एलिमेंट्स या फिर वेरिएबल्स, मतलब कि तत्व हमारे दोनों ही निष्कर्ष के सेम होने चाहिए। तो एलिमेंट्स या फिर वेरिएबल्स शुड बी सेम, क्या होना चाहिए, सेम होने चाहिए। एंड थर्ड स्टेप थ्री जो होता है वो होता है हमारा कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। पहली बार आपको syllogism ऐसा देखने को मिलेगा कि आपको लगेगा मैम ने कुछ ज्यादा बताया नहीं, बट क्लियर सब हो गया। यहाँ पे डेफिनेट केसेस में भी मैंने बस आपको दो तीन बातें बताई हैं कि भाई 100% श्योरिटी है तो उसे सही कर दो, अगर लग रहा है थोड़ा सा भी शक हो रहा है कि भाई ये ऐसा हो, हो भी नहीं सकता, ऐसा हो भी सकता है, तो उसे मत कीजिए, उसे गलत करके आ जाइए। बस इतना याद रखिएगा, कभी आंसर गलत नहीं जाएगा। आइदर और केसेस के लिए सबसे पहले हर एक स्टेप चलना होगा, अगर दोनों गलत है तभी आगे बढ़ोगे, फिर दोनों के एलिमेंट सेम देखेंगे, फिर कॉम्प्लीमेंट्री पेयर देखेंगे। कॉम्प्लीमेंट्री पेयर केवल और केवल तीन होती है, अब आगे वो भी दिखाएंगे और उसके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। हमने यही डिस्कस किया था आइदर और कॉन्सेप्ट को थोड़ा और क्लैरिटी के साथ देखते हैं। यहाँ पे हमारी तीन कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होती है, एक होती है some plus no, some plus some not और एक होती है ऑल प्लस सम नॉट। लेकिन ये जो ऑल प्लस सम नॉट है ना, ये थोड़ी सी अलग होती है स्टार्टिंग के दो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर से। चल तो चलिए देखते हैं क्या आ, आ, क्या डिफरेंस है इसमें, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था, अगर अभी हमने देखा स्टेप क्या होती है, तो तीसरी स्टेप कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर आपकी बनती है सम प्लस सम नॉट, कुछ और कुछ नहीं की, ठीक है। जिसमें अब देखो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर में दिख क्या रहा है हमें, हर हमेशा एक चीज पॉजिटिव और एक चीज नेगेटिव दिख रही है। जैसे यहाँ पे ये पॉजिटिव सम प्लस नो में और ये नेगेटिव, और ऑल में ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है। इधर आइएगा, यहाँ पे, यहाँ पे इन्होंने क्या बताया है कि भाई अगर आपकी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन रही है तो शायद आपको कुछ ऐसा मिलेगा, मतलब कि आपके कंक्लूजन्स दे रखे हैं। एक कंक्लूजन होगा कुछ ए बी है और दूसरा कंक्लूजन होगा कुछ ए बी नहीं है, ठीक है। तो सम प्लस नॉट मिल गया ना, ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर मिल गई ना, सम प्लस सम नॉट मिल गया, ठीक है, ये मिल गई। अब इसमें एक बात याद रखिएगा, ये जो वेरिएबल्स या फिर ये जो एलिमेंट्स होते हैं ना, ये इंटरचेंज हो सकते हैं। मतलब अगर पहले वाले कंक्लूजन में आपको ए बी मिल रहा है तो दूसरे वाले कंक्लूजन में अगर वो बी ए हो जाता है तो आपके आंसर पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा और ये आइदर और का ही केस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे चाहे ये ऑर्डर सेम हो, ए बी सेम हो ऑर्डर, या फिर ये ऑर्डर चेंज हो गया हो, जैसे कि एक में बी ए लिखा हो और एक में ए बी लिखा हो, तब भी ये क्या बनेगा, आइदर और का केस ही बनेगा, ठीक है। सेकंड एक आपकी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होती है सम प्लस नो, कुछ और कोई भी नहीं। अब देखिए कुछ और कोई भी नहीं, जैसे यहाँ पे सम है, यहाँ पे नो मिल गया, ये दो कंक्लूजन्स हैं, यहाँ पे सम है, यहाँ पे नो मिल गया। अब देखिए इसमें भी ए बी ए बी ऐसा भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि पहले कंक्लूजन में बी हो फिर ए हो और दूसरे कंक्लूजन में ए हो और फिर बी हो, मतलब कि जो वेरिएबल्स हैं वो इंटरचेंज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है ऑर्डर सेम हो, ठीक है। इन दोनों में तो सेम ही बात लग रही है, सम सम वाले हैं ना, लेकिन ये जो है ना, ये इससे थोड़ा आप ध्यान से कीजिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम्म यहाँ पे अभिषेक ने बता भी दिया है जो हम बताने जा रहे थे। वेल डन अभिषेक, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, ऑल प्लस सम नॉट जो हमारा पेयर होता है कॉम्प्लीमेंट्री, इस समय आपका ये जो ऑर्डर होता है, मतलब कि ऑल और ये सम, दो कंक्लूजन है आपके, एक में ऑल मिल गया, एक में सम नॉट मिल गया, ठीक है। पहले वाले में ए बी लिखा है तो दूसरे वाले में भी ए और बी ही लिखा होना चाहिए, मतलब आपका ऑर्डर बिल्कुल सेम होना चाहिए, ए पहले बी बाद में, ए पहले बी बाद में। अगर ये इंटरचेंज हो गया दूसरे वाले कंक्लूजन में तो आपकी ये आइदर और नहीं बनेगी, बल्कि नाइदर नॉर हो जाएगी। तो ये क्या है, नोट, नोट करके हमने लिख भी दिया है यहाँ पे, all A is B, some B are not A is not a complementary pair, it is very important. तो हमेशा याद रखिएगा जिसको नहीं पता है, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं।
अब हम पॉसिबिलिटी केसेस डिस्कस करने वाले हैं और फिर मैं एक बहुत आप लोग पूछते हैं, आ, मेरे को समझ में नहीं आता क्यों पूछते हैं, मैम नाइदर नॉर भी बताइए। नाइदर नॉर में बताने के लिए कोई चीज़ है ही नहीं, बट स्टिल आज मैं उसे भी डिस्कस कर लूँगी थोड़ा बहुत, जिससे कि आपको पता चल जाएगा नाइदर नॉर सच में कुछ भी है ही नहीं। जब वो दोनों फॉलो नहीं होते कंक्लूजन तो वो नाइदर नॉर हो जाता है। बस उसमें आइदर और के जो कॉन्सेप्ट लग रहा था आइदर और में, वो सारे स्टेप्स फॉलो नहीं होने चाहिए, वो कॉन्सेप्ट नहीं लगना चाहिए। यहाँ पे हम हो रहे हैं 600 पार, very good, thank you everyone. तो uh, सभी लोग आ चुके हैं, तो चलिए फिर स्टार्ट करें। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तो हमने रिव्यू किया जो हमने कल किया था और कुछ मैंने बात भी बताई आपको ऑल प्लस सम नॉट के केस में क्या होता है, ठीक है। आज हम जो हमने कल सीखा है और आज जो सीखने वाले हैं उसका एप्लीकेशन भी करेंगे, मतलब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। तो जल्दी से आइए इधर, पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी क्या होगा, ठीक है। <clears throat> Please solve my doubts on Insta. Okay Ashwini, okay ठीक है। एक्चुअली मैंने सभी को बोल रखा है कि आपको मैं जिस जिस प्लेटफॉर्म पे हूँ, आप जहाँ पर भी आप मुझे देख पा रहे हैं, आप वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं अपना प्रॉब्लम, और मैं आपको जब जैसे ही टाइम मिलेगा ज़रूर उसका सोल्यूशन दूंगी। इसलिए कभी बच्चे ये बोलते हैं कि मैम टेलीग्राम पे भी भेजा है हमने, वो देख लीजिएगा। और कई बार हम मतलब <laughs> तो स्मिथ भी आ चुके हैं, ठीक है, तो हम दोपहर में ही मिले थे, ये सब हमारे ही स्टूडेंट्स हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पॉसिबिलिटी केसेस में क्या होगा, अब देखो पॉसिबिलिटी हम बहुत तरीके से आपको समझाएंगे, एक एक पिलर वापस से उठाएंगे और फिर पॉसिबिलिटी बताएंगे। बट उससे पहले ये चीज़ जानिए कि संभावना वाले जो आपके कंक्लूजन होते हैं वो सही और गलत कब होते हैं। यदि आपको कोई चीज़ पता है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आई, मैंने बोला my name is Sona Sharma, तो आपको पता चल गया इन मैम का नाम Sona Sharma है। I am reasoning educator, आपको पता चल गया ये रीजनिंग पढ़ाती है। अब कोई और आए कहीं से भी उठ के बोले कि हो सकता है इनका नाम Sona Sharma हो, तो आप बोलेंगे हो सकता नहीं है भाई, इन्होंने बताया है, स्टेटमेंट है इनका that her name is Sona Sharma. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि कभी भी अगर आपको कोई चीज हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ पर, पता है ना, तो उस पर कभी भी आप शक नहीं करेंगे, मतलब उसके साथ कभी भी पॉसिबिलिटी नहीं लगाएंगे। तो रूल नंबर वन, पहला रूल क्या हुआ, हमेशा याद रखेंगे क्या, जो भी पहचान की चीज है जिस पे श्योरिटी है या फिर नोन थिंग्स जो है, नोन थिंग्स जो है, अगर उसके साथ पॉसिबिलिटी लगा दी तो भाई तुमने गलती कर दी। अगर पता है वो चीज, वो भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ अगर तुम्हें वो चीज पता है, उसके साथ अगर पॉसिबिलिटी लग जाती है तो वो कंक्लूजन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। लेकिन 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 अगर आप किसी को नहीं जानते, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ले लेते हैं किसी को, तो यहाँ पे अजय को तो हम जानते हैं, ये हमें फॉलो करते हैं, आदिति भी आ चुकी है, आदिति को भी जानते हैं। कोई ऐसे ले लेते हैं जिनका हमने फर्स्ट टाइम देख रहे हैं यहाँ पे नाम, तो यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे कोई नाम ले लेते हैं, कोई छोटा सा नाम, चलो मनिंदर ले लेते हैं, मनिंदर सिंह को ले लेते हैं, ठीक है। अब ये मनिंदर हैं, मुझे नहीं पता कहाँ रहते हैं, यहाँ पे पढ़ रहे हैं। एक हम ले लेते हैं जानवी को ले लेते हैं या सोनू को ले लेते हैं, ठीक है। तो मनिंदर और सोनू को ले लेते हैं। हम, मुझे नहीं पता ये कहाँ से हमें देख रहे हैं, मतलब, और कहाँ बैठ के ये पढ़ रहे हैं, क्या करते हैं, कुछ नहीं पता। अब इनके बारे में मैं कुछ भी बोल दूँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब कि मैं इनके बारे में अगर संभावना लगा के कुछ बोल देती हूँ तो वो बात बिल्कुल सही हो जाएगी, लेकिन मुझे संभावना ज़रूर लगाना होगा। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं और हाई भी बोल रहे हैं, तो यहाँ पे समझ लो पूनम है और यहाँ पे चिंकी है, ठीक है। पूनम और चिंकी यहाँ पे है, मैंने नाम उठा लिए। अब मैं बोलूँ कि हो सकता है ये दोनों बहनें हो, तो आप बोलेंगे हाँ हो तो सकता है, क्योंकि मैंने क्या लगा दिया, हो सकता है लगा दिया। अगर मैं बोलती ये दोनों बहनें हैं तो आप बोलते मैम कैसे बोल रहे हो आप, ये दोनों बहनें आपको कैसे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी कैसे है, कैसे सही होगी ये बात, तो हम नहीं बोलेंगे। पर हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे हो सकता है ये दोनों बहनें हो, हो सकता है ये दोनों दोस्त हो, हो सकता है ये दोनों दुश्मन हो। क्या किया हमने, वर्ड प्ले कर लिया, मतलब हमने बस हो सकता है लगा दिया। किसी भी ऐसी चीज जिसके बारे में आपको खुद नहीं पता, अगर उसके आगे आपने उस हो सकता है लगा लिया, वो वाला कंक्लूजन हमेशा सही होगा, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा। रूल नंबर टू, जो भी अननोन थिंग्स होती हैं जिसकी जानकारी आपको नहीं है ना, मतलब जिसके बारे में आपको खुद ही नहीं पता या फिर बस फिफ्टी परसेंट थोड़ा थोड़ा मतलब आपको शक है उस चीज़ पे, तो आप क्या करेंगे, उसके साथ अगर पॉसिबिलिटी लगाते हैं तो वो पॉसिबिलिटी हमेशा की तरह सही हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे हम हो गए हैं सात सौ पार, तो वेल डन गाइस। किसका कमाल है, मेरे स्टूडेंट्स का कमाल है, ठीक है। <laughs> चलिए फिर आगे चलते हैं। हो सकता है दोनों अजनबी हो, हाँ बिल्कुल हो सकता है, और मुझे तो लग रहा है वो अजनबी होंगे, वो दोनों एक दूसरे को नहीं जानती होंगी। तो चलिए, अननोन थिंग्स के साथ पॉसिबिलिटी अगर लगा दी जाए तो वो निष्कर्ष हमेशा सही होगा। अब तीसरा रूल कुछ क्या होगा, हमेशा याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। अगर मैं आके बोलती हूँ मेरा नाम Sona Sharma है, अब कोई और आके आपके सामने बोले कि हो सकता है इनका नाम Sona Sharma हो, तो आप बोलेंगे ये तो बिल्कुल बेवकूफ़ है, अभी अभी मैम ने बताया है इनका नाम है, उस पर ये क्या कर रहा है, पॉसिबिलिटी लगा रहा है, मतलब शक कर रहा है, तो ये गलत हो जाएगा। मतलब अगर री स्टेटमेंट के साथ या फिर या फिर जिस बात की आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, जो मैंने अभी ऊपर ही बताई है, या तो आप रीस्टेटमेंट भी बोल सकते हैं, अगर आपके कथन को पेस्ट कर दिया गया हो, कॉपी पेस्ट कर दिया हो गया हो कंक्लूजन के अंदर और उसके आगे पॉसिबिलिटी लगा दी गई हो, तो क्या हो जाएगा, वो वाला कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, ओके, बस ये तीन रूल है और कुछ नहीं है इसमें। आगे चलते हैं अब, <clears throat> चलें आगे, नोट डाउन कर लिया, चलिए। हम्म, अब आ गया है हमारा स्टेटमेंट पहला, कुछ ए बी है और इसके नीचे कुछ कंक्लूजन्स है। अब ये सेंटेंस तो कुछ जाना पहचाना लग रहा है, तो यहाँ पे हमने दो वेन ले लिए, ए का कुछ हिस्सा बी में है। पहला कंक्लूजन बोलते हैं कुछ बी ए है। अब पॉसिबिलिटी मत देखिए आगे की, पहले ये बताइए कुछ बी ए के अंदर है क्या? हाँ जी ये है तो है ना, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है। उसके आगे क्या करा, शक कर दिया, पॉसिबिलिटी लगा दी, गलत हो गया। कुछ ए बी नहीं है, एक पॉसिबिलिटी है। अच्छा एक बात बताइए, आपको पता है क्या ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है? आप बोलेंगे भाई ए का ये हिस्सा तो बी में है, लेकिन ए का ये हिस्सा बी से क्या रिश्ता रखता है हमें खुद नहीं पता, और जब हमें नहीं पता तो हमें श्योरिटी नहीं है। मतलब जो बात हमें खुद नहीं पता उसके साथ संभावना लगा दीजिए, वो क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। तो हो सकता है कि कुछ ए बी में ना हो, ऐसी एक संभावना है, बिल्कुल सही है। ठीक है, ए के ये हिस्से में से हो सकता है कुछ हिस्सा हो जो इसके अंदर ना जाए और चला भी जाए, हमें खुद नहीं पता। जब खुद नहीं पता लगाइए उसके साथ संभावना और वो उसे सही कर दीजिए। कुछ बी ए में नहीं हो, ऐसी भी संभावना है। इधर आइए, हाँ बी का ये हिस्सा ए से क्या रिश्ता रखता है हमें नहीं पता, उसके साथ संभावना लगा दिया आपने, ठीक है, क्योंकि हमें ये चीज नहीं पता तो ये बात भी सही हो जाएगी। क्या करना है, कुछ नहीं करना। जब आपको चीजें नहीं पता होती हैं तो वो स्टेटमेंट तो अब आपको बोलना तो है, जज तो आप हर चीज को करते हो, तो अपना कंक्लूजन रखना है, उसके आगे बस लास्ट में लगा देना इज अ पॉसिबिलिटी। मतलब आप बोल रहे हैं कि हम ना हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं दे रहे, पर भाई हो तो सकता है ऐसा। ठीक, इधर आइए, all A R B is a possibility, क्या ये सभी ए बी के अंदर जा सकते हैं? ये एक पॉसिबिलिटी है, ये सभी ए बी के अंदर आ जाए ऐसी संभावना है। ध्यान से देखिए, अब ये हिस्सा ए का बी में ऑलरेडी है, बट ये भी हिस्सा इसके अंदर आ जाए इसका हमें खुद नहीं पता। जब खुद नहीं पता उसके साथ संभावना लगा दी, भाई सही है। ठीक है, सभी बी ए के अंदर आ जाए ये एक पॉसिबिलिटी है। ये सभी बी ए के अंदर है क्या? नहीं ना, हमें नहीं पता भाई ये हिस्सा भी बी का अंदर है कि नहीं है।
अब नहीं पता उसके साथ पॉसिबिलिटी लगा दी, सही है। कोई भी ए बी में नहीं है इज अ पॉसिबिलिटी. और यहां से एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर होता है कि अगर आपका कंक्लूजन आपके स्टेटमेंट के अपोजिट जाए या फिर उसको पूरी तरीके से उसका विरोध करे, इट मींस, और उसके आगे पॉसिबिलिटी लग जाए तो वो पॉसिबिलिटी हमेशा गलत होती है। ठीक है, हम्म, यहाँ पे क्या हो गया, कोई भी ए बी में ना हो, ये एक संभावना है। अरे ये बोल रहे हैं सभी ए इधर और बी इधर, दोनों अलग अलग बिठा दो। हम क्या बोलेंगे भाई, कुछ पार्ट तो पक्का बी में रहेगा ए का। ये बोल रहे हैं कोई भी ए बी में नहीं रहेगा, मतलब हमारे स्टेटमेंट के अगेंस्ट गया है ये, और फिर आगे पॉसिबिलिटी लगाता है, बिल्कुल गलत है। No B is A is a possibility, ये भी इसी तरीके से गलत हो जाएगा। आई होप ये समझ में आई होंगी चीजें, बहुत धीरे धीरे बताई है आप लोगों की ही रिक्वेस्ट पे। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे सभी ए बी के अंदर है, तो ये सभी ए इस बी के अंदर आ गए। पहला कंक्लूजन देखिए, कुछ बी ए है एक संभावना है। अब एक बात बताइए, कुछ भी ए के अंदर है क्या? संभावना भूलिए, ये बताइए बी का कुछ हिस्सा ए में है? आप बोलेंगे हाँ मैम ये वाला हिस्सा है तो बी का ए में। आपको तो श्योरिटी है ना हंड्रेड परसेंट ना। उसके आगे इन्होंने क्या किया भाई, शक कर दिया, पॉसिबिलिटी लगा दी, गलत हो गया ये। कुछ ए बी में ना हो ऐसी संभावना है, हम बोलेंगे फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पे दिख रहा है सभी ए बी के अंदर बैठे हैं, इन्होंने फिर क्या किया, स्टेटमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं, बोल रहे हैं भाई कुछ ए बी में ना हो ऐसी भी संभावना है। ये तो वही बात हो गई, मैंने बोला ये सभी जो बैठे हैं ये सभी स्टूडेंट्स हैं, और उसके बाद कोई आके बोल रहा है हो सकता है इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स ना हो, क्या किया उसने, मेरी बात पे शक किया, तो ये गलत हो गया। ठीक है, तो ये गलत हो गया, इसलिए ये संभावना गलत हो जाएगी। Some B are not A is a possibility. अब इधर देखिए, बी का कुछ हिस्सा ए में ना हो, हाँ बी का ये वाला हिस्सा ए से क्या रिश्ता रखता है ये हमें खुद नहीं पता, तो इसके साथ कोई भी संभावना लीजिए सही ही जाएगी। कुछ ए बी में हो इज अ पॉसिबिलिटी, अरे पॉसिबिलिटी नहीं है जी, क्या है ये तो सत्य है, इस पे तो हमें श्योरिटी है, नोन थिंग है। क्या कुछ ए बी में है, अरे सभी ए बी में है तो कुछ तो पक्का बी में है, उसके साथ भी पॉसिबिलिटी लगा दी, फिर इन्होंने गलत बात कर दी, ये हो गया गलत, ये वाला हो गया गलत। नीचे आते हैं, अब एक बात याद रखिएगा, नीचे जो है all B are A is a possibility, क्या ये सभी बी ए में आ जाए ऐसी भी पॉसिबिलिटी है? हो सकता है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे हमें ये पता है कि बी का ये हिस्सा ऑलरेडी ए में है, लेकिन बी का ये हिस्सा भी इसके अंदर है, या नहीं है, हमें नहीं पता। और जब हमें नहीं पता तो उसके साथ पॉसिबिलिटी ही तो दी है, उन्होंने बोला है हो सकता है ये पूरा बी ए में आ जाए, ऐसी पॉसिबिलिटी है, तो हम बोलेंगे हाँ क्योंकि हमें खुद नहीं पता इस हिस्से के बारे में, हो सकता है इसके अंदर आ जाए ये भी, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगी। अब एक बात याद रखना, ये क्या होगा, जब ये ए बी ए के अंदर आएगा तो ये कॉइन पे कॉइन होता है ना, जैसे वैसे आएगा, क्योंकि बी पूरी तरीके से आप ए के अंदर नहीं डालेंगे, ठीक है। पॉसिबल डायग्राम इसका ऐसा होगा। आगे देखिएगा, और no A is B is a possibility, फिर इन्होंने अगेंस्ट गए हैं। हाँ अभी अभी बोल रहे थे कि आप सभी स्टूडेंट्स हैं, अब आके बोल रहे हैं इनमें से कोई भी स्टूडेंट नहीं है, ऐसी भी संभावना है, बिल्कुल गलत। तो ये हो गया बिल्कुल गलत। ये क्या बोल रहे हैं, कोई भी ए बी में है ही नहीं, ऐसी भी संभावना कभी हो ही नहीं सकता जी। No B is A is a possibility, कोई भी बी ए में नहीं होगा। अरे बी का ये हिस्सा तो हमेशा ए में रहेगा, इसे कैसे हटाओगे? ये बोल रहा है कोई भी बी ए में नहीं रहेगा, मतलब दोनों अलग अलग बैठेंगे, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। तो ये बात भी हो जाएगी बिल्कुल गलत। बड़ा मजा आ रहा है मुझे ये वाली पॉसिबिलिटी करने में, सबसे ज्यादा मजा आता है मुझे भी और मेरे स्टूडेंट्स को भी, है ना। हाँ कंफ्यूजिंग बहुत है, इसलिए इसके साथ आपको प्रैक्टिस करनी होगी। मैं ज़्यादा से ज़्यादा लाइव एग्जांपल्स देने का मकसद यही है कि आपके ये माइंड में बैठ जाए और आप इनके अंदर ना खो जाना, है ना। आगे देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कह रहे हैं कि आज समझ में आया है, वेरी गुड। चलिए फिर आगे चले। हम्म ठीक है, फिर आगे चलते हैं। आगे तो हम ऑलरेडी थे ही, ठीक है। अब ये बोलते हैं कोई भी ए बी में नहीं है, ठीक है, ये है आपका एक बी, ठीक है। अभी मैंने बोल दिया आप में से कोई भी स्टूडेंट नहीं है। अब आके कोई आके बोले कि आ, हो सकता है कि इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स ना हो, मैं बोलूँगी अरे फिर आपने गलत बात की है, जो आता है ना ये बिल्कुल गलत बात करता है हमेशा। क्यों? क्योंकि मैंने पहले ही बोल दिया इनमें से कोई भी स्टूडेंट नहीं है। अब वो बोल रहा है ऐसा हो सकता है कि इनमें से कुछ लोग स्टूडेंट्स ना हो। अरे जब कोई भी नहीं है तो कुछ भी नहीं होंगे ना स्टूडेंट, तो ये तो गलत बात हो जाएगी। तो यहाँ पे भी यही हो रहा है। ये क्या बोल रहे हैं, इन्होंने बोला कोई भी ए बी में नहीं है, तो इससे हमें पता चल रहा है कि कोई भी बी भी ए में नहीं होगा, क्योंकि दोनों का ही आना जाना बिल्कुल बंद हो जाएगा, ठीक है ना, इधर का कोई इधर जाएगा ना इधर का कोई इधर जाएगा। अब ये बोलते हैं कुछ बी ए है, एक संभावना है। तो एक बात बताइए, बी का कुछ हिस्सा ए के अंदर दिख रहा है क्या?
नहीं दिख रहा। ठीक है, आप बोलेंगे मैम अगर हमें नहीं पता होता है दो लोगों के बारे में, दो वेन के बारे में, तो उनके बीच की सभी संभावनाएं सही होती है। पर उस टाइम आपको यहाँ पे देखना है, क्या इनके बारे में आपको नहीं पता, इनकी तो कट्टर दुश्मनी हो रखी है। मतलब इन्हें ए का बता रखा है कि कोई भी ए कभी भी बी में नहीं जाएगा, कोई भी बी कभी ए, ए में नहीं आएगा। इट मीन्स कुछ भी ए हो जाए ऐसी संभावना कभी होगी ही नहीं, क्योंकि ये कभी आएंगे ही नहीं, हमेशा दूर दूर रहेंगे, तो ऐसा कभी नहीं हो सकता। सब A are not B is a possibility. अब हम अब एक काम करिए ना, आप ऐसे हाइड कर लीजिए, छुपा दीजिए। आप बताइए कुछ ए बी में नहीं है, ये बात पता है आपको? आप बोलेंगे हाँ, जब कोई भी ए बी में नहीं है तो कोई सा भी हिस्सा ले लो ए का, कभी भी बी में नहीं होगा, पता है ना, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। उसके आगे इन्होंने क्या किया, फिर इन्होंने बेवकूफ़ी कर दी, पॉसिबिलिटी लगा दी और ये कंक्लूजन हो गया गलत। कुछ भी ए ना हो एक संभावना है, बी का कुछ हिस्सा, हम बोलेंगे संभावना छुपाइए एक बार, ये बताइए ये बात पता है क्या आपको, कुछ भी ए में नहीं है, बी का कुछ हिस्सा इस ए में नहीं है, हाँ कोई भी बी ए में नहीं है तो कुछ हिस्सा भी ए में नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी। उसके आगे भी क्या कर दिया, पॉसिबिलिटी लगा दी, ये भी गलत हो गया। सभी ए बी के अंदर आ जाए, क्या ऐसी कोई संभावना है? क्या ये कभी भी सभी ए बी के अंदर आ पाएंगे? कभी नहीं आएंगे जी, इनमें बहुत कट्टर वाली दुश्मनी है, तो ये हो जाएगी बिल्कुल गलत संभावना। All B are A is a possibility, क्या ये सभी भी कभी भी आ सकते हैं ए के अंदर? कभी आ ही नहीं सकते। जिस दिन मैंने इन्हें ला दिया ना, उस दिन ये कथन के विरुद्ध चले जाएंगे हम और ये गलत हो जाएगा। और यहाँ पे हम हो गए हैं सात सौ पार। Very good, thank you everyone. चलो फिर यहाँ पे नन फॉलो बता रहे हैं सभी लोग, लेट अस सी, और मेरे को पूरा विश्वास है आपका सब सही होगा, ठीक है। All B are is a possibility, सभी बी ए के अंदर आ जाए पॉसिबिलिटी है, ये भी हो गया आपका गलत, कभी हो ही नहीं सकता। No B is A is a possibility, हम बोलेंगे फिर इन्होंने क्या किया, पॉसिबिलिटी लगा दी किस चीज पे, अरे भाई पता है, श्योरिटी है कि कोई भी बी ए में नहीं होगा, तो इन्होंने उसके साथ क्या करा, संभावना लगा दी, पता चीज पे, वो भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी वाली चीज पे, गलत हो गया। कुछ ए बी हो एक संभावना है, ऐसा कभी हो सकता है क्या, ऐसा कभी हो सकता है क्या कि ए का कुछ हिस्सा बी में आ जाए? कभी होगा ही नहीं, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है, हम्म, क्योंकि इसमें नो एंट्री है, तो इसमें कोई भी संभावना सही नहीं होगी, सारी गलत होगी। चलिए आगे चलते हैं। अब ये लास्ट वाला, और इसमें आपको थोड़ा माइंड लगाना पड़ेगा मेरे साथ, और फिर हम कर देंगे प्रैक्टिस क्वेश्चंस की। यहाँ पे है कुछ ए बी में नहीं है। अब देखिए जब भी ये कहता है ए का कुछ हिस्सा, तो हम बस कुछ हिस्सा हमेशा लेते हैं, ठीक है, और उसका ये जो ए का कुछ हिस्सा है ये कभी भी बी के इस पूरे सर्कल में नहीं जाएगा, इस पूरे बी को ओवरऑल देखा जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
कुछ बी ए है, एक संभावना है, बी इधर बैठा है, ए इधर बैठा है, बी और ए में बस एक रिश्ता पता है कि ए का कुछ हिस्सा बी में कभी नहीं जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आप ये समझ लीजिए कि आप है ये, आपने कसम खा रखी है इस बी के घर, ये आपका कोई रिलेटिव है, इनके घर कभी जाएंगे ही नहीं, तो आपको कोई भी लेके जाए कभी नहीं जाएंगे, पर आपके फैमिली में से तो ये जो मेंबर्स हैं ये तो जा सकते हैं ना बी के घर, इनके बारे में तो नहीं पता ना अभी हमें कुछ, बस आपका पता है। तो क्या हो जाएगा, ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ये लोग बोल रहे हैं some B R A is a possibility, कुछ बी ए के अंदर आ जाए एक पॉसिबिलिटी है। एक बात बताओ, आप तो नहीं जाएंगे इन बी के घर पर, क्या ये बी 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 में से भी कोई उठ के नहीं आएगा आपके ए के घर? भाई आ सकता है, ये आएंगे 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 आएंगे, यहाँ पे नहीं जाएंगे, इनसे हमेशा इनकी दुश्मनी रहेगी, पर हाँ यहाँ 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 कहीं भी जाके बैठ तो सकते हैं ना, जा तो सकते हैं, तो ये सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा some B R A is a possibility as absolutely correct. B का कुछ हिस्सा ए में हो सकता है क्योंकि बी से ए के इस हिस्से का क्या रिश्ता है हमें खुद नहीं पता, और जब हमें खुद नहीं पता होता है तो उसके साथ कोई भी पॉसिबिलिटी लीजिए हमेशा सही जाएगी। कुछ ए बी है इज अ पॉसिबिलिटी, ए का कुछ हिस्सा बी में आ जाए, हाँ ए का ये वाला हिस्सा, इसमें से कुछ हिस्सा बी के अंदर जा सकता है क्योंकि हमें खुद नहीं पता वो क्या रिश्ता रखता है बी के साथ, तो पॉसिबिलिटी लगा दी ना, सही कर दिया। Some B are not is a possibility, B का कुछ हिस्सा ए में नहीं होगा। अब यहाँ पे आप करेंगे गलत, आप सब गलत करेंगे इसे, मुझे पता है, है ना। हम्म ओके, यहाँ पे बहुत प्यारे प्यारे मैसेजेस भी आ रहे हैं, थैंक यू। एंड अच्छी बात है अगर आप सभी को <laughs> सभी को इससे काफ़ी हेल्प मिल रही है, तो इससे बड़ी अमेजिंग चीज़ मेरे लिए, मुझे मेरा पता है, मेरे लिए और कुछ नहीं हो सकती, ठीक है। अगर मेरी क्लासेस आपको किसी भी तरीके से हेल्प कर रही है, क्योंकि मुझे पता है मैं आ, इस टाइम अगर पढ़ा रही हूँ तो कुछ मेरा मोटिव है कि हाँ मुझे सिलेक्शन चाहिए, और इसलिए यहाँ पे जो भी कंटेंट होता है, हर चीज़ जो भी मैं यहाँ पे लाती हूँ उसका बस एक ही मकसद रहता है कि डायरेक्ट आपके ये एग्ज़ाम में आपको हेल्प करे। इस चैप्टर को अगर मैं बहुत तरीके से, बहुत कंसेप्चुअल वे में अगर सिखाने बैठ गई तो शायद हम बहुत टाइम भी ले जाएंगे और उन चीज़ों का आपके लिए कोई इंपॉर्टेंस है भी नहीं, क्योंकि एग्जाम में मेन होता है कि आपको वहाँ पे आपके पांच क्वेश्चन राइट करने हैं।
मेरा यहाँ पे काम यही है, यहाँ पे मैं इस तरीके से आपको समझा रही हूँ कि मैं ज-, अ, मतलब इस तरीके से उसे मैं आपको इंटरप्रेट करके दिखाऊं कि कभी भी आपको जब भी क्वेश्चन मिले तो आपको ऐसा ना लगे कि आपको बहुत ज़्यादा सोचना पड़ रहा है, कॉन्सेप्ट्स पे जाना पड़ रहा है। नहीं, आप व्हेन देख के अपना माइंड लगाए और वहाँ पे आंसर कर दे और वो हमेशा सही जाएगा। एक बात याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, पीडीएफ यहाँ पे मिलेगी। हाँ, तो फोर्थ बता रहे हैं, ये फोर्थ वाला रॉन्ग होगा। ओके, वेरी गुड। जल्दी से आ जाते हैं इस पे। Some B are not is a possibility, B का कुछ हिस्सा ए में नहीं होगा, बहुत ध्यान से देखिएगा। आप बोलेंगे यस मैम ऐसा हो सकता है, या फिर कुछ लोग बोलेंगे नो मैम। अब देखिए होगा क्या, ये जब बोलते हैं कि कुछ भी ए में नहीं होंगे तो आप बोलेंगे हाँ मैम बी का कोई भी हिस्सा या बी का कुछ भी हिस्सा यहाँ पे नहीं है। अरे कहाँ नहीं है, ए के इस हिस्से में नहीं है, क्या इस पूरे ए में नहीं है? पता है, गारंटी है? तो हमें अभी नहीं पता है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे जैसे इसने बोला कुछ भी ए में ना हो एक संभावना है, तो हम बोलेंगे कुछ भी ए के इस हिस्से में नहीं है, इसकी तो हमें गारंटी है, पर इस पूरे ए में कहीं भी नहीं है, इसकी हमें गारंटी नहीं है। और जब हमें खुद नहीं पता वो बात, तो उसके साथ संभावना लीजिए ना, सही ही जाएगी। All A R B is a possibility, क्या ये सभी ए बी के अंदर आके बैठ जाए, पॉसिबल है क्या? लेके जाइए ना इसे, ये लेके जाइए, लेके जाइए, ये जाएगा कभी नहीं जाएगा। तो ऐसा कभी हो सकता है? कभी नहीं हो सकता, ये हो गया गलत। All B R A is a possibility, ये सभी बी ए के अंदर आ जाए, पॉसिबल है? हाँ लेके आइए इसे, कोई रोक रहा है, रोक रहा है, रोक रहा है, हाँ ये रोक रहा है, तो इसके पास मत जाना, यहाँ पे तो आके बैठ सकता है ना, क्योंकि ए के इस हिस्से से बी का क्या रिश्ता है हमें खुद नहीं पता, और उसके साथ संभावना लगाना मतलब अपने कंक्लूजन को बिल्कुल सही कर देना। आगे देखिएगा, no A is B is a possibility. अब हमें ये तो पता है कि भाई ये हिस्सा तो बी में कभी नहीं जाएगा, पर ये बोल रहे हैं कोई भी ए बी में ना जाए, हम बोलेंगे भाई ना जाए तक तो सही, मतलब ऐसा लग रहा है कि हमें नहीं पता, इस हिस्से के बारे में हमें नहीं पता, पर उसके आगे उसने क्या लगा दिया, पॉसिबिलिटी है। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई भी ए बी में ना जाए? हाँ हो सकता है, तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही। और no B is A is a possibility, ये कोई भी बी ए में जाए ही ना। अब देखो ए के इस पार्ट की बात नहीं हो रही, ए की इस पूरे सर्कल की बात हो रही है। कोई भी बी कभी भी इस ए में ना जाए, ऐसा हो सकता है? हम बोलेंगे हाँ, क्योंकि हमें खुद नहीं पता बी ए के इस हिस्से से या फिर ए से ओवरऑल क्या रिश्ता रखता है, हमें खुद नहीं पता, इसलिए ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। समझ में आई बात? तो यहाँ पे ओवरऑल पहला some B R A is a possibility बिल्कुल सही है, some A R B is a possibility ये भी सही है, some B are not A is a possibility ये भी सही है, और यहाँ पे, आ, फिफ्थ वाला all B R A is a possibility ये भी सही है, यहाँ पे आके बी कहीं भी बैठ सकता है। All no A is B is a possibility, ये जो पूरा हिस्सा, पूरा ए क्या रिश्ता रखता है बी से हमें नहीं पता, इसलिए ये भी सही है। और यहाँ पे no B is a A is a possibility भी सही है। अब मैं थोड़ा आपके कमेंट्स पे देख लूँ। Please guys more share this session, complete target 1000। Okay Gagan लग गए हैं uh, अपने टारगेट पे, तो जो गगन कह रहे हैं उससे मैं भी सहमत हूँ। तो जल्दी से इस वीडियो के लिंक को अभी जल्दी से सारी जगह शेयर कर दीजिए और यहाँ पे हमारे और लोगों को बुला लीजिए, स्ट्रेंथ बढ़ाइए, ठीक है। हम्म किशन कह रहे हैं मैम थर्ड वाला एक और बार, कुछ भी ए में ना आए इज अ पॉसिबिलिटी, कुछ भी या कोई भी भी ए के इस हिस्से में नहीं आएंगे इसकी तो गारंटी है, लेकिन इस पूरे ए में कहीं भी नहीं आएंगे इसका हमें खुद नहीं पता। उसके साथ क्या लगा दी भाई, संभावना लगा दी तो सही हो गया। समझ में आई बात। आगे चलते हैं अब क्वेश्चंस की तरफ। सबसे बेहतरीन बात तो ये है कि यहाँ पे अभी मैं कॉन्सेप्ट सिखा रही हूँ और उसमें भी आप लोग बने हुए हैं पढ़ने के लिए, तो एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि क्वेश्चंस में तो मैं देखती हूँ इंटरेस्ट बरकरार रहता है, पर जब कॉन्सेप्ट की बात आती है तो जो काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्हें लगता है कि कॉन्सेप्ट की कोई ज़रूरत है नहीं, जबकि मेंस आपका और प्री भी आपका कॉन्सेप्ट के बिना नहीं क्लियर हो सकता। चलिए आइए आगे। नाइदर नॉर कॉन्सेप्ट क्या होता है, तो भाई इसमें मैं बिल्कुल इजी वे में कहूंगी, मैं बिल्कुल नहीं घुमाने वाली हूँ। नाइदर नॉर तब होता है जब दोनों ही कंक्लूजन गलत होते हैं और उन कंक्लूजन में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं दिख रही होती है जो आइदर और में दिखती है, मतलब कि ना ही उनमें, अगर समझ लीजिए उन दोनों के, दोनों अपने अपने में गलत हो गए, दोनों के एलिमेंट्स भी सेम हो गए, लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री पेयर फॉलो नहीं हो रही है तो वो नाइदर नॉर हो जाएगा। अगर समझिए दोनों अपने अपने में गलत तो हो गए लेकिन उसमें एलिमेंट ही सेम नहीं है तो आइदर और नहीं होगा, क्या होगा, नाइदर नॉर ही रहेगा। तो इसमें कुछ करना थोड़ी ना, ये आंसर तो खुद ही आ जाता है बेसिक वाले से ही, ठीक है। तो नाइदर नॉर में कुछ बताने लायक था ही नहीं। अब आ गए हैं हम एप्लीकेशन पे और अब हम करेंगे यहाँ पे क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है आपका, मैंने आपको पॉसिबिलिटी के केसेस, मैंने आपको डेफिनेट केसेस और आइदर और के केसेस, ये तीनों केसेस बस कल और आज में सिखा दिए हैं। बेसिक जो आपका syllogism का है वो हम ओवरऑल कर चुके हैं। अब जो बारी आएगी इसके बाद जो कॉन्सेप्ट मैं कल सिखाने वाली हूँ वो होंगे आपके न्यू पैटर्न केसेस, जिसमें मैं अलग अलग वर्ड्स को क्या बोला जाएगा, परसेंट बेस्ड मेथड क्या होते हैं, definitely follow not definitely follow वाले क्वेश्चंस कैसे किए जाते हैं, रिवर्स syllogism कैसे किए जाते हैं, वो सब सिखाऊंगी। चलिए अब ये कीजिए। तो यहाँ पे एक बार तो यहाँ पे लाइक्स बढ़ जाने चाहिए, है ना। एक बार दिल से लाइक करेंगे, एक बार रुकेंगे दो तीन सेकंड्स के लिए, और क्योंकि मेरे लिए आप लोगों की ये जो स्ट्रेंथ होती है, ये जो लाइक्स होते हैं, यही मोटिवेशन होती है और कोई मोटिवेशन नहीं है, ठीक है। इतनी गर्मी में मैं यहाँ पे <laughs> रात को 10 बजे, 10 से 11 बजे पढ़ा रही हूँ, तो उसके पीछे मोटिवेशन, मेरा मोटिवेशन आप ही है। आपका मुझे नहीं पता क्या है, ऑब्वियसली बात है सिलेक्शन ही होगा, बट मेरा आप ही लोग हैं, ठीक है। तो चलिए एक बार प्लीज़ जल्दी से इस वीडियो के लिंक को जल्दी से शेयर कर देंगे सभी जगह, सारे अपने ग्रुप्स पे, और यहाँ पे सभी को बुला लेंगे क्योंकि अब क्वेश्चंस करने का टाइम आ गया है। चलिए ओके, तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। नो वेदर इज रेन, ये rrb po प्री में आया हुआ क्वेश्चन है। कोई भी वेदर रेन नहीं होगा। वेदर लिखा है यहाँ और आपका रेन लिखा है यहाँ। जैसे ही हमें नो दिखता है दोनों वेन बन जाते हैं अलग अलग और इनमें लग गया नो का रिश्ता। कुछ वेदर समर है तो वेदर का कुछ हिस्सा समर में चला जाएगा। तीसरा है सभी वेदर विंटर है, ये सभी वेदर विंटर में आ जाएंगे। पहला conclusion, all summer are winter. ये सभी समर इस विंटर के अंदर दिख रहे हैं क्या? डेफिनेट केस पूछा है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। आप बोलेंगे मैम ये सभी समर तो नहीं दिख रहे विंटर के अंदर, तो ये तो गलत है। Some winter are not rain, winter का कुछ हिस्सा रेन में नहीं है। अब देखो ध्यान से भाई, विंटर है ये पूरा गोला, ठीक है, अब इसके अंदर ये पूरा वेदर बैठा है। जब ये पूरा वेदर कभी भी रेन में नहीं जाएगा तो विंटर का कुछ हिस्सा, मतलब ये वाला हिस्सा हमेशा ऐसा रहेगा जो रेन में नहीं जाएगा। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ जी है, तो ये हो गया सही, मतलब आंसर हो गया if only conclusion second follow. Next जल्दी करेंगे। ये क्वेश्चन आपका SBI clerical प्री 2021 में आया हुआ है, जल्दी से करेंगे इसे। Second follows, second follows, okay very good, was very good. जल्दी से देखते हैं। सभी ग्रीन ब्लू में है, ये सभी ग्रीन आ गए आपके ब्लू के अंदर। All blue are yellow, okay. फिर ये बोलते हैं नो ब्लू इज पिंक, तो जैसे ही नो बोला तो दोनों वेन बन जाएंगे अलग अलग। पिंक बनाया आपने यहाँ पे और कोई भी ब्लू पिंक में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, कोई भी ग्रीन पिंक नहीं है, कोई भी ग्रीन पिंक में नहीं है क्या? हाँ, कोई भी ब्लू जब पिंक में नहीं जा सकता तो भाई ये जो ब्लू है इसी के अंदर तो ग्रीन बैठा है, पक्का ये कभी भी पिंक में नहीं जाएगा। डेफिनेट, बिल्कुल राइट है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, इसलिए हो जाएगा सही। Some yellow is not pink, कुछ येलो पिंक में नहीं है। अब देखिए बहुत ध्यान से, ये येलो का पूरा सर्कल है, येलो का जो ये पार्ट है ये कभी भी पिंक में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है, तो ये भी हो जाएगा बिल्कुल सही। आंसर हो जाएगा both first and second follow. Next.
आ जाते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। ये आईबीपीएस 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है, तो यहाँ पे करते हैं इसे। नो ब्लू और ब्लैक, जैसे ही दो नो दिखे हम दोनों को अलग अलग बिठा देंगे। कोई भी ब्लू ब्लैक में नहीं होगा, नो ब्लैक इज ब्राउन, कोई भी ब्लैक ब्राउन में नहीं होगा। तो यहाँ पे हमने थोड़ा, मैं इसे छोटा बना देती हूँ, ठीक है। कोई भी ब्लू ब्लैक में नहीं होगा, कोई भी ब्लैक ब्राउन में नहीं होगा। फिर बोलते हैं सभी ब्राउन वायलेट है, ये सभी ब्राउन वायलेट के अंदर आ जाएंगे। पहला कंक्लूजन, सभी ब्लू वायलेट हो जाए एक संभावना है, ये सभी ब्लू इस वायलेट के अंदर आ जाए। एक बात बताओ, ब्लू इधर बैठा है, वायलेट इधर बैठा है, इन दोनों में कोई रिश्ता ही नहीं पता हमें, ठीक है। ये दोनों अलग अलग बैठे हैं, कोई रिश्ता ही नहीं पता। जब हमें खुद नहीं पता और उस रिश्ते के आगे इन्होंने क्या लगा दी, पॉसिबिलिटी लगा दी, तो ये तो भाई सही कर दिया ना। इन्होंने बोला सभी भी ब्लू वायलेट में आ जाए, हाँ ये सभी ब्लू इस वायलेट में आ सकते हैं, कोई नहीं रोक रहा, क्योंकि हमें ब्लू से बस ब्लैक का रिश्ता पता है, ना ही ब्राउन से पता है और ना ही वायलेट से पता है। तो बिल्कुल सही हो जाएगा, कुछ ब्लू ब्राउन में नहीं है, ब्लू का कुछ हिस्सा ब्राउन में नहीं है। अरे ब्लू और ब्राउन का हमें खुद नहीं पता, कल बताया था ना, ये कौन है, ये इसका दुश्मन है और ये, ये इसका दुश्मन है, ये दोनों दुश्मन तो इसके हैं, लेकिन इन दोनों में क्या रिलेशन है हमें नहीं पता। ये दोस्त भी हो सकते हैं और दुश्मन भी हो सकते हैं, तो इसके बारे में हम कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे some blue is not brown इन्होंने डेफिनेट केस में पूछा है, तो हम बोलेंगे हमें नहीं पता, वी आर नॉट श्योर, तो इसे गलत कर देंगे। आंसर क्या हो जाएगा, ओनली फर्स्ट। नेक्स्ट, अब हम किस साइड है, एक बात याद रखिएगा, हमें बिगिनर से प्रो बनना है हर एक चैप्टर में। अभी हमने बिगिनिंग करी थी इसकी कल से, ठीक है, स्टार्टिंग हो चुकी है। अब हम मॉडरेट लेवल पे हैं और अब इसे हम इतना बढ़ा लेंगे कि हम एक प्रो लेवल पे चले जाएंगे, ठीक है। अजय देवगन लेट हो गए, मैं लेट हो गया मैम, कोई नहीं, कल से टाइम पे आना अजय देवगन जी। रूपाली ने सी आंसर दे दिया है, इरविन ने भी दे दिया है, Sejal, Ajay, very good very good. जल्दी से देखते हैं, यहाँ पे ऑल नंबर्स इज डिजिट, ये सभी नंबर डिजिट में आ जाएंगे।
नो डिजिट इज न्यूमेरिक, कोई भी डिजिट न्यूमेरिक में नहीं आएगी। एक minute, no digit is numeric, ठीक है, ये है हमारा नंबर और ये है हमारा न्यूमेरिक, तो ये दोनों स्पेलिंग्स लिख लेंगे पूरी। नो डिजिट इज न्यूमेरिक, तो कोई भी डिजिट न्यूमेरिक में नहीं आएगी। पहला कंक्लूजन, कुछ नंबर न्यूमेरिक नहीं है, नंबर का कुछ हिस्सा इस न्यूमेरिक में नहीं है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो हाँ, जब डिजिट का कोई भी हिस्सा न्यूमेरिक में नहीं है तो भाई ये नंबर भी तो डिजिट के अंदर है, ये वाला जो ये जो नंबर है ये कभी भी न्यूमेरिक में नहीं जाएगा, कभी जाएगा ही नहीं, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। और ये यही बोल रहे हैं, ये हो गया बिल्कुल सही। आगे देखिए, no number is a numeric, कोई भी नंबर न्यूमेरिक नहीं है। <clears throat> जब ये पूरा नंबर इस डिजिट के अंदर बैठा है और यहाँ से इसकी नो एंट्री है, तो एक बात बताओ नंबर कभी जा सकता है क्या न्यूमेरिक में? कभी नहीं जाएगा ना, तो ये भी हो जाएगा नो नंबर इज न्यूमेरिक, बिल्कुल सही। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, दोनों सही है, both conclusion first and second follow. Next पे चले, समझ में आई ये बात? चलिए आइए इधर, no cover is a wrap. देखो syllogism कोई बहुत इजी चैप्टर नहीं है, कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होगी अगर वो बिगिनिंग कर रहे हैं, तो मैं यही बोलूँगी आपको ये कॉन्सेप्ट की क्लास लेनी है और इसके बाद बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। अभी हम बताएंगे क्या क्या आपको करना है, ठीक है। No cover is a wrap, तो कोई भी कवर रैप में नहीं होगा। जब भी नो लिखा हो ना, दोनों मैन को बिठाओ अलग और दोनों में कर दो cross. Some wrap are tab, तो कुछ रैप टैब में आ जाएंगे। पहला कंक्लूजन, कुछ टैब कवर नहीं है, टैब का कुछ हिस्सा इस कवर में नहीं है। हाँ, जब ये पूरा रैप कवर में नहीं है तो भाई रैप का कोई सा भी हिस्सा ले लो, कभी भी कवर में नहीं जाएगा। और ये वाला हिस्सा भी रैप का है और ये तो टैब का भी है, तो श्योरिटी है क्या इस बात पे? हाँ, टैब का ये हिस्सा कभी भी कवर में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, इसलिए सही हो जाएगा। सभी कवर टैब में आ जाए, एक पॉसिबिलिटी है। अब इधर आइए, ये सभी कवर इस टैब के अंदर आके बैठ जाए, इस पूरे टैब के अंदर कहीं भी जाके बैठ जाए, पॉसिबल है क्या? ध्यान से देखिएगा। इसे मैं लेके गई, लेके गई, लेके गई, मैं इसे रैप में तो नहीं लेके जा सकती, इसकी यहाँ पे एंट्री मना है, लेकिन इस पूरे कवर को मैं टैब के यहाँ आके बिठा दूं, कोई रोक रहा है? हमें इस कवर का टैब के इस हिस्से से कोई भी रिश्ता नहीं पता, ठीक है। और जब रिश्ता नहीं पता तो उसके साथ आप पॉसिबिलिटी लगाइए, हमेशा सही ही जाएगी। तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही कि ये सभी कवर हो सकता है इस टैब के अंदर बैठ हो, बैठे हो, ठीक है। समझ में आई बात? चलिए, तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया? फिर से हमारा आंसर बोथ हो गया, दोनों ही सही है। नेक्स्ट, तो जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने का आपको पहले ही पता चल जाए। और यहाँ पे डेली बेसिस पे यहाँ पे ज़रूर जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ पे हमने एक बहुत ही बहुत ही लाजवाब सीरीज़ स्टार्ट की है, बिगिनर टू प्रो। बिगिनिंग से स्टार्ट करते हुए प्रो लेवल तक जाएंगे, ठीक है। और ये बिल्कुल प्रीमियम क्लासेस हैं आपकी, आ, ऐसी क्लासेस आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिल रही होगी, फ्री में यहाँ पे ही मिल रही है, और वो भी रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश हर एक क्लास मिल रही है। चलिए फिर करते हैं। कुछ बॉक्सेस बुक्स हैं, तो बॉक्सेस का कुछ हिस्सा बुक्स में आ जाएगा। सभी बुक्स पेंसिल है, ये सभी बुक्स पेंसिल में आ जाएगी। पहला कंक्लूजन, सभी बॉक्सेस पेंसिल में आ जाए संभावना है। ये सभी बॉक्सेस इस पेंसिल वाले गोले से, भाई ये वाला हिस्सा तो पेंसिल में है, पर ये वाला हिस्सा बॉक्स का पेंसिल से क्या रिश्ता रखता है हमें खुद नहीं पता। तो भाई संभावना लगाइए ना, ये बोल रहे हो सकता है ये सभी बॉक्स पेंसिल में आ जाए, लेके जाके देखिए, कोई रोक रहा है? कोई नहीं रोक रहा, हाँ बिल्कुल सही है। कुछ पेंसिल बुक है, कुछ पेंसिल बुक है क्या? हाँ, पेंसिल का ये हिस्सा बुक में है, तो ये तो बिल्कुल सही है, तो दोनों ही सही हो जाएंगे, बोथ। आई बात समझ? चलिए नेक्स्ट करते हैं। इसके बाद आइदर और के भी क्वेश्चंस है, बट क्वेश्चंस बहुत है, बट टाइम अभी नहीं है, तो मैं कल कंटिन्यू करूँगी, uh, क्योंकि uh, हमें बस करना नहीं है, उसे समझना भी है। यहाँ पे आके मैं बहुत सारे क्वेश्चंस करवा दूँ और आपको उसमें से कुछ सीखने को ना मिले, तो ऐसे क्वेश्चंस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं तो बोल रही हूँ, अगर आप ऐसी प्रैक्टिस भी कर रहे हैं कि आपको खुद कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पा रहे हैं और बस प्रैक्टिस करे जा रहे हैं, तो ऐसे प्रैक्टिस से कोई फ़ायदा नहीं होगा। हर जब भी आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होते आ, होते जाने चाहिए, ठीक है। तो इसलिए आज मैं आपको होमवर्क यही दूंगी। आज हमने किए हैं यहाँ पे एक तो syllogism के डेफिनेट वाले केसेस, उसके बाद हमने पॉसिबिलिटी की है, पॉसिबिलिटी के केसेस किए हैं और आइदर और के केसेस किए हैं। अब इन तीनों ही क्वेश्चंस में आपको कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बैंक के पेपर में आपको इन तीनों में से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इन क्वेश्चंस के प्रैक्टिस भी मैं ही खुद यहाँ पे आपको करवाऊंगी इस वाले सेशंस में, ठीक है। इसके बाद मैथ्स की क्लास होगी, उसे ज़रूर ज्वाइन करिएगा। और कल फिर से हम मिलेंगे 10 बजे और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में आपको दे दी जाएगी ये पीडीएफ और कल वाले क्लास की भी पीडीएफ, ठीक है। यहाँ पे मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और कुछ बच्चे थोड़े से मुझे डिसअपॉइंटेड से लगे आ, क्योंकि उनका और मेरा ऑब्वियस सी बात है, हम सभी चाहते हैं कि हज़ार होगा, हमने कल बोला था, नहीं हो पाया, इट्स ओके। तो सबसे पहले तो उन सभी स्टूडेंट्स को जिन्होंने बहुत मेहनत की, जिन्होंने यहाँ पे पहले तो पढ़े भी और फिर एक टाइम पे उन्होंने बोला मैम हज़ार क्रॉस करेंगे आज, स्ट्रेंथ अपनी फैमिली को बढ़ाएंगे, यहाँ पे उससे हम चूक गए थोड़ा, अभी आज कम रह गया, कोई नहीं, आज वो हमारा दिन नहीं था, पर हाँ आने वाले टाइम में ज़रूर हम यहाँ पे यही टाइम होगा, यही आप होंगे और यही मैं होंगी और यहाँ पे हम हज़ार पार कर चुके होंगे, हज़ार ही नहीं बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े होंगे, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। तो आज हम करने क्या वाले हैं, डे वन में हमने बेसिक कॉन्सेप्ट सीखे और उसके साथ हमने आइदर और केसेस भी सीखे। डे टू में हमने पॉसिबिलिटी के केसेस सीखे और बेसिक्स और हमारे आइदर और केसेस को एक रिवीजन भी कर लिया। नाउ इट्स अ टाइम कि अब हम प्रैक्टिस करें अपने बेसिक के सभी क्वेश्चंस की। इसमें बेसिक के क्वेश्चंस साथ ही साथ पॉसिबिलिटी और आइदर और के केसेस भी हैं। यहाँ पे ये जो हमारा प्रैक्टिस क्वेश्चन आयर होने वाला है, इसमें हम उन सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं जिसमें बेसिक भी होगा, पॉसिबिलिटी भी होगी, आइदर और भी होगा। बट यहाँ पे मैंने न्यू पैटर्न केसेस नहीं लिए हैं क्योंकि वो स्पेशल होने वाले हैं और कल से न्यू पैटर्न केसेस की स्टार्टिंग की करेंगे हम और वहां पे हम सभी केसेस जैसे कि only a few, only, can be, can never be, maximum, at least, minimum, at most, almost, ये सभी चीजें मैं बताऊंगी आपको कल के सेशन में। पहले उसका कॉन्सेप्ट सीखेंगे और फिर न्यू पैटर्न के क्वेश्चंस बहुत सारे करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। और हमारा पहला क्वेश्चन है हमारी स्क्रीन पे, ये बेसिक आप पढ़ चुके हैं दो दिन में और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकती हूँ यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं सब यहाँ पे राइट आंसर करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से कीजिए, किसी एक का भी आंसर अगर आ जाता है तो वो जल्दी से यहाँ पे आंसर दे देंगे। और यहाँ पे नेहा, प्रियंका, तान्या सभी का आंसर आ चुका है, वेरी गुड। तो जल्दी से आ जाते हैं क्वेश्चन पे। कुछ बियर डियर हैं, तो सबसे पहले बियर का कुछ हिस्सा डियर में आ जाएगा। सभी कॉइन्स बियर हैं तो सभी कॉइन्स आ जाएंगे बियर के अंदर। पहला कंक्लूजन, सभी डियर, सभी डियर बियर में आ जाए ऐसी संभावना है। ठीक है, आइए इधर, ये सभी डियर इस बियर के अंदर आ जाए, संभावित है क्या? लेके जाके देखिए, कोई रोक रहा है क्या? इसे लेके गए, लेके गए, ये बैठ गया यहाँ पे आके, किसी ने रोका, कोई नो का रिलेशन दिखा नहीं दिखाना, तो ये बिल्कुल सही संभावना है, क्योंकि हमें खुद नहीं पता कि ये डियर पूरा इसके अंदर बैठा है या नहीं बैठा है, और डियर का ये पार्ट बियर से क्या रिश्ता रखता है ये भी हमें नहीं पता, इसलिए बिल्कुल सही हो जाएगा। No coin is a deer, कोई भी कॉइन डियर नहीं है, कॉइन इधर बैठा है, डियर इधर बैठा है, दोनों अलग अलग बैठे तो है, पर इन्होंने अपनी पहचान नहीं कराई, इन्होंने नहीं बताया कि हमारा क्या रिश्ता है, सम है, ऑल है, नो है, तो हम भी क्या बोलेंगे कि भाई डेफिनेट केस में पूछ रहे हो, हमें नहीं पता, और हमें नहीं पता तो ये गलत हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलो, मतलब पहला। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, वेरी गुड, वेल डन, सभी का राइट आंसर। आज मैं एक्सपेक्ट करती हूँ आप सभी का राइट आंसर आएगा, क्योंकि हम दो दिन से बेसिक कॉन्सेप्ट पे मजबूती ला रहे थे। अब सभी क्वेश्चंस राइट जाएंगे और शेयर तो आपको सेशन को करना ही है दूर तक। चलिए फिर आ जाते हैं स्क्रीन पे। सभी डस्ट रस्ट है, सभी डस्ट रस्ट है, कुछ रस्ट रॉन्ग है, रस्ट का कुछ हिस्सा रॉन्ग में है। नो रोल इज रॉन्ग, जैसे ही नो दिखा या नॉट दिखा दोनों वैन बैठ जाएंगे अलग अलग। तो नो रोल इज रॉन्ग मतलब रोल बैठेगा अलग बिल्कुल, और रोल का कोई भी हिस्सा रॉन्ग में नहीं होगा, क्योंकि इसने पूरे रोल की बात की है। आगे पहला कंक्लूजन, यहाँ पे सभी के आंसर आने शुरू हो गए, very good, well done guys. पहला कंक्लूजन, कुछ डस्ट रॉन्ग है, डस्ट का कुछ हिस्सा इस रॉन्ग के अंदर दिख रहा है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं, हम बोले कि हमें नहीं पता, और जब नहीं पता होती है बात, जब श्योरिटी नहीं होती है तो कंक्लूजन भी हम गलत कर देते हैं डेफिनेट केस में। नो डस्ट इज रॉन्ग, कोई भी डस्ट रॉन्ग में नहीं है। Again some dust are wrong, कुछ डस्ट रॉन्ग में है वो भी गलत, और कोई भी डस्ट रॉन्ग में नहीं है, हम बोलेंगे हमें नहीं पता, दोनों बस अलग अलग बैठे हैं पर इनमें नो का रिश्ता नहीं दिखाया गया है, ये ऐसा कुछ रिश्ता दिख रहा है क्या? नहीं ना, तो कैसे बोले हमें नहीं पता, और फिर गलत कर देंगे। अब तीसरी चीज हमें हमें क्या ध्यान देनी है कि आइदर और तो नहीं बन रहा, दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत है और दोनों के ही डस्ट इधर डस्ट इधर, रॉन्ग इधर रॉन्ग इधर, दोनों के ही एलिमेंट्स सेम है, वेरिएबल्स सेम है। और तीसरी चीज क्या होती है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर। कौन सी कॉम्प्लीमेंट्री पेयर है, सम और नो, सम प्लस नो की, ठीक है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आइदर फर्स्ट और सेकंड फॉलो। आया समझ? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन, हम इसे बोल सकते हैं प्रो लेवल का क्वेश्चन, तो जल्दी से इसे करेंगे। Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, एक आंसर आ जाए बस, एंड वन। <laughs> एरविन ने ऑल लिख दिया है और मैंने वन कह दिया, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे ऑल लिखा है और अब यहाँ पे लाइन से आने शुरू हो गए हैं, मतलब टेन से टेन सेकेंड्स में आपने बता ही दिया, ठीक है। तो आपका टाइमर तो आज मैं ही बन गई। इधर आइए, ऑल लॉट आर बंच, ठीक है, ये सभी लॉट बंच में आ जाएंगे, सभी bunch, all bunch are group. ये लीजिए, ये सभी बंच ग्रुप में आ गए। No group are sum, no देखते ही दोनों वैन अलग अलग, कोई भी ग्रुप सम में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, इसे थोड़ा नीट कर देती हूं। पहला कंक्लूजन, सभी लॉट ग्रुप हैं, ये सभी लॉट इस ग्रुप के अंदर हैं। हाँ, ये लॉट सभी इस ग्रुप के ग्रुप के सर्कल के अंदर ही दिख रहे हैं ना, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है, right. No lot are sum, कोई भी लॉट सम में नहीं है। अरे जब ये पूरा सर्कल नो का रिश्ता रखता है, या फिर आप ऐसे मान लीजिए इस घर की एंट्री इस घर से बंद है, तो एक बात बताइए, इस घर के अंदर ये जो कमरा है, इस रूम का ये आदमी जा सकता है क्या इसके घर? कभी नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी हाँ है। सब बंच आर लॉट, ये सभी बंच लॉट के अंदर है क्या? बहुत ध्यान से देखिएगा, ये सभी बंच लॉट के आ, अंदर है क्या? ये ऑल नहीं है, सॉरी सम है। सम बंच आर लॉट, ये सभी बंच तो लॉट के अंदर नहीं है, लेकिन अगर मैं सम की बात करती हूँ कि कुछ बंच लॉट में है, तो हाँ ये देखिए बंच का ये हिस्सा जो है वो लॉट के अंदर है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है, सही कर दीजिए। कुछ सम लॉट नहीं है, अब देखिए जब कोई भी सम इस वाले सर्कल में आ, आ ही नहीं सकता कभी भी, कोई भी सम इस ग्रुप में ही नहीं है, तो कोई भी सम कभी भी इस लॉट में भी नहीं होगा, और नहीं होगा तो भाई जब कोई भी नहीं होगा तो इसका कुछ भी हिस्सा ले लीजिए, कभी भी लॉट में नहीं मिलेगा। बिल्कुल सही, ऑल फॉलो सभी का सही था, वेरी गुड। यहाँ पे हो गए हम 600 पार, वेरी गुड। तो चलिए फिर आगे चलते हैं। आ, यहाँ पे सभी मेरे स्टूडेंट्स एक के बाद एक यहाँ पे रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं, जैसे वृंद, वृंदा आ गई है और उन्होंने बोला है please share Telegram group link. अच्छा, साथ ही साथ यहाँ पे आ, जो जो हमारे ग्रुप में नहीं है उन्हें जल्दी से यहाँ पे टेलीग्राम लिंक भी प्रोवाइड करा दी जाएगी, मतलब सभी को ज्वाइन करा दिया जाएगा हमारा ऑफिशियल जो ग्रुप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड स्मिथ हर चीज़ को, हर, हर एक जो हम पार करते हैं उसे हमेशा सेलिब्रेट करते हैं, दैट इज़ वेरी गुड। हर एक छोटी सी छोटी चीज़ को सेलिब्रेट करना सीखिए। पूजा कह रही है मैम आज हज़ार पार करेंगे, वो तो आप लोगों का काम रहेगा, मेरा काम यहाँ पे है, वहाँ पे आप लोगों का है सारा, वो आपका कट, वो आपकी जगह है वहाँ पे, वो आपके वहाँ के आप राजा हैं, राजा हैं, आप इसे हज़ार दो हज़ार जितना भी चाहे लेके जा सकते हैं। चलिए आइदर आ गया है, हम्म, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, चलो फिर से आइदर आया है ना पर आंसर, चलो ठीक है कोई नहीं, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से करेंगे, फटाफट करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा। चलिए आ जाते हैं स्क्रीन पे। नो एयर इज ऑयल, तो कोई भी एयर ऑयल में नहीं जाएगा, नो का रिश्ता हो गया। ऑल ऑयल आर स्मोक, ये सभी ऑयल स्मोक में आ जाएँगे। सम गल्फ आर स्मोक, तो स्मोक का कुछ हिस्सा या फिर गल्फ का कुछ हिस्सा स्मोक में आ जाएगा। अब कुछ बच्चे जो बिल्कुल फाउंडेशन, ऑब्वियस सी बात है, जो बिगिनर है, बिगिनर्स को बता रही हूं मैं, भाई मैंने सम गल्फ आर स्मोक के लिए मैंने इस गल्फ को थोड़ा बाहर निकाल दिया और थोड़ा पार्ट इसका स्मोक में रखा। इस गल्फ को मैंने ऑयल के साथ रिलेट क्यों नहीं किया? क्योंकि जितना बोला जाता है बस उतना ही करते हैं, मतलब स्टेटमेंट जितना बोल रहा है, जिसके बारे में रिश्ता बता रहा है, बस वो ही दिखाएँगे। एक्स्ट्रा हम उसे बाहर तो लेके जा सकते हैं क्योंकि हम इसके बारे में और कि-, किसी के साथ रिश्ता थोड़ी ना बना रहे हैं बाहर की साइड, इस साइड, ठीक है। लेकिन ऑयल के साथ मैं इसे ओवरलैप नहीं करूंगी क्योंकि स्टेटमेंट ने ऐसा कुछ नहीं बोला है। समझ में आई बात? चलिए फिर यहाँ पे ये सम गल्फ आर स्मोक सब हो गया है। पहला कंक्लूजन देखते हैं, सभी गल्फ एयर में आ जाए एक संभावना है। ये सभी गल्फ इस एयर के अंदर आके बैठ जाए, संभावित है क्या? बहुत ध्यान से देखिएगा। इसने नो का रिलेशन बनाया किसके साथ है? इसने नो का रिलेशन मतलब इस एयर की एंट्री इस ऑयल में नहीं होगी, ठीक है, या फिर इस ऑयल में बैठे हुए किसी भी व्यक्ति की एंट्री इस एयर में नहीं होगी, इस वाले गोले में ये नहीं जाएगा, ठीक है। लेकिन गल्फ का इस एयर से कोई रिश्ता नहीं है। ये क्या कह रहे हैं? सभी गल्फ एयर में है। पहले इतना देखो, सभी गल्फ एयर में है, ये सभी गल्फ एयर में दिख रहे हैं क्या? हम बोलेंगे हमें नहीं पता, दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें खुद इनका रिश्ता नहीं पता। उसके आगे इन्होंने लगा दी संभावना, पॉसिबिलिटी। हम बोलेंगे हाँ लो अब तो सही कर दो, तुमने हो सकता है लगा दिया ना तो सही हो गया। सभी स्मोक गल्फ हो जाए इज अ पॉसिबिलिटी, ये सभी स्मोक इस गल्फ के अंदर चले जाए पॉसिबल है। लेके जाके देखिए कोई रोक रहा है वहां पे, कोई बैठा है जो आ, कोई बैठा है क्या जो रोक रहा हो, नो का रिलेशन बना रहा हो? नहीं ना, तो ये सब जा सकता है, क्यों नहीं जा सकता, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Both first and second follow, both follow. Next, चलिए फिर यहाँ पे फिर इरविन का आंसर आ गया है और सभी का आ रहा है। चलिए फिर देखते हैं। सम कैट्स आर डॉग्स, कुछ कैट्स डॉग्स है। सम डॉग्स आर हेंस, कुछ डॉग्स हेंस है। No hen is a fofo, no देखते ही दोनों अलग अलग बैठ जाएंगे और कोई भी हेन फोफो में नहीं आएगा। पहला कंक्लूजन, कम से कम, अब देखो एटलीस्ट सम, एटलीस्ट मतलब कम से कम, और कम से कम के साथ अगर कुछ आ जाए, मतलब एटलीस्ट के साथ जब सम आता है तो इस एटलीस्ट की बेइज्जती कर दी जाती है, मतलब इसे बिल्कुल बहुत बुरी तरीके से इग्नोर किया जाता है, इसे देखो ही मत। क्या लिखा है? कुछ डॉग्स फोफो है, डॉग्स का कुछ हिस्सा फोफो में दिख रहा है क्या? नहीं ना, दोनों अलग अलग बैठे हैं, तो ये क्या हो गया? गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि एक डेफिनेट केस पूछ रहा है। All cats being fofo is a possibility, ये सभी कैट फोफो में आ जाए, अरे कैट इधर फोफो इधर, दोनों में ना कोई डायरेक्ट ना कोई इनडायरेक्ट रिश्ता है, तो इनके बीच में कोई भी संभावना लीजिए हमेशा सही ही जाएगी। तो ये क्या बोल रहे हैं? All cats being fofo is a possibility, तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही।
ये सभी कैट को फोफो में लेके जाके देखिए, कोई नहीं रोकेगा। तो ये सही हो गया, मतलब आंसर हो जाएगा if only conclusion second follow. Next question आपकी स्क्रीन पे। और व्हाट इज फोफो, ये मुझे भी, मैं भी यही सोची थी कि आप लोगों से पूछूं, मैंने खुद नहीं, शायद बतख को तो नहीं कहते कहीं, देख लीजिएगा, मुझे नहीं पता। <laughs> और भाई लाइक्स भी करिए, 600 प्लस है और लाइक्स बस 283, ये भी 600 ही होने चाहिए। यहाँ पे 5 4 2 4 4, let us see. Some balls are bats, तो पहले तो कुछ बॉल बैट में आ जाएगी। सभी बैट विकेट है, ये सभी बैट विकेट में आ जाएंगे। पहला कंक्लूजन, सभी बैट बॉल हो जाए एक संभावना है। ये सभी बैट इस बॉल के अंदर आ जाए, कोई रोक रहा है क्या? लेके जाओ कि देखो इसे, कोई नहीं रोक रहा जी, ये हो सकता है क्योंकि हमें खुद नहीं पता ये है कि नहीं है, तो हो सकता है ये सही हो गया। एटलीस्ट सम, फिर से क्या करेंगे, एटलीस्ट के साथ सम है, क्या कर देंगे, एटलीस्ट को बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, देखिएगा ही मत। कुछ, कुछ विकेट बॉल है, विकेट का कुछ हिस्सा इस बॉल में है, हाँ जी ये है, तो, तो ये भी हो गया सही, मतलब both first and second are true. Next, और देखिए यहाँ पे मैंने आपके ऑप्शंस उल्टे पुल्टे कर दिए हैं, जिस वजह से कुछ बच्चों ने गलत भी किया। यहाँ पे फोर्थ पे मैंने बोथ रखा है, आपको एग्जाम में ये फिफ्थ पे मिलता है, ठीक है। और मैंने ऐसा क्यों किया है, खुद से नहीं किया, आईबीपीएस ऐसा कर चुका है, वो इनमें आ, इन्हें ऊपर नीचे कर चुका है, इसलिए आज सेशन में मैंने ये करा है, ठीक है। नेक्स्ट, सोना की पैंथर, अरे वाह, तो सोना की पैंथर बोल रही है मैम उनसे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही होगी क्योंकि अभी आपकी बिगिनर है ना, प्रो लेवल बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आप लोगों को बस थोड़ी प्रैक्टिस और करनी होगी, सब हो जाएगा, प्रैक्टिस से सब हो जाएगा। जी अमीर अमरजीत कौर जी बताइए आपका क्या क्वेरी है, जल्दी करेंगे ये वाला क्वेश्चन और आपका समय शुरू होता है अब। यहाँ पे भी आ चुके हैं काफ़ी आंसर्स, तो लेट अस सी क्या होगा आंसर। सम लैपी आर को कॉपी, कोको बोलने वाली थी मैं, कॉपी, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएंगे कुछ लैपी कॉपी, सभी पेन लैपी हैं, तो ये सभी पेन आ गए इस लैपी के अंदर। ऑल पेंसिल्स आर पेन, और सभी पेंसिल पेन है, मतलब ये पेंसिल पेन के अंदर आ जाएंगी, ठीक है। तो मैं एक और सर्कल बनाने जा रही हूँ, थोड़ा बड़ा कर देते हैं वरना आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। हम्म, ये लीजिए, ये है आपका पेन और ये सभी पेंसिल पेन के अंदर है। आई होप दिख रहा होगा। चलिए, तो यहाँ पे कुछ लैपी कॉपी में सभी पेन, ऑल पेन्स आर लैपी, ये सभी पेन को मैंने लैपी के अंदर बिठा दिया। फिर ये बोलते हैं ऑल पेंसिल्स आर पेन, तो उन पेंसिल को पेन के अंदर बिठा दिया, ठीक है, सब अच्छा हो गया। पहला कंक्लूजन, कुछ कॉपी लैपी है, कॉपी का कुछ हिस्सा लैपी में है, हाँ जी दिख रहा है ना, हंड्रेड परसेंट श्योर हो, हाँ है, सही। दूसरा, सभी पेंसिल लैपी है, क्या ये सभी पेंसिल इस लैपी के अंदर है? हाँ, ये एक घर है, ये कमरा है, कमरे के अंदर कमरा है, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो ये सभी पेंसिल इस लैपी में है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, राइट कीजिए। कुछ लैपी पेंसिल नहीं है, इसे देखते ही कैंसिल कर सकते हैं। क्यों करा कैंसिल? क्योंकि हम बोलेंगे जब सभी जब सभी स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है ना, तो नेगेटिव कंक्लूजन कभी भी सही नहीं होता डेफिनेट केस में, तो ये हो जाएगा गलत। सभी लैपी पेंसिल हैं, ये सभी लैपी इस पेंसिल के अंदर बैठी है क्या? नहीं, हमें नहीं पता, तो ये क्या हो जाएगा, और ऐसा होगा भी नहीं, ठीक है। ये सभी लैपी पेंसिल है क्या? तो ये सभी लैपी, लैपी का ये पार्ट पेंसिल से क्या रिश्ता रखता है हमें खुद नहीं पता, तो इसलिए हम बोलेंगे we are not sure. Answer क्या होगा? Only first and second follow. Next एक और चीज देख लेते हैं कि आइदर भी बन रहा है क्या, लेट अस सी। यहाँ पे इन्होंने बोला कुछ लैपी आर नॉट पेंसिल, कुछ लैपी पेंसिल में नहीं होंगे और ऑल लैपी आर पेंसिल, ठीक है, हाँ, पर यहाँ पे और कोई आइदर और का ऑप्शन नहीं दे रखा है। तो यहाँ पे हमने देखा लैपी यहाँ है, लैपी यहाँ है, पेंसिल यहाँ है, पेंसिल यहाँ है, ठीक है, दोनों अपने अपने में गलत है, ठीक है, दोनों के एलिमेंट्स सेम है, ठीक है। यहाँ पे क्या मिल रहा है हमें सम, और यहाँ पे मिल रहा है हमें ऑल, ऑल और सम भी मिल रहा है, ठीक है। बट लेकिन यहाँ पे हमें पेंसिल और लैपी का ऑलरेडी रिश्ता पता है, यहाँ पे पेंसिल और लैपी का एक रिश्ता हमें पता है कि ये सभी पेंसिल लैपी के अंदर है, ठीक है। पहला वाला क्या कह रहे हैं, some lappy are not pencil, कुछ लैपी पेंसिल में नहीं होंगे। दूसरा वाला कह रहे हैं सभी लैपी पेंसिल होंगे।
अगर यहाँ पे ऑल पेंसिल आर लेपी होता तो तो हम इसे राइट कर देते, आइदर और नहीं बनता। लेकिन जब यहाँ पे इन्होंने कहा है ऑल लेपी आर पेंसिल, तो ये तो हो सकता है, इसलिए हम इसे क्या कर देंगे, एंड इसके साथ अगर एक ऐसा होता ना कुछ एंड आइदर थर्ड और फोर्थ, कुछ ऐसा होता तो हम इसको टिक कर देते, एंड लगा के वो आइदर थर्ड और फोर्थ कर देते। अब यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा, मैं थोड़ा डिफरेंट करूंगी इसे, इसमें हम नन ऑफ दीज कर देंगे, ठीक है, इसमें हम नन ऑफ दीज कर देंगे। हाँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें आइदर वाला ऑप्शन नहीं मिला। चलिए आगे चलते हैं। तो ये अच्छा लेवल का क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आकाश जी क्या पूछ रहे हैं आप, क्वेश्चन पूछिए। मैम रिवर्स सिलॉक्स में अभी भी परेशानी आ रही है मोहम्मद आसिफ को, आ, तो करवाएंगे वो हम, डोंट वरी, यहाँ पे ही कराएंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। Some apples are banana, apple का कुछ हिस्सा बनाना में आ जाएगा। सभी बनाना ड्रॉप है, ये सभी बनाना ड्रॉप में आ जाएंगे। सम ड्रॉप्स आर एलिफेंट, कुछ ड्रॉप एलिफेंट में आ जाएंगे, ठीक है। पहला कंक्लूजन, कुछ एलिफेंट एप्पल है। देखिए एलिफेंट का कुछ हिस्सा एप्पल में, एप्पल इधर बैठा है, एलिफेंट इधर बैठा है, दोनों के बारे में हमें कोई जानकारी ही नहीं है, तो इसके बारे में हम कोई डेफिनेट कंक्लूजन नहीं देंगे, ठीक है, गलत हो जाएगा। कुछ ड्रॉप एलिफेंट नहीं है, पहले तो इतना देखिए, पॉसिबिलिटी को छुपा लीजिए। कुछ ड्रॉप एलिफेंट नहीं है, ड्रॉप का कुछ हिस्सा, ये जो ड्रॉप है इसका कुछ हिस्सा इस एलिफेंट में नहीं है। अब यहाँ पे फिर से वही बात जो अभी बताई थी मैंने, भाई सभी सभी स्टेटमेंट आपके पॉजिटिव है तो आपके डेफिनेट केस में तो कभी भी कंक्लूजन सही नहीं होगा, रॉन्ग हो जाएगा, मतलब नेगेटिव कंक्लूजन कभी भी सही नहीं होगा डेफिनेट केस में। लेकिन लेकिन अगर उसके आगे पॉसिबिलिटी लग जाती है तो बातें चेंज हो जाती है, जो हम आपको बता चुके हैं कॉन्सेप्ट की क्लास में। अब देखो क्या होगा, ये बोल रहे हैं कुछ ड्रॉप एलिफेंट में नहीं है, हम बोलेंगे ड्रॉप का कुछ हिस्सा एलिफेंट में है ये तो पता है, पर कुछ हिस्सा ऐसा भी है जो एलिफेंट में नहीं है, इसकी हमें जानकारी नहीं है। इसलिए जब जानकारी हमें खुद नहीं है और उस चीज के साथ इन्होंने क्या लगा दी, पॉसिबिलिटी लगा दी, तो वो सही हो जाती है। मतलब हो सकता है कि ड्रॉप का जो ये वाला पार्ट है जिसके बारे में हमें कुछ नहीं पता है एलिफेंट से क्या रिश्ता रखता है, हो सकता है उसका कुछ हिस्सा एलिफेंट में ना जाए, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कुछ एप्पल ड्रॉप है, एप्पल का कुछ हिस्सा इस ड्रॉप में है, हाँ इस ड्रॉप वाले गोले में है, तो ये है तो, तो ये भी सही हो जाएगा। आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा सेकेंड एंड थर्ड फॉलो, मतलब ऑप्शन थ्री। क्या आप सभी का भी यही है? चलिए फिर नेक्स्ट। ओके, ये सभी क्वेश्चंस के बाद आपको जो बेसिक, ये जो है ना क्वेश्चंस, इसमें मैंने सारे बेसिक वाले क्वेश्चंस लिए हैं। इससे आपका आइदर और कॉन्सेप्ट, आपका पॉसिबिलिटी का कॉन्सेप्ट और आपका जो बेसिक वाला कॉन्सेप्ट, जो बेसिक के जो क्वेश्चंस होते हैं, जो चार पिलर्स वाले, वो सभी आपके क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद हम कल आ, आ, हमारे न्यू पैटर्न पे बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। और यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, syllogism सबसे टफ चैप्टर माना जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा लॉजिक्स लगते हैं, मतलब हमें बहुत तरीकों से सोचनी पड़ती है हर चीज़ को, सोचना पड़ता है हर चीज़ को। इसलिए यहाँ पे आपको अगर थोड़ी सी आपको माइंड में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, अगर कुछ सोचने में, अगर समझने में, मतलब आप सही चीज़ से प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये सब होना चाहिए, मतलब आपकी स्टार्टिंग हो गई है प्रो लेवल बनने की। तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपको पता चलेगा कि कहाँ कहाँ डिफ़िकल्टी आएगी, और फिर उस डिफ़िकल्टी को जब आप सॉल्व करेंगे तब पता चलेगा अच्छा इस टाइप के क्वेश्चंस को ऐसे किया जाता है। चलिए देखते हैं। सम इवन और ऑड, कुछ इवन ऑड में आ गए। ऑल ऑड्स आर कप्स, ये सभी ऑड कप में आ गए। No cup is a cap, no देखते ही दोनों अलग अलग बना दीजिए, कोई भी कप कैप में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, सभी आ, कुछ ऑड कैप हो एक संभावना है, संभावना को भूल जाइए एक बार, ठीक है, मतलब पॉसिबिलिटी को भूल जाइए एक बार, और कुछ ऑड कैप में है, ये बताइए, ऑड ये है, कैप ये है, दोनों ही अलग अलग बैठे हैं, पर इनके बीच का रिश्ता पता है क्या रिश्ता है इनके बीच में? इनके बीच में ये रिश्ता है कि कोई भी ऑड कभी भी कैप में जाएगा ही नहीं, और कोई भी नहीं जाएगा तो कुछ भी कभी भी नहीं जाएगा। ये क्या कह रहे हैं, कुछ ऑड कैप हो जाए ऐसी एक पॉसिबिलिटी है, हम बोलेंगे ये कभी यहाँ जा ही नहीं सकता, तो काई की पॉसिबिलिटी जी, ये तो गलत हो गया। समझ में आई बात? आगे चलिए। सभी कप इवन हो जाए एक पॉसिबिलिटी है, ये सभी कप इस इवन के अंदर आके बैठ जाए, पॉसिबल है क्या? इसे लेके आइए, कोई रोक रहा है क्या? लेके आए, लेके आए, बिठा दिया, कोई नहीं रोका, तो क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? ओए ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलो, ठीक। हाँ चलिए फिर नेक्स्ट करते हैं।
Hi Avantika, Avantika is saying ma'am आपने मेरा नाम नहीं लिया, मैंने कल भी देखा था शायद, आह, तो ले लिया अवंतिका। कल करवाएंगे ना, ना only a few, only can be, can never be, सभी क्वेश्चंस कल कराएंगे। चलिए फिर किया जाए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। चलिए फिर किया जाए, किया जाए। और लगातार आपके साइड से, जैसे कि गगन भी कह रहे हैं बार बार शेयर करने को, लाइक करने को, और आसिफ भी कह रहे हैं, और बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं, तो भाई लाइक और शेयर तो आपको करते ही रहना है, ठीक है, because मेरा मोटिवेशन आप ही लोग हैं, ठीक है। चलिए, no dust is bread, dust को अलग बिठाइए, नो देखते ही दोनों को अलग अलग बिठा दिया, कोई भी डस्ट ब्रेड में नहीं होगा। ऑल ब्रेड आर थ्रेड, तो ये सभी ब्रेड थ्रेड के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। Some dust are sand, dust का कुछ पार्ट सैंड में आ जाएगा। पहला कंक्लूजन, कोई भी सैंड थ्रेड नहीं है, सैंड का कोई भी हिस्सा, अरे सैंड इधर बैठा है, थ्रेड इधर बैठा है, भाई इस सैंड का कोई भी हिस्सा, मतलब ये पूरा सैंड थ्रेड में है या नहीं है हमें नहीं पता, जब नहीं पता तो इसे काटिए। ऑल डस्ट, सभी डस्ट ब्रेड में आ जाए, संभावना है ये सभी डस्ट इस ब्रेड के अंदर जा सकते हैं क्या? अरे नो की एंट्री है, ये जाएगा जाएगा, इसे आने ही नहीं देगा ये, तो कैसे चला जाएगा? कभी ऐसा हो सकता है, कभी नहीं होगा, गलत। कुछ थ्रेड सैंड है, क्या कुछ थ्रेड का हिस्सा इस सैंड के अंदर है क्या? थ्रेड इधर बैठा है, सैंड इधर बैठा है, दोनों में कोई रिश्ता ही नहीं पता हमें, दोनों अलग अलग। मैंने कल बताया था ना, एक जगह अवंतिका बैठी है, मुंबई बैठी है, कृतिका बैठी है, दिल्ली बैठी है, हमें क्या पता, दोनों अलग जगह बैठी है, इनका क्या रिश्ता हमें क्या पता। तो जब दोनों अलग अलग होते हैं तो उनके ऊपर टिप्पणी नहीं की जाती, डेफिनेट मतलब कि निश्चित रूप से नहीं कहा जाता, पर हाँ एक संभावना के साथ बात बोली जा सकती है, तो ये हो जाएगा गलत। सम डस्ट आर ब्रेड, तो कुछ डस्ट ब्रेड के अंदर दिख रहे हैं क्या? नहीं, ये भी गलत हो गया, ठीक है। हम्म। मैंने ये वाला पढ़ा था I think, some dust are bread, तो ये रॉन्ग हो गया। और फिर था some thread are sand, thread का कुछ हिस्सा सैंड में है, ये भी गलत हो गया, दोनों अलग अलग बैठे हैं। ओके, तो सभी गलत है, तो क्या हो जाएगा आपका? नन ऑफ दीज। एक बार और एक चीज देख लेंगे, कोई आइदर और तो नहीं बन रहा। फर्स्ट और थर्ड में ये लोग बता रहे हैं, लेट अस सी, यहाँ पे पहला और तीसरा दोनों, तीन दोनों ही आ, पहली बात है गलत है अपने अपने में, ये वाला और ये वाला। थ्रेड यहाँ भी है, थ्रेड यहाँ भी है। <coughs> सॉरी, सैंड यहां भी है, सैंड यहां भी है। अब देखिए दोनों के दोनों ही निष्कर्ष अपने अपने में गलत हैं, दोनों के ही एलिमेंट्स वेरिएबल्स सेम हैं। सैंड सैंड थ्रेट थ्रेट। तीसरा कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होनी चाहिए, तो नो और सम, सम प्लस नो की एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होती है। तो यहाँ पे तीनों ही, तीनों ही स्टेप्स फॉलो हो रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा, आइदर फर्स्ट और थर्ड हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड। आई बात समझ में? तो यहाँ पे हमारा आंसर आएगा ओनली आइदर फर्स्ट और थर्ड फॉलो। नेक्स्ट फोर्थ, तो यहाँ पे आपने जल्दबाजी में थोड़ा सा आपने सभी गलत बता दिए, नन ऑफ दीज कर दिया था, पर नन ऑफ दीज करने से पहले आपको ये भी देखना होगा कि आइदर और तो नहीं बन रहा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे जाते हैं। एक सेकेंड, हम यहाँ पे थे, अच्छा ये तो हो चुका है, डू इट। ये है आपका कंक्लूजन यहाँ तक, और आंसर कहाँ है? हाय अंबिका। निशा पूछ रही है मैम प्लेलिस्ट, अ, इन क्लासेस की, इन क्लासेस की आपको प्लेलिस्ट अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। तो प्लेलिस्ट में आपको सारे जो चैप्टर्स हमारे हुए हैं या जितने टॉपिक्स हुए हैं इस, अ, इस, अ, चैप्टर के, वो सब आपको मिल जाएंगे। चलिए फिर करते हैं इस क्वेश्चन को। सभी पाइन कौन है, कौन है सॉरी, सभी पाइन कोन में आ गए, कोई भी कोन ग्रेप नहीं है तो दोनों को अलग-अलग बिठा देंगे, कोई भी कोन कभी भी ग्रेप में नहीं आएगा। कुछ ग्रेप कैश्यू है, ग्रेप्स का कुछ हिस्सा कैश्यू में है, ठीक है। सम कर्ड आर कोन, अब कोन का ये है सर्कल, तो कर्ड का कुछ पार्ट कोन में आ जाएगा। ठीक, पहला कंक्लूजन, सभी कर्ड ग्रेप्स हो जाए एक संभावना है। ये सभी कर्ड इस ग्रेप के अंदर चले जाए, ऐसी कोई संभावना है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, देखिएगा हर एक क्वेश्चन में हर एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा, इसलिए इसे प्रैक्टिस सेशन बनाया गया है। प्रैक्टिस के बिना जब तक आप उन कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई नहीं करेंगे आपका कोई फायदा नहीं है, कॉन्सेप्ट पढ़ते रहिए। यहाँ पे सारे एप्लीकेशन हो रही है पॉसिबिलिटी के, आइदर और के और बेसिक वाले कॉन्सेप्ट्स की। तो चलिए देखते हैं। ये बोल रहे हैं सभी कर्ड ग्रेप्स में आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। हम बोलेंगे भाई कोई भी कोन ग्रेप में नहीं जाएगा। जब कोई भी कोन ग्रेप में नहीं जाएगा तो कोन का कोई भी हिस्सा ले लीजिए, कोई सा भी उठा के कभी भी यहाँ पे नहीं जाएगा, जा ही नहीं सकता। तो एक बात बताइए, कोन का ये वाला हिस्सा जो कर्ड के साथ कॉमन है, क्या ये कभी ग्रेप में जाएगा? कभी नहीं जाएगा। इन्होंने क्या बोला, सभी कर्ड ग्रेप्स ग्रेप्स में चले जाए, एक संभावना है। हम बोलेंगे चलो लेके जाके देखते हैं, इसे इसे लेके गए इसके घर, इसने मना कर दिया भाई इस पार्ट को तो मैं आने ही नहीं दूंगा, क्रॉस का रिलेशन बना रखा है, ठीक है। तो जब ये पार्ट नहीं जा पाएगा कर्ड का तो ये सब कैसे जाएगा, गलत हो गया। सभी कर्ड कैश्यू हो जाए एक पॉसिबिलिटी है, ये सभी कर्ड इस कैश्यू में आ जाए, ये पॉसिबल है क्या? कुछ नहीं करना है, ये मत सोचिए कि आपको मैं बोलूंगी कि कॉन्सेप्ट याद कीजिए, मैंने जो कल पढ़ाया था परसों पढ़ाया था, वैसे मैंने वो वाला कॉन्सेप्ट तो आपको पढ़ाया भी नहीं जिससे कि आपको कंफ्यूजन ही ना हो। हमेशा याद रखिए जितना ईजी कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में रखेंगे उतनी ही चीज़ें क्लियर रहेंगी। यहाँ पे कुछ चीज़ देखने याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना देखिए आपका वेन डायग्राम और थोड़ा सा माइंड चला लीजिए। ये बोल रहा है सभी कर्ड कैश्यू में आ जाए ऐसी संभावना है। ये कर्ड को उठा लो, उठा लिया। अब जब इसे लेके गए ग्रेप्स के तो इसका नो का रिलेशन था इस पार्ट से, तो ये तो नहीं जाएगा ग्रेप्स में, ठीक है, इस पूरे गोले में कभी कहीं नहीं जाएगा। अब आप बोलोगे मैम जब यहाँ पे नहीं जाएगा तो कैश्यू के इस हिस्से में भी नहीं आएगा। मैं बोली मान लो चलो यहाँ पे भी नहीं जाएगा। इन्होंने क्या बोला कि ये सभी कर्ड इस कैश्यू में जा सकता है, और कोई तरीका है जिससे ये कैश्यू में पहुंच जाए पूरा कर्ड उठ के? हम बोलेंगे हाँ, कर्ड का कैश्यू के इस हिस्से से क्या रिश्ता है हमें खुद नहीं पता, और जब हमें खुद नहीं पता तो भाई सारी पॉसिबिलिटी लीजिए ना, संभावना लीजिए। ये सभी कर्ड को उठा के इस कैश्यू में रख दीजिए, यहाँ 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 यहाँ, कोई भी नहीं रोक रहा, इसलिए ये बिल्कुल सही हो जाएगा। समझ में आई बात, क्लियर हुई ये बात? आगे चलिए, कुछ कर्ड ग्रेप्स नहीं है। हाँ अभी अभी देखा था ना, कर्ड का ये हिस्सा कभी भी ग्रेप्स में नहीं जाएगा, क्योंकि कोन कभी भी नहीं जाएगा, तो कोन का ये हिस्सा भी नहीं जाएगा, और ये हिस्सा तो कर्ड का भी है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, सही कर दीजिए। और यहाँ पे सात सौ पे पहुंचते पहुंचते आप लोग वापस से मुड़ के आ जाते हैं, ये क्या कर रहे हैं? आठ सौ प्लस तो करिए। हम्म चलिए, नो पाइन इज ग्रेप्स, कोई भी पाइन ग्रेप्स में नहीं है। हाँ, जब इस पूरे घर की एंट्री इस ग्रेप से बंद है तो इस कमरे में जो ये व्यक्ति बैठा है ये कैसे जाएगा इसके घर? कभी नहीं जाएगा, पक्की बात है, सही बात है। मतलब only second, third and fourth follow. Next, लो एक सेकेंड, एक सेकेंड, व्हाट इज दिस? 726, मतलब मैंने लास्ट वाला कंक्लूजन किया और जब मैंने टर्न किया आई सॉ कि यहाँ पे आप लोगों ने कर दिया, मतलब बस आपको बोलने की देरी होती है। <laughs> Thank you everyone for sharing the session. और uh, मैं जब बोलती हूँ आप लोग कर देते हैं, वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। थैंक यू एवरीवन। चलिएगा मैम, सेकंड कंक्लूजन रॉन्ग होगा, एक मिनट देख लेते हैं। All curd being cashew is a possibility, सभी कर्ड कैश्यू में हो जाए। निशा एक बार आप फिर से इस सेशन को देखोगे, रिकॉर्ड हो जाएगा। मैंने अभी से सिखा समझाया था बहुत अच्छी तरीके से, वो चीज़ आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। आप एक बार रिकॉर्डेड सेशन जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। तो यहाँ पे आंखों में हार्ट्स दिख रहे हैं मुझे, आदित्य के भी, और स्मिथ भी काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं, 700 प्लस हो गए हैं, तो हाँ एंजॉय करना तो बनता है, ठीक है। और 1000 प्लस के हम सपने भी देख रहे हैं कि सपने नहीं, ये सच, सच होगा एक दिन और बहुत जल्दी आएगा वो दिन, है ना। चलिए, सभी माउस कीज हैं, तो ये सभी माउस यहाँ पे करते हैं इस बार, ये सभी माउस कीज के अंदर आ गए, कोई भी की टेल नहीं है। अरे जो नो दिखे ना, दोनों इनको बनाइए अलग अलग, कोई भी की टेल में नहीं होंगे। तीसरा कंक्लूजन, तीसरा स्टेटमेंट, सभी टेल कैट हैं, ये सभी टेल कैट के अंदर आ गए। पहला कंक्लूजन, कुछ कैट कीज नहीं है। ये देखिए डेफिनेट केस की बात हो रही है, पॉसिबिलिटी नहीं बोला। सभी कुछ कैट्स की नहीं है, कैट का कुछ हिस्सा। अच्छा एक बात बताइए, टेल का इस पूरे कीज से नो का रिश्ता है, यहां से इसकी एंट्री बंद है, ठीक है भाई। कैट का ये जो हिस्सा है, ये जो टेल में आ रहा है ये वाला हिस्सा, ये कभी भी कीज में नहीं जाएगा, 100% श्योरिटी। जी हाँ, तो ये यही तो बोल रहे हैं, कुछ कैट कीज नहीं है। हाँ, कैट का ये हिस्सा कीज में कभी जाएगा ही नहीं, 100% श्योरिटी, इसलिए सही। सभी कीज माउस है, ये सभी कीज माउस के अंदर बैठे हैं क्या? नहीं, हमें नहीं पता, तो इसे भी कट करिए। कुछ कीज माउस नहीं है, कीज का कुछ हिस्सा माउस में नहीं है, अरे सभी माउस कीज में बैठे हैं और की का ये वाला हिस्सा माउस में है कि नहीं है हमें खुद नहीं पता, तो डेफिनेट केस में कैसे हम ये कर सकते हैं क्या हम? बिल्कुल नहीं, हम इसे भी गलत कर देंगे क्योंकि हम बोलेंगे भाई हमें ना जानकारी नहीं है, और जब हम श्योर नहीं होते तो हम राइट भी नहीं करते। कुछ कीज कैट्स नहीं है, कीज का कुछ हिस्सा कैट में नहीं है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसमें मैं ब-, बता सकती हूँ कि 50% स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को रॉन्ग ही करते हैं, ठीक है। और वो जो बचे हुए 50% है वो हमारे स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे आई थिंक सभी ने सही करा होगा, यहाँ पे सबने 3 दे रखा है। लेट अस सी क्या होगा इसका आंसर, लेट अस सी। यहाँ पे इन्होंने बोला कुछ कीज, आ, कैट्स में नहीं होंगे, कोई भी की मतलब कि सभी की या फिर की का कोई भी हिस्सा कभी भी इस टेल में तो नहीं जाएगा, इस टेल में, इस पार्ट में कभी नहीं दिखेगा, हो ही नहीं सकता जी। लेकिन इस पूरे कैट के गोले में कहीं नहीं होगा, इसकी हमें गारंटी नहीं है। और जब हमें गारंटी नहीं होती, 100% श्योरिटी नहीं होती, तो वो कंक्लूजन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है डेफिनेट केस में। Got it? Okay, अब देखते हैं, अब आएगा मजा। पहला तो सही हो गया, अब एक और हम थोड़ा सा दिमाग लगा ले कि भाई इसमें आइदर और तो नहीं बन रहा। अब वो दिमाग लगाने से पहले हम एक नज़र अपनी, एक बार निगाह मारेंगे इस ऑप्शंस पे, जिससे कि हमें हिंट मिल जाए भाई कौन सा बन रहा है, देख तो ले। तो यहाँ पे आइदर और एक तो सेकंड थर्ड में बता रखा है और नीचे वाले में भी सेकंड थर्ड में ही बता रखा है। तो देख लेते हैं सेकंड और थर्ड में आइदर और बन रहा है क्या। यहाँ पे कीज है, यहाँ पे कीज है, यहाँ पे माउस, यहाँ पे माउस, अरे दोनों अपने अपने में गलत है, दोनों के तत्व भी सेम है। तीसरी चीज क्या चाहिए हमें, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर चाहिए। तो यहाँ पे की, यहाँ पे ऑल है और यहाँ पे सम नॉट है। तो ऑल प्लस सम नॉट की कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन गई, मिल गई हमें, और उसी टाइम ये क्या हो गया, आइदर और हो गया। अब एक बात हमेशा कंफर्म याद रखना, कंफर्म कर लेना, इसके जो वेरिएबल्स है ना उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए, की पहले माउस बाद में, की पहले माउस बाद में, हमेशा, क्योंकि ये कौन सा वाला है, ऑल प्लस सम नॉट वाला पेयर है। तो यहाँ पे हो जाएगा only first and either second और third follow. Next, next question ये रहा, जल्दी करेंगे। समीक्षा का भी राइट है, विशाल, सुमित, अवंतिका, वेरी गुड, सभी ने बता दिया ऑर्डर सेम होना चाहिए। Very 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 good guys. Hmm, hi Madhu, कैसे भूल सकते हैं आपको, कैसे भूलेंगे।
चलिए, सभी पाइन कौन है? एक तो क्वेश्चंस का लेवल देखिए आप, बेसिक का नाम देख देख के भी मैं आपको ये बता रही हूँ। यहाँ पे मेरा जो मेन मकसद है ना, यहाँ पे इन क्वेश्चंस को एक एक छांट के रखा है। इन क्वेश्चंस को देने का यही मतलब है कि अभी हमने जो बेसिक वाले क्वेश्चंस जो करे थे हमने, मतलब कि बेसिक वाला कॉन्सेप्ट जो किया था, उसके बाद हमने आइदर और का कॉन्सेप्ट सीखा और फिर हमने पॉसिबिलिटी का कॉन्सेप्ट सीखा। उन सभी का एप्लीकेशन मैं इन क्वेश्चंस में दिखा रही हूँ आपको। इसमें मैंने ओनली अ फ्यू वाले क्वेश्चंस नहीं रखे क्योंकि उसके लिए मैं उसका कल कॉन्सेप्ट भी स्टार्ट कराऊंगी और उस पर बहुत सारी हम प्रैक्टिस भी करेंगे, ठीक है। आज के बाद आपको इसके syllogism के जो बेसिक होता है ना, जो डेफिनेट केसेस होते हैं, उसमें कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो डेफिनेट हो, आइदर और हो या फिर पॉसिबिलिटी के हो। आइदर और और पॉसिबिलिटी के केसेस आपको न्यू पैटर्न केसेस में भी मैं कराऊंगी, इसलिए बोल रही हूँ यहाँ पे हम बस बिगिनर, बिगिनर नहीं, बिगिनर से हमें प्रो तक जाना है। बिगिनिंग तो हो चुकी है, कल से हम प्रो लेवल के क्वेश्चंस भी करने वाले हैं और ये क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे हैं। इधर देखिएगा, सभी पाइन कोन में है, ये शायद हो चुका है आई थिंक, क्यों भाई? हाँ चलो, पर राइट आंसर किया कि नहीं? फोर्थ वन फोर, इसमें गलती नहीं होनी चाहिए, अभी सिखाया था इसे हमने, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, चलो। <clears throat> ये भी आई थिंक हमने कर लिया ना, चलो आगे चले। ओके डू इट, जल्दी करेंगे, दोनों ही कंक्लूजन में पॉसिबिलिटी लगा रखी है, जल्दी से करेंगे। आइए इधर, नो एयर इज ऑयल, कोई भी एयर ऑयल में नहीं है, सभी ऑयल स्मोक है, ये सभी ऑयल स्मोक में आ गए। सब गल्फ आर स्मोक, कुछ गल्फ स्मोक में आ गए। लो पहला कंक्लूजन, सभी गल्फ एयर हो जाए एक संभावना है। ये सभी गल्फ को पकड़ो और इस एयर में लेके जाके देखो, कोई रोक रहा है क्या? इसे, इसे उठाया मैंने, यहाँ रखा, किसी ने रोका, किसी ने नहीं रोका, क्योंकि इसमें ना ही कोई डायरेक्ट ना ही कोई इनडायरेक्ट रिश्ता है, तो ये तो भाई गलत हो गया। अगर इसे हम इसमें देखें, डेफिनेट केस में देखें, तो ये गलत हो गया, ऑल गल्फ आर एयर। अब देखो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने आगे बोल दिया पॉसिबिलिटी इज अ पॉसिबिलिटी। अब एक बात बताइए, ये सभी गल्फ एयर में लाके बिठा दूं, कोई नहीं रोक रहा ना, तो ये बात हो जाएगी यहाँ पे सही, ठीक है।
हम्म, समझ में आई? जब दो रिश्ता नहीं पता होता है दो लोगों के बीच, तो उनके बीच में जो भी, मतलब जो भी संभावना दी गई हो वो सभी सही होगी। आगे देखिएगा, सभी स्मोक गल्फ में आ जाए एक संभावना है। ये सभी स्मोक उठा के इस गल्फ में रखिए, कोई रोक रहा है? इसे लेके जाइए, इस पूरे को उठा के इस गल्फ में रखिए, कोई रोक रहा है? कोई नहीं रोकने वाला, हो जाएगा, सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों ही सही है, ठीक है, दोनों ही सही है, मतलब ऑप्शन वन। समझ में आई बात? नेक्स्ट चलिए, ये क्या आया है हमारे पास? सॉक्स, टाई, टंग, नेल। चलो ठीक है, करिए। ओके चलिए करते हैं। कुछ सॉक्स टाई हैं, सॉक्स का कुछ हिस्सा टाई में आ गया, सॉरी, नो टाई इज टंग, तो नो देखते ही दोनों को अलग अलग बिठा दीजिए। टाई का कोई भी हिस्सा टंग में नहीं होगा। सभी नेल टंग है तो ये सभी नेल आ जाएंगे टंग के अंदर। पहला कंक्लूजन, कुछ नेल टाई है, नेल का कुछ हिस्सा इस टाई के अंदर दिख रहा है क्या? नहीं, दोनों अलग अलग बैठे हैं। अच्छा एक बात बताओ, हो सकता है? कभी नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें नो का रिलेशन है, हो भी नहीं सकता। यहाँ पे इन्होंने बोला है डेफिनेट केस में कुछ नेल टाई हैं, तो हम बोलेंगे नहीं, कभी होगा ही नहीं, ये तो गलत है। कुछ सॉक्स टंग है, सॉक्स का कुछ हिस्सा टंग में दिख रहा है क्या? कुछ ओवरलैपिंग करता हुआ नहीं ना, दोनों अलग अलग बैठे हैं, गलत हो जाएगा। कुछ नेल सॉक्स हैं, नेल का कुछ हिस्सा इस सॉक्स में है क्या? फिर ये गलत हो गया, ठीक है, फिर ये गलत हो गया। अब देखिए यहाँ पे कोई आइदर और का तो नहीं बन रहा, यहाँ पे नेल है, टाई है, नेल टाई नहीं दिख रहा, सॉक्स टंग, सॉक्स टंग भी नहीं दिख रहा, आइदर और भी नहीं बन रहा, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका नन फॉलोज। और अगर हम नीचे पहले देख लेते तो आइदर और हमें चेक करने की भी जरूरत नहीं थी। अब आप बोलेंगे हाँ मैम आइदर और दिया हुआ नहीं है इसलिए चेक करने की जरूरत नहीं थी, तो नहीं नहीं, मैं वो नहीं बोल रही, मैं बोल रही हूँ अगर यहाँ पे नन ऑफ दीज भी दिया होता फिर भी हमें चेक जरूर करना पड़ जाता कि आइदर और तो नहीं बन रहा, क्योंकि अगर आइदर और बन रहा होता और यहाँ पे नन ऑफ दीज होता तो आप नन फॉलोज नहीं बल्कि आइदर और, मतलब कि नन ऑफ दीज को राइट करते हैं। नन ऑफ दीज और नन फॉलोज में क्या डिफरेंस होता है, तो एक बात याद रखिएगा, नन फॉलोज मतलब इनमें से कोई भी फॉलो नहीं कर रहा है, बट नन ऑफ दीज मतलब इन ऑप्शन में ही आंसर नहीं गिवन है पर आंसर तो फॉलो एक आ रहा है, आंसर तो फॉलो हो रहा है। समझ में आई बात? पहली चीज आज हम कवर क्या-क्या करने वाले हैं, तो आज हम कवर करने वाले हैं syllogism के मोस्ट इंपॉर्टेंट केसेस, जिनका नाम है, सबसे पहले यहाँ पे आप नजर डालेंगे ओनली अ फ्यू, उसके बाद ओनली, फिर can be and then can never be. आज का सेशन मैं पूरा डेडिकेट करती हूँ इन चार कॉन्सेप्ट्स पे। ओके, ये कॉन्सेप्ट को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि आईबीपीएस के सभी एग्जाम्स अगर आप प्रीवियस ईयर के आ, देखेंगे, या फिर एसबीआई का कोई भी एग्जाम देख लीजिए, या फिर आप जो अदर एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो आरबीआई ग्रेड बी हो, आरबीआई असिस्टेंट हो, ठीक है, ये और स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स हो, ये सभी एग्जाम्स में आपको जो स्टेटमेंट्स मिलती है syllogism में वो only a few, only, can be, can never be पे बहुत मिल रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना इसमें, इस पे तो भाई स्टार बना लीजिएगा, क्योंकि ये तो एक ऐसा स्टेटमेंट है जो आईबीपीएस का मोस्ट फेवरेट है। लास्ट ईयर मैं मतलब एक शिफ्ट तो ऐसी रही आईबीपीएस क्लर्क की कि उसमें पांच syllogism में से पांचों के पांचों syllogism में स्टेटमेंट में ओनली अ फ्यू लिखा था। यहां तक कि ibps po का जो मेंस हुआ इस साल, जो 24 आई थिंक जनवरी को हुआ था, उस एग्जाम में भी जो कोडेड syllogism आया उसमें भी उन्होंने कोडेड syllogism में भी ओनली अ फ्यू का स्टेटमेंट दे रखा था, ए स्टार बी करके, only a few A R B ऐसे करके, ठीक है। तो सोच लीजिए कितना इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। अब इसका इंपॉर्टेंस तो मैम ने बता दिया, अब देखते हैं कि इसे हम करेंगे कैसे। तो आइए, only a few, only a few का मतलब होगा आपका केवल कुछ। जब इसने केवल कुछ बोल दिया, इसका मतलब ये होता है कुछ ही है, केवल कुछ है, मतलब कुछ ऐसा है जो नहीं भी होगा। देखिए कैसे, जैसे ही आपको एक स्टेटमेंट मिलता है, बहुत धीरे धीरे से आराम से ये कॉन्सेप्ट बताएंगे हम आपको। जैसे ही आपको एक स्टेटमेंट मिलता है only a few A R B, या फिर केवल कुछ ए बी है, हिंदी में इसका ये होगा, ये आपका कथन है। अब इसके नीचे मैं कुछ कंक्लूजन्स लिखूंगी, पर पहले हमें ये देखना है कि भाई इनका मतलब क्या होता है, इसका वेन कैसे बनेगा। वेन बनाने से पहले एक और चीज आपको बता दी जाए, भाई अगर आपको आपके स्टेटमेंट में फ्यू मिल जाए, अ फ्यू मिल जाए या फिर दा फ्यू मिल जाए, इन सभी का मतलब इंग्लिश में तो डिफरेंट हो जाता है, लेकिन रीजनिंग में, स्टेटमेंट में इन सभी का मतलब होता है कुछ, मतलब कि सम। सभी सम को डिनोट कर रहे हैं। ओके, चलिए आगे आइए।
अब यहाँ पे ओनली अ फ्यू में अ फ्यू जो है क्या डिनोट कर रहा है, सम डिनोट कर रहा है, मतलब कुछ डिनोट कर रहा है, ठीक है। और ओनली केवल को, मतलब केवल कुछ ए बी है। अब ओनली को कर दीजिए इग्नोर कुछ टाइम के लिए, इस ओनली को मैंने कुछ टाइम के लिए कर दिया इग्नोर। क्या लिखा है, a few A R B, कुछ ए बी है, बना लीजिए वैसा ही डायग्राम। ए का कुछ हिस्सा दिख रहा है, ये विजिबल है, या व्हाइट वाला यूज करें, वेट, हम्म, ये बोल रहे हैं ए का कुछ हिस्सा बी में है। अब हम बोलेंगे भाई ओनली भी दिया हुआ है, इसका मतलब केवल कुछ ही ए बी में है, मतलब ए का कुछ हिस्सा कभी भी बी में नहीं जाएगा। तो ये लेंगे हम ए का कुछ हिस्सा और ये हिस्सा ए का कभी भी बी में नहीं जाएगा। मैं आपको एक और बात बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ ऐसा मत बनाइएगा इस हिस्से को ऐसा करके, ठीक है। मैंने देखा है आप लोग ऐसे बना देते हैं, पर वहाँ पे एग्जाम में हमें इतना जल्दी जल्दी चीज़ें करनी होती है, तो जितना क्लियर आपका डायग्राम आपके अकॉर्डिंग रहेगा उतना राइट आप आंसर करेंगे। अगर आप इसके साथ ऐसा कर लेते हैं ना, कुछ ए केवल कुछ, मतलब कुछ ए बी में नहीं है ऐसे कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं जल्दबाजी में आप इसे ऐसे भी सोच सकते हैं माइंड में कि ए जो ए है, ए का ये जो पूरा सर्कल है, क्योंकि ये इस सर्कल के बाउंड्री से, सरकमफरेंस से, इस सर्कल की, अ, सरकमफरेंस पे टच हो रहा है, इट मीन सभी ये शायद बी में ना हो, तो इसलिए संभल के हर चीज को आपको बनाना होगा। हमेशा diagram only a few A का ऐसे ही बनाएंगे। आगे देखिए, चलिए अब देखिए पहला कंक्लूजन, पहला निष्कर्ष। अब ये स्टेटमेंट बनाई क्यों है आईबीपीएस या एसबीआई ने? क्योंकि वो आपको अब आपके ही स्टेटमेंट में उलझाना चाहेगा। मतलब एक कंक्लूजन के लिए कुछ कंक्लूजन्स बताऊंगी जिसके लिए स्पेशली ये केसेस बनाए गए हैं। अब वो आपको बोलेगा all A R B is a possibility. Hindi में समझाएंगे, इंग्लिश में लिख देंगे, ठीक है। ये लीजिए, सभी ए बी हो जाए एक संभावना है। दूसरा कंक्लूजन भी देखिएगा, all B are A is a possibility.
और यहाँ पे हम हो गए हैं 500 पार, तो क्या बात, सभी लोग आ चुके हैं यहाँ पे। और <laughs> ठीक है, और यहाँ पे धनंजय भी है, नेहा भी है, उर्वशी भी है, सीमा भी है। हम्म हम्म wrong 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 wrong, yes yes yes, no no, let us see, देखेंगे। ये है हमारा दूसरा पॉसिबिलिटी। अब तीसरी चीज भी मैं, एक भी ऐसा कंक्लूजन नहीं है जो मैं छोड़ दूंगी यहाँ पे, इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा इन केसेस में। तीसरी चीज है some A are not B, और चौथी चीज होगी some A are not B is a possibility. बस अब आपका ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, I can assure you that. चलिए आइए, यहां पे हमने ले लेते हैं। चलिए पहला कंक्लूजन, सभी ए बी में आ जाए संभावना है। अब देखिए ये हिस्सा ए का, ये हिस्सा ए का कभी भी बी में नहीं जाएगा। बी के पूरे सर्कल से सरकमफरेंस पे टच किया है, मतलब इस पूरे बी में कभी भी नहीं जाएगा। ये बोल रहे हैं सभी ए को बी में बिठा दो, ऐसा भी हो सकता है। हम बोलेंगे जी नहीं, कभी होगा ही नहीं, क्योंकि जो ये हिस्सा है ना, इसमें क्या खा, खा रखी है, कसम खा रखी है, इस इन रिश्तेदार के घर नहीं जाएंगे जब तक सिलेक्शन नहीं होगा। ये आप हैं तो आपकी पूरी फैमिली जा सकती है, पर आप नहीं जाएंगे, तो ये वाला हो जाएगा गलत, ऐसी संभावना कभी हो ही नहीं सकती। दूसरा है all B are A is a possibility, सभी बी, सभी बी ए में आ जाए, लेके जाके देखो इस पूरे बी को उठा के मैं ए में लाई, ए में लाई, ए में लाई, कोई रोकना नहीं चाहिए। जब मैं ए को उठा के बी में लेके जा रही थी तो ये, ये आदमी रोक रहा था, नहीं मैं नहीं जाऊंगा, तो नहीं जाओगे तो कैसे ले जाओगे। लेकिन जब मैं इस बी को लेके आई तो किसी ने रोका नहीं। हाँ इसने थोड़ा मुंह बनाया, ये इसके पास नहीं जाएंगे ना, इसके पास यहाँ नहीं बैठेंगे, ये गए यहाँ बैठ गए, यहाँ बैठ गए, यहाँ बैठ गए, ऐसा हो तो सकता है ना, कोई नहीं रोक रहा, तो हाँ ये हो जाएगा बिल्कुल सही, कुछ ए बी में नहीं है। अब देखो ये है डेफिनेट केस, पॉसिबिलिटी नहीं लगाई, कुछ ए बी में नहीं है, अरे हाँ जी ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है, दिख रहा है ना, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, हाँ है कि ए का ये हिस्सा कभी भी इस पूरे बी में कभी भी नहीं जाएगा, ये हो गया बिल्कुल सही। तो इसे गलत क्यों किया, थ्री बिल्कुल सही होगा। और नीचे देखिए कुछ ए बी नहीं है, एक पॉसिबिलिटी है।
ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है, ये एक पॉसिबिलिटी है। अब एक बहुत ध्यान से देखिएगा बात, ये बात हमें पता है। मैंने बोला कि ये वाला, ये जो हिस्सा है ये कभी भी बी में जाएगा ही नहीं, इसके बारे में आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। अब जो बात आपको पता है, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी दिया था कल, मैंने आके आपको बता दिया भाई मेरा नाम तो सोना है, Sona Sharma, और अब आके कोई कंक्लूजन निकाले हो सकता है इनका नाम Sona Sharma हो, तो वो एक गलत कंक्लूजन होगा, क्योंकि जो बात हमें पता होती है वो भी श्योरिटी के साथ, उसके साथ कभी भी पॉसिबिलिटी लगा दोगे मतलब उस स्टेटमेंट पे आपने शक कर दिया और इसलिए वो गलत हो जाएगा। इसलिए सम ए आर नॉट बी कुछ ए बी में नहीं हो, ऐसी भी एक संभावना है, तो ये हो जाएगा गलत। हम बोलेंगे संभावना नहीं है जी, ये तो सत्य है, सच्चाई है। समझ में आई बात? आई होप आज के बाद कभी आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्वेश्चंस भी मैं आपको कराऊंगी। आगे चलते हैं, बहुत धीमे धीमे इस चीज़ को मैं लेके चल रही हूँ क्योंकि हम कॉन्सेप्ट्स की बात कर रहे हैं और ये क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। जब ओनली केसेस की बात आती है, अब ओनली क्या होता है, तो ओनली एक होती है बिल्कुल डिफरेंट चीज़ और इसमें हम इसे सीखेंगे भी डिफरेंट तरीके से, ठीक है। चलिए चलिए यहाँ पे अगर आपका स्टेटमेंट है ओनली ए आर बी, मतलब केवल ए बी है, ओनली ए आर बी मतलब होगा केवल ए बी है, ठीक है। अब इसे बनाएंगे कैसे, तो हमेशा याद रखिए इसका मतलब होता है सभी बी ए हैं, इसका मतलब होता है ऑल बी आर ए, ठीक है, मतलब सभी बी ए के अंदर बैठ जाएंगे। तो बनाइए व्हेन ये सभी बी इस ए के अंदर बैठ गए जाके, ठीक है, ओके। आगे क्या करना है, हम्म बैठ गए। अब आप बोलेंगे मैम अगर इसको ये ही करना था, सभी बी को ए में बिठाना था तो ये लिखते ना, ये क्यों लिखा? तो मैं बोलूंगी क्योंकि इसके पीछे एक और रीजन है, इस एक और कारण है। जब आप सभी बी को ए के अंदर बिठाते हैं तो हमेशा इस बी पे एक जिग जैग जरूर बना लीजिएगा, क्योंकि अब ये जो बी है ना ये बस ए में ही बैठेगा और ये कभी भी किसी और के साथ पॉजिटिव वे में रिलेट नहीं करेगा। आप थोड़ा एग्जाम्पल्स के साथ देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने एक और स्टेटमेंट बढ़ा ली, एक स्टेटमेंट तो ओनली ए आर बी है और एक स्टेटमेंट मैंने कर ली इसके साथ, ये पहली स्टेटमेंट समझ लीजिए और दूसरी स्टेटमेंट है सम ए आर सी, ठीक है, कुछ ए सी है। अब ए का कुछ हिस्सा मैंने सी में बना लिया, ठीक ठीक है। पहला कंक्लूजन पे आते हैं, आइए कंक्लूजन पहला। अब पहले इसे देखिए, थोड़ी बात मैं यहां पे करूंगी आपके साथ, ठीक है। तो देखिए, जब मैं बोलूंगी कुछ सी ए में है, आप बोलेंगे हाँ है। मैं बोलूंगी कुछ ए सी में है, हाँ बोलेंगे हाँ है। मैं बोलूंगी कुछ बी सी में है, आप बोलेंगे भाई दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें नहीं पता। फिर मैं बोलूंगी अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं संभावना लगा दूं, पॉसिबिलिटी लगा दूं तो है क्या, कुछ सी बी में हो सकते हैं या फिर कुछ बी सी में हो सकते हैं, तो क्या करेंगे आप? आप बोलेंगे नहीं, यहाँ पे हाँ नहीं करना है। आप बोलेंगे मैम दोनों अलग अलग बैठे हैं ना, हो तो सकता है, आपने ही तो बताया था जब दो लोग अलग अलग बैठे होते हैं उनके बारे में हमें खुद नहीं पता होता है तो उनके बारे में कुछ भी कहिए, क्योंकि हम क्या है, हम तो लोग हैं, तो लोगों का काम है कहना। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया था, समझ लो यहाँ पे ब्यूटी है और शिवानी है, मैं नहीं जानती दोनों को, नहीं जानती इसका फायदा उठाऊंगी, बोलूंगी हो सकता है ये दोनों दुश्मन हो, हो सकता है ये दोनों दोस्त हो, हो सकता है ये दोनों बहनें हो, कुछ भी बोलूंगी, बस एक और एक चीज का ध्यान रखूंगी, पॉसिबिलिटी लगा दूंगी, हो सकता है, ठीक है। अब क्या मैं इन दोनों के बारे में एक एग्जैक्ट टिप्पणी कर सकती हूँ, ये दोनों बहनें हैं, ये दोनों फ्रेंड्स हैं? नहीं, कभी नहीं करूंगी, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता, और जब नहीं पता होता है तो मेरा ये कंक्लूजन गलत चला जाएगा, ठीक है। अब इधर आइए, यहां पे आप बोलेंगे मैम बी का कुछ हिस्सा सी में हो तो सकता है क्योंकि दोनों अलग अलग बैठे हैं, आपने ही बताया था पॉसिबिलिटी में, हाँ, लेकिन ये है ओनली वाला केस और इसलिए ये रहेगा हमेशा सबसे अलग, हमेशा याद रखिएगा। यहाँ पे ये जो बी है ना, फॉर एग्जाम्पल ये है एक घर और ये है एक घर, ये जो घर है ना, इस रूम में ये व्यक्ति आइसोलेटेड है, ये आइसोलेटेड पर्सन है, ये ना किसी और के घर जाएगा और ना ही अपने रूम में किसी को आने देगा, ठीक है। किसी और अगर घर से किसी और घर से रिलेटिव आ रहे हैं, पड़ोसी आ रहे हैं ना, उन्हें नहीं आने देगा अपने कमरे में, बंद ही रखेगा, ठीक है। ये आइसोलेटेड पर्सन है, हमेशा याद रखिएगा। अब इधर आइए, पहला कंक्लूजन देखिए, अब वो आपको घुमाएगा, बोलेगा अच्छा एक बात बताओ, सम बी आर सी, कभी गलत नहीं करोगे इन क्वेश्चंस को, इज अ पॉसिबिलिटी, बताइए सही की गलत। दूसरा कंक्लूजन देगा, some C R B is a possibility, B बोल ले या सी बोल ले बात एक ही है। अब ये तो थी पॉसिबिलिटी की बात, कुछ और बातें मैं और यहां पे करूंगी, देखिए Some B are not C. Third, some B are not C is a possibility. जल्दी करेंगे। No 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 no, let us see, let us see, let us see. ठीक है, यहाँ पे देखो मेरा काम तो चल रहा है, यहाँ से आज आप चार बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट बहुत बेहतरीन तरीके से सीख के जाएंगे। ठीक है, क्योंकि मैंने हमेशा आपको कहा है ये क्या है, Beginner to Pro है, बिल्कुल आराम आराम से चीजों को प्रो लेवल पे लेके जाएंगे। और ये आपकी द बैंक प्रीमियम क्लास है, ये फाउंडेशन क्लास है और ये आपकी पहली, आपकी जिंदगी की पहली और आखिरी फाउंडेशन होनी चाहिए। ठीक है, मेरा यही मकसद है, पहली और आखिरी, मतलब इसके बाद आप इधर उधर कहीं नहीं जाएंगे, आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और बस आप प्रैक्टिस करेंगे और सिलेक्शन लेंगे। मैं कह रही हूँ अगर मैंने अगले साल भी कोई फाउंडेशन लाया उसमें भी मैं नहीं चाहती आप लोग वापस दिखे, क्योंकि मुझे आपके सिलेक्शन से बहुत मतलब है, मुझे आपका सिलेक्शन चाहिए। इधर आइएगा, some B are not C is a possibility. अब आ जाइए इन तीनों कॉन्सेप्ट पे। कुछ भी ऐसा सेम सेम क्वेश्चन आईबीपीएस पूछ चुका है, ये क्वेश्चन देता है ऐसा ओनली और फिर उसके बाद ऐसे कंक्लूजन्स देता है। कुछ भी सी है एक संभावना है, हम बोलेंगे बी इधर बैठा है, सी इधर बैठा है, क्या कुछ भी सी में आ सकते हैं? आप बोलेंगे मैम कभी नहीं आएगा क्योंकि आइसोलेटेड पर्सन है, किसी और के घर नहीं जाएगा, तो ये गलत संभावना है, कुछ भी सी में नहीं है। एक बात बताओ, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बोल सकते हो क्या बी ये कुछ भी सी में नहीं है? आप बोलोगे मैम कोई भी बी सी में नहीं होगा, जब कोई भी सी बी कभी भी सी में जाएगा ही नहीं तो कुछ भी तो पक्की तौर पे नहीं होंगे। ठीक है, जब पूरा सर्कल नहीं जाएगा तो कुछ भी पार्ट ले लो, कभी नहीं जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला आप सभी में से कोई भी स्टूडेंट नहीं है, कोई आके बोले इनमें से कुछ स्टूडेंट नहीं है, तो बात सही है क्योंकि श्योरिटी है। जब ये पूरा हिस्सा स्टूडेंट्स का नहीं है तो कोई सा भी व्यक्ति उठा लो, स्टूडेंट नहीं होगा। Some B are not C, हाँ कुछ भी सी में नहीं है, जब कोई भी नहीं है तो कुछ भी नहीं होंगे, बिल्कुल सही बात है। कुछ भी सी ना है, नहीं है, एक बात बताओ, ये बात पता है? बोलेंगे हाँ अभी अभी तो पता करी है कि कुछ भी सी में नहीं है, श्योरिटी के साथ पता है, उसके आगे संभावना लगा दिया, क्या कर दिया भाई, फिर डाउट किया, फिर तुमने शक कर दिया, शक किया ना तो ये गलत कर दिया तुमने निष्कर्ष। ठीक, समझ में आई बात, क्लियर होते जा रही है चीजें। ठीक है, और यहाँ पे भाई 600 प्लस ही दिख रहे हैं। I know आज सेशन लेट हुआ है इसलिए काफ़ी बच्चे आ, नहीं रुके होंगे, because of some technical issues आज लेट हो गया तो, बट स्टिल आप लोग तो बुला लेंगे ना सबको, सभी को जल्दी से बुला लीजिए, है ना। फोर्थ, हाँ, ई बुक्स बैंक महापैक में ई बुक्स भी है बेटा। आपको कोई पूछ रहे हैं, योगेश जी पूछ रहे हैं, बैंक महापैक में ई बुक्स भी मिलती है, साथ ही साथ आपको सारे पेड कोर्सेज भी मिलते हैं अगर बैंक महापैक की बात कर रहे हैं। आ, इसमें बस आपके रेगुलेटरी बॉडीज़ के एग्जाम नहीं होते हैं और स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स के, ठीक है। बैंक महापैक प्लस में वो सब भी इंक्लूड हो जाते हैं, ठीक है। आइए, अगर आपका कंक्लूजन होता है all A R C is a possibility, please make your notes dear, सभी लोग प्लीज अपने नोट्स बना लेंगे, ठीक है। All A R C is a possibility, तो सभी ए सी के अंदर लेके जाके देखिए क्या ये पॉसिबल है। ये सभी को मैं लेके गई, लेके गई, लेके गई, ये ये आदमी नहीं नहीं जाएगा भाई, ये बहुत मतलब बहुत तरीके वाला आदमी है, जेंटलमैन है। ये बोलेगा मैं आइसोलेशन में हूँ, मैं नहीं जाऊंगा। जब ये नहीं जाएगा तो सब कैसे चले जाएंगे, तो ये वाली संभावना भी गलत हो जाएगी। अगर ओनली वाला केस नहीं होता तो ये संभावना मैं सही करती, हंसते हंसते से लेके जाती, पर अभी नहीं होगी क्योंकि ये क्या है, ओनली वाला केस है। समझ में आई बात? इसे हमेशा याद रखेंगे, ये आइसोलेटेड पर्सन वाला केस है। चलिए अब एक और संभावना आपको देना चाहती हूँ कि एक भी मतलब रहना ही नहीं चाहिए डाउट मन में। All C R A is a possibility, सभी सी ए में आ जाए, पॉसिबल है कि नहीं? सभी सी ए में आ जाए संभावना है, बताइए। ये सभी सी इस ए के अंदर आ जाए, ए के अंदर बोल रहे हैं, बी में नहीं। हाँ, इसे लेके जाके देखो, लेके जाके देखेंगे, यहाँ पे बिठा दो, यहाँ पे बिठा दो, कोई रोक रहा है? नहीं रोक रहा। क्या हमें सी का ए से रिश्ता पता है? हम बोलेंगे इससे तो रिश्ता पता है ए के इस हिस्से से, पर यहाँ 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 इससे नहीं पता, इसलिए हाँ ये संभावना सही हो जाएगी क्योंकि हमें खुद नहीं पता, ठीक है। तो ये हो जाएगा बिल्कुल सही। समझ में आई बात? आई होप सारे डाउट्स आज क्लियर हो गए होंगे। Very good, right right right. <laughs> I am waiting for only a few concept, okay. और कल भी मुझे मेरी वीडियो के नीचे बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स देखने को मिले कि मैम syllogism से रिलेटेड भी और पर्सनली भी आप लोगों ने टेलीग्राम पे मुझे बहुत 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 अच्छी तरीके से मुझे थैंकफुल मेरे को आ, बोला, क्योंकि आपके इनइक्वालिटीज, सिलॉग्स और मतलब सिलॉग्स क्वीन भी बोलने लगे हैं आप। <laughs> तो यहाँ पे मुझे बहुत खुशी होती है कि मेरे वजह से आपके कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए। हमने अब करा क्या है अभी तक ये देख लेते हैं पहले। अगर पहले की बात की जाए तो सबसे पहले हमने किए थे बिल्कुल बेसिक वाले सिलॉग्स, जिसमें आते हैं डेफिनेटली फॉलो वाले सिलॉग्स, ठीक है, ये किए। उसके बाद हमने देखे भाई आइदर और केसेस क्या होते हैं। फिर उसके बाद हमने सेशन में देखा कि भाई पॉसिबिलिटी आने से क्या-क्या चेंजेस हो जाते हैं। उसके बाद हमने कुछ कॉन्सेप्ट्स देखे जो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, that is only a few and only वाला कॉन्सेप्ट। इस पे कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी किए। नाउ इट्स द टाइम हम और आगे बढ़े। तो आज हम करने वाले हैं कुछ न्यू पैटर्न केसेस, बट उससे पहले मैं आपको कैन बी, कैन नेवर भी कराऊंगी और फिर हम जाएंगे कुछ कीवर्ड्स पे या फिर न्यू पैटर्न के जो वर्ड्स आते हैं या फिर क्वेश्चंस होते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करें। चलिए, can be, can never be. Can be possibility show करता है, कैन नेवर बी एक डेफिनाइट केस होता है, डेफिनेट केस होता है। तो हमेशा याद रखिएगा, कैन बी आया मतलब संभावना हो रही है, और कैन नेवर बी का मतलब होता है एक डेफिनेट केस, मतलब आप तभी उस पर श्योरिटी दिखाएंगे जब आपको उस पर पूरा भरोसा होगा। अब can be can never be को एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। यहाँ पे सम ए आर बी लिखा है, तो क्या करेंगे हम, पहले तो ए का कुछ पार्ट बी में ले जाएंगे, ठीक है। पहला कंक्लूजन, पहला कंक्लूजन है सभी A can be. Can be क्या शो करता है, possibility. All A can be B, मतलब कि all A are B is a possibility. सभी ए बी हो सकते हैं, ये सभी ए को बी के अंदर लेके जाइए, कोई रोक रहा है? कोई नहीं रोक रहा ना, जा सकते हैं ना, हाँ जा सकते हैं, सही हो गया। All A can never be, पर जब कैन नेवर बी आ गया तो ये एक डेफिनेट केस है, और इसलिए ये क्या बोल रहा है, सभी ए कभी भी, नेवर मतलब कभी भी, कभी भी बी में जा ही नहीं सकते। तो इसने क्या किया, अब इसे लेके जाइए, कोई रोक रहा है क्या? ये बोल रहे हैं ये सभी ए कभी भी बी में नहीं जा सकते, हम इसे लेके गए लेके गए लेके गए, हमने तो बिठा दिया, किसी ने रोका ही नहीं, तो ये तो गलत है, क्योंकि ये तो डेफिनेट चीज की बात कर रहा है कि कभी जाएंगे ही नहीं। हम बोलेंगे भाई हमें नहीं पता ए का ये हिस्सा बी में होगा कि नहीं होगा, हमें खुद नहीं पता, तो डेफिनेटली कैसे बोल रहे हो सही, तो ये हो गया गलत। समझ में आई बात? अब थोड़ा और मैं आपको क्लियर करूंगी इस कॉन्सेप्ट के साथ। हमेशा याद रखिएगा, मैं ये जो भी सेशंस ले रही हूँ, मेरा पूरा पूरा ध्यान एक ही चीज़ पे है कि ये आपकी पहली और आखिरी फाउंडेशन होनी चाहिए। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे मैं कंसेप्चुअल, कंसेप्चुअल जो आपकी नॉलेज होती है उसे ही बढ़ाना चाह रही हूँ। कॉन्सेप्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। अगर ये कॉन्सेप्ट को आपने पकड़ लिया ना तो एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो रॉन्ग चला जाए, ठीक है। इधर आइए, अगर मैं इसमें, अगर ये तो हो गया हमारा पहला सही दूसरा रॉन्ग, अगर मैं इसमें ऐसा कुछ कर देती कि कुछ ए बी में नहीं है, सम ए आर नॉट बी, ये स्टेटमेंट होता आपका, अब यहाँ पे कोई बोलता सभी ए कभी भी बी में जा ही नहीं सकते, तो हम बोलते हैं हाँ सही बात है। क्यों? क्योंकि जब मैं इस ए को लेके जाऊंगी तो कभी भी ऐसा कोई भी नज़ारा ही नहीं होगा कि ये सब ए आपको बी के अंदर दिखे, क्योंकि ये जो है ना ये ये नहीं जाएगा बी के अंदर कभी भी, इसने कसम खा रखी है, तो ये नहीं जाएगा तो सभी कैसे चले जाएंगे। तो उस केस में ये वाला कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाता। समझ में आई बात? हम्म, इस केस में ये वाला कंक्लूजन बिल्कुल सही हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये स्टेटमेंट है, देखो वही स्टेटमेंट आ गई जिसकी अभी बात कर रहे थे, ये थोड़ा अलग है। <coughs> Some A are not B, अब इसने नॉट लगा दिया बीच में, जैसे वो जो मैंने अभी आपको बताया था वो केस था हमारा some A are B and some A are not B भी कर दिया था मैंने लास्ट में, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हैं ओनली अ फ्यू, अगर आपके पास आ गया only a few A are B तो आपका डायग्राम ऐसा ही बनेगा। बट जब वो आपको बस एक स्टेटमेंट देता है that some A are not B, तो आप क्या करते हैं, आपको बस इतना पता है ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा, दोनों वेन बन जाएंगे अलग अलग, ए आ गया इधर, बी आ गया इधर, and some part of A is not in B, that's it, यही बनेगा ना। हाँ, पहला कंक्लूजन, कुछ ए कैन बी, कैन बी दिखाता है पॉसिबिलिटी, कुछ ए बी हो सकते हैं। हाँ, ए का ये हिस्सा तो कभी बी में नहीं जाएगा, लेकिन लेकिन ए का ये पार्ट बी से क्या रिश्ता रखता है हमें नहीं पता, हमें नहीं पता, तो पॉसिबिलिटी लीजिए जो भी लेनी है, सही जाएगी। मतलब ए का ये वाला पार्ट बी में जा सकता है, कोई मना ही नहीं है। नीचे देखिए, कुछ A can never be, can never be तो भाई डेफिनेट केस है। अब इसमें ये क्या कह रहे हैं, कुछ ए कभी भी बी में जा ही नहीं सकते। क्या बात कह दी इन्होंने, इन्होंने कहा some A can never be B. बात तो सही है ना, कुछ ए ऐसे हैं जो कभी भी बी में जा ही नहीं सकते, ठीक है। अच्छा <laughs> देखिए संडे को एक्चुअली क्या हुआ था, संडे को तो ऑब्वियस सी बात है Beginner to Pro वाली सीरीज नहीं कंटिन्यू होती है, संडे को एक स्पेशल सेशन होता है। और सैटरडे को हमने लिया था ibps clerk का प्रीवियस ईयर पेपर। और वो क्यों लिया था, क्योंकि जो चीज़ हम यहाँ पे सीख रहे हैं उसका एप्लीकेशन भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, उसका एप्लीकेशन भी इम्पॉर्टेंट है। तो आप क्या करेंगे, जो हम सैटरडे को जो हमने रखा था, अगर आपको पसंद आया और आप नेक्स्ट सैटरडे को भी वही चाहते हैं तो हम दूसरा कोई प्रीवियस ईयर पेपर लाएंगे और उसका डिस्कशन भी करेंगे। वो सैटरडे स्पेशल था, और वरना कंटिन्यू करेंगे ये सीरीज़ तो हम रोज़ ही। चलिए कहाँ थे हम, हाँ, some A can never be B, कुछ ए कभी भी बी हो ही नहीं सकते। तो ये बात तो सही है भाई, ए का ये हिस्सा कभी भी बी में जा ही नहीं सकता, डेफिनेट चीज है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, तो हम इसे सही कर देंगे। समझ में आई बात? चलिए आगे चलते हैं।
अब इसका एक क्वेश्चन आता है हमारे पास ही है, ठीक है, ये क्वेश्चन है can be can never be पे, और इसके ऊपर और भी हम क्वेश्चन सभी करेंगे। ऑल सैड आर हैप्पी, तो ये ले लिया हमने सभी सैड हैप्पी में, some happy are anger, some happy anger में आ गए, नो एंगर इज हेट। जब हमें नो दिखता है ना तो दोनों ही वैन हमेशा अलग अलग बनते हैं, तो हेट को अलग बिठाइए एंड कोई भी एंगर हेट में नहीं होगा, यही बनना था पहला कंक्लूजन। कुछ sad can never be, can never be क्या दिखाता है? पॉसिबिलिटी नहीं दिखाता, ये दिखाता है हमें डेफिनेट चीज। मतलब कुछ सैड कभी भी एंगर हो ही नहीं सकते। तो सैड यहाँ, एंगर यहाँ, भाई इन दोनों में हमें खुद रिश्ता नहीं पता। अब ये लोग बोल रहे हैं ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, मतलब एक डेफिनेट चीज बोल रहे हैं। हम बोलेंगे हमें नहीं पता, डेफिनेट केस में हम नहीं बता सकते, तो ये वाला हो गया रॉन्ग। नेक्स्ट देखिएगा, सभी हेट कैन बी सैड, सभी हेट सैड हो सकते हैं क्या? इन सभी हेट से हेट यहाँ बैठे हैं, सैड यहाँ बैठे हैं, भाई दोनों अलग-अलग बैठे हैं, हमें खुद इनका रिश्ता नहीं पता। कैन भी तो भाई पॉसिबिलिटी बोलता है, मतलब सभी हेट सैड में जा सकते हैं, लेके जाइए इसे यहाँ पे बिठा दीजिए, कोई रोक रहा है नहीं रोक रहा है, ये सही हो गया। समझ में आई बात? ओनली वन, वेरी गुड। चलिए आगे चलते हैं। तो ओनली केस में अभी मेरे को एक, अ, ब-, स्टूडेंट बोल रहे थे जो हमें डेली बेसिस पे फॉलो करते हैं, तो वो बोल रहे थे मैम ओनली वाले केस में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है करने में, तो मैम को पता था होगी, इसलिए प्रैक्टिस के लिए मैं पहले से ही क्वेश्चंस लाई हूँ। नाउ इट्स द टाइम कि हम सबका ओवरऑल प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। मतलब हमने अभी तक चार केसेस सीखे हैं, only a few, only, can be, can never be. अब ये क्वेश्चन में आपको हर एक चीज मिल रही है और आप विश्वास आपको करना पड़ेगा कि पता है ये कौन सा क्वेश्चन है, ये पिछले साल आया हुआ sbi po के प्री का क्वेश्चन है 2021। तो देख लो ये जो कॉन्सेप्ट हमने आराम से सीखा है, ठीक है, वो कितना इंपॉर्टेंट है। अगर वो po के प्री में आ रहा है तो आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बिकॉज हमें पता है एसबीआई को कौन फॉलो करता है, आईबीपीएस करता है, और उसके आपको एग्जाम्स लाइन में आरआरबी हो चाहे या ibps po हो, वो सब आपको लाइन में दिखने ही वाले हैं। चलिए फिर इस क्वेश्चन को कीजिएगा।
हाँ, ये rrb clerk के लिए क्लास है मैम, ये सारे Banking Exams के लिए क्लास है, चाहे वो आपका rrb po हो, rrb clerk हो। और एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि भाई अगर वीडियो पसंद आ रहा है, ऑब्वियस सी बात है पसंद आ रहा है तभी आप यहाँ पे इतने आ, बड़ी संख्या में जुड़े हुए हैं, इसे और बड़े बड़ी संख्याओं में जोड़ना है और लोगों को हमें, तो एक बार प्लीज़ इस वीडियो के लिंक को अपने सभी ग्रुप्स में, अपने रिलेटिव्स को, फ्रेंड्स को, सारे जगह शेयर कर दीजिए। और भाई लाइक भी कीजिए, क्योंकि मुझे देख के थोड़ा अजीब लगता है कि 500 प्लस स्टूडेंट्स यहाँ पे हैं, आंसर कर रहे हैं, एनर्जी पूरी है, लेकिन लाइक्स बस 200 समथिंग है। ओके आसिफ करा देंगे, don't worry. Okay, only a few fuel are petrol. तो देखिए ओनली अ फ्यू मतलब सम प्लस सम नॉट, कुछ होंगे और कुछ नहीं। अब कुछ इन दोनों के कुछ पार्ट ओवरलैप करेंगे, बट ये जो पहला वाला है ना, इसका कुछ पार्ट कभी भी पेट्रोल में नहीं आएगा। तो पहले तो हम फ्यूल का कुछ पार्ट पेट्रोल में ले आएंगे, फिर क्योंकि ओनली अ फ्यू वाला केस है तो फ्यूल का कुछ पार्ट पेट्रोल में कभी भी नहीं आएगा। Some petrol are not diesel. जब नॉट या नो दिख जाता है तो दोनों वेन बन जाते हैं अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पे पेट्रोल और डीजल की बात हो रही है, तो डीजल बनाया मैंने अलग, एंड पेट्रोल का कुछ पार्ट डीजल में कभी भी नहीं आएगा। Third, only diesel is crude. अब देखो ओनली वाला कॉन्सेप्ट में हमने क्या सीखा था, इसका मतलब होता है ऑल क्रूड आर डीजल, मतलब सभी क्रूड डीजल में आ जाएंगे। बट वो फिर ऐसे लिखता है, ऐसे क्यों लिखा? ऐसे लिखने के पीछे एक रीजन है, क्योंकि वो एक और बात आपको बताना चाह रहा है। देखिए क्या, ये सभी क्रूड डीजल में तो आ जाएंगे, पर इस पे एक जिगजैग जरूर बना लीजिएगा, क्योंकि ये क्रूड किसी और के साथ पॉजिटिव वे में रिलेट नहीं करेगा। मतलब अगर आप बोलेंगे कुछ क्रूड फ्यूल हो सकते हैं तो भी ये गलत हो जाएगा। क्यों होगी ये संभावना गलत? क्योंकि ये जो क्रूड है ना, आप ये एग्जाम्पल हमेशा आपके माइंड में छप जाएगा। ये एक घर है, ठीक है। अब इस घर में ये एक आइसोलेटेड पर्सन है इस रूम में, ये ना ही किसी और के घर जाएगा, ना ही अपने रूम में किसी को आने देगा, मतलब इसका मेल मिलाप किसी से नहीं होगा। तो ये हमेशा अलग रहेगा, अकेला रहेगा, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन कैसे होगा।
सभी petrol can be, can be मतलब पॉसिबिलिटी, सभी पेट्रोल फ्यूल हो सकते हैं। ये सभी पेट्रोल को इस फ्यूल के अंदर लाके देखिए, लाके देखिए, लाके देखिए। जब इसे लेके गई, यहाँ बिठा दो, यहाँ बिठा दो, यहाँ बिठा दो, कोई रोक रहा है, कोई नहीं रोक रहा। अगर हाँ ये फ्यूल को बोलता है ना पेट्रोल के अंदर लेके जा सकते हो क्या सभी फ्यूल को पेट्रोल के अंदर, तो ये गलत हो जाता क्योंकि ये हिस्सा कभी नहीं जाता। लेकिन ये पेट्रोल फ्यूल के इस हिस्से में आके बैठ जाए तो कोई नहीं रोकेगा और ये जा सकता है, ठीक है। हाँ, बट इससे दूर रखना हमेशा। तो ये क्या हो गया, बिल्कुल सही। कुछ crude can be oil, fuel, sorry oil ऐसी बोल दिया मैंने। कुछ क्रूड कैन बी फ्यूल। अब देखिए क्रूड इधर और फ्यूल इधर। अब आप बोलेंगे मैम कैन बी है, पॉसिबिलिटी है, दोनों अलग अलग बैठे हैं, रिश्ता ही नहीं है कोई, तो लगाइए ना पॉसिबिलिटी, सही तो जाएगी। लेकिन मैंने क्या बोला था, ये है ओनली वाला केस, मतलब इस क्रूड पे ये जिगजैग है, आइसोलेटेड पर्सन है, किसी और के घर नहीं जाएगा। तो ये क्या हो गया, ऐसा कभी होगा ही नहीं, गलत हो गई। समझ में आया क्या ट्रिक हुई यहाँ पे? सभी crude can never be fuel, can never be का मतलब क्या होता है, कभी हो ही नहीं सकता, और ये एक पॉसिबिलिटी नहीं, डेफिनेट केस होता है। यहाँ पे इन्होंने बोला सभी क्रूड फ्यूल में जा सकते हैं। अब इस सभी क्रूड को इस फ्यूल के अंदर लेके जाइए, ये जा सकते हैं क्या? नहीं जा सकते हैं, sorry. All crude can never be fuel, ये सभी क्रूड कभी भी फ्यूल में जा ही नहीं सकते। ये तो सही बात है, ये सभी क्रूड फ्यूल में क्या पेट्रोल में भी नहीं जाएंगे, और कोई और भी आके बैठ जाएगा ना वहां पे भी नहीं जाएंगे, कभी जाएंगे ही नहीं। तो डेफिनेट केस में ये बिल्कुल सही बात है, सही है कि नहीं? वन एंड थ्री, वेरी गुड, सभी ने राइट आंसर किया है। और यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए हैं, एक भी क्वेश्चन अब रॉन्ग नहीं होगा क्योंकि आया हुआ क्वेश्चन है। ओके, तो and then answer will be both first and third. Next question is this. Next, ठीक है, आइए इधर। Only a few guava are apple, कुछ गुआवा एप्पल है पर केवल कुछ है, तो ओनली अ फ्यू मतलब होता है सम प्लस सम नॉट। ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर, अ, आपके जो प्री एग्जाम होते हैं उसमें आया हुआ है, ठीक है। तो पहले तो हम क्या कर लेते हैं, कुछ गुआवा, ओनली अ फ्यू मतलब कुछ और कुछ नहीं, पहले कुछ गुआवा एप्पल में आ जाएंगे और फिर कुछ गुआवा एप्पल में नहीं आएंगे।
All guava are pizza, ये सभी गुआवा पिज्जा में आ जाएंगे। Only a few burger are pizza, और केवल कुछ, अब ओनली अ फ्यू मतलब फिर सम प्लस सम नॉट, तो कुछ बर्गर पहले पिज्जा में रखिए, ये लीजिए बर्गर का, एक सेकेंड, बर्गर का कुछ पार्ट पहले पिज्जा में आ गया और फिर बर्गर का कुछ पार्ट कभी भी पिज्जा में जाएगा ही नहीं, ठीक है, यही तो कह रहे हैं only a few burger are pizza. देखा, सारे कॉन्सेप्ट इसने एक ही क्वेश्चन में पूछ डाले, बहुत इंपॉर्टेंट है। Some burger are not pizza, पहला कंक्लूजन, कुछ बर्गर पिज्जा नहीं है। हाँ, क्या इस पे आपको डेफिनेटली श्योरिटी है, मतलब क्या आप इसे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कहेंगे? देखो बर्गर का ये हिस्सा कभी भी पिज्जा के इस पूरे सर्कल में कहीं भी नहीं जाएगा, तो ये है बिल्कुल सही। Some guava can be apple, अब देखिए कैन भी जब लिखता लिखा जाता है तो कैन भी मतलब पॉसिबिलिटी, कुछ गुआवा एप्पल हो सकते हैं, गुआवा का कुछ पार्ट एप्पल में, अरे हम बोलेंगे हो नहीं सकते हैं, मतलब इन्होंने क्या किया, एक नॉन बात को जो हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ पता है कि कुछ गुआवा एप्पल हैं, हमें दिख रहा है गुआवा का कुछ पार्ट एप्पल में है, अब ये लोग कह रहे हैं ऐसा हो सकता है कि कुछ गुआवा एप्पल में हो, तो इन्होंने क्या किया, शक किया, डाउट किया, और इसलिए ये कंक्लूजन गलत हो गया। समझ में आई बात? ऑल गुआवा बीइंग एप्पल, यहाँ पे तीसरा है all guava being apple is a possibility, ये सभी गुआवा एप्पल में चले जाए ऐसी पॉसिबिलिटी है। देखिए ले, इसे लेके जाइए यहाँ पे, ये सभी गुआवा को जब लेके गई तो भाई ये वाला हिस्सा जो आप है, आप तो रिश्तेदार के घर कभी नहीं जाएंगे, सिलेक्शन नहीं हुआ है ना, ये वही है ना मैंने बताया था, तो ये हिस्सा कभी भी एप्पल में नहीं जाएगा, तो भाई सब कैसे चले जाएंगे, ऐसा कभी हो भी सकता है, कभी नहीं होगा, तो ये भी हो गया गलत। ठीक है, समझ में आई बात? चलिए आगे चले, चले आगे। हम्म, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा only first follow. Next question, ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर आईबीपीएस के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो जल्दी से कीजिएगा।
चलिए, only a few mobile are headphone, तो पहले तो कुछ मोबाइल हेडफोन में आ जाएंगे और फिर कुछ मोबाइल कभी भी हेडफोन में नहीं आएंगे। ओनली हेडफोन्स आर फैन, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। तो जब ये बोलता है ओनली हेडफोन्स आर फैन, इसका मतलब होता है ऑल फैंस आर हेडफोन, ठीक। तो सभी फैंस को हेडफोन में रख दीजिए और इस पे ऐसे जिगजैग बना दीजिए। No headphone is a charger, तो कोई भी हेडफोन चार्जर नहीं है, तो इसका मतलब नो देखते ही दोनों को अलग अलग बिठाइए और कोई भी हेडफोन चार्जर में नहीं आएगा। पहला कंक्लूजन, सभी मोबाइल हेडफोन हो सकते हैं। ये सभी मोबाइल इस हेडफोन के अंदर जा सकते हैं? नहीं, ये पार्ट कभी भी नहीं जाएगा, तो ये हो गया गलत, ठीक है। ये पार्ट कभी नहीं जाएगा तो सब कैसे चले जाएंगे? गलत। सब मोबाइल इज नॉट चार्जर, कुछ मोबाइल चार्जर नहीं होंगे। अब इसने क्या किया, डेफिनेट बात की है। तो मोबाइल का कुछ हिस्सा, हम बोलेंगे भाई हेडफोन का कोई भी हिस्सा चार्जर में नहीं जाएगा, तो हेडफोन का ये हिस्सा भी नहीं जाएगा, ये हिस्सा तो मोबाइल का भी है, मतलब मोबाइल का ये हिस्सा कभी भी चार्जर में नहीं जाएगा। बिल्कुल सही बात है, इसलिए ये हो जाएगा सही। तो आंसर क्या हो जाएगा, सब मोबाइल इज नॉट चार्जर, कि मोबाइल का कुछ हिस्सा चार्जर में नहीं होगा, ये बिल्कुल सही बात है, नाइदर नहीं है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा only second conclusion follows. Next, अब ये क्वेश्चन आप खुद करेंगे और हम आगे बढ़ते हैं न्यू पैटर्न कीवर्ड्स की तरफ, ठीक है। ये लास्ट वाला जो क्वेश्चन था, this is your homework question, comment box में बताइएगा इसका आंसर। अब न्यू पैटर्न कीवर्ड्स में क्या क्या है, यहाँ पे मैं आपको कुछ वर्ड्स बताने वाली हूँ जो आपको शायद मिल जाए आपके एग्जाम में और आपको लगे ये क्या आ गया, बट वो कुछ नहीं होगा, बस आपको उसे ढंग थोड़ा बस, अ, आपको पता होना चाहिए कि इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे। और हम परसेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो देखिए, जैसे कि कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे कि मैक्सिमम, मिनिमम, या फिर एटलीस्ट, या फिर एटमोस्ट, या फिर आ गया ऑलमोस्ट, या फिर कुछ वर्ड्स जैसे नॉट एवरी, या फिर जनरली, फ्रीक्वेंटली, या फिर ओकेजनली।
ये सभी वर्ड्स, ठीक है, मैं minimum, maximum, at least, at most, almost, frequently, generally, often, ठीक है, इसका मतलब होता है अक्सर, मैक्सिमम मतलब ज्यादातर, मिनिमम मतलब कम से कम, एटलीस्ट कम से कम, एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा, और ये सब यही होता है लगभग, जनरली समान तौर पर, फ्रीक्वेंटली बार बार या फिर अक्सर, ठीक है, ओकेजनली कभी कभी। अगर ये सब शब्द आपको मिल जाए तो इन सभी का मतलब एक ही होता है, कंफ्यूज नहीं होना, इन सभी का मतलब होता है सम। मतलब यहाँ पे आपको कोई स्टेटमेंट अगर ऐसे मिलता है कि मिनिमम या फिर मैक्सिमम ए आर बी, तो आप क्या बनाएंगे? सम ए आर बी। समझ में आई? स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ पे यही सब चीज़ें मैंने यहाँ पे थोड़ा और इजीली एक टेबल में रख दी है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए वही चीज़ है, उसके साथ मैं ऑल और नो के लिए भी कुछ वर्ड्स आपको बता दूं। जैसे यहाँ पे अभी मैंने आ, सम के बारे में बताया, तो अगर वो बोलता है not a single A R B, मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं होगा। तो यहाँ पे ऐसे ही ऑल और नो के लिए भी कुछ वर्ड्स हैं। ये सब तो हमने कर लिए, ऑफन तक यहाँ तक हो गए हैं। अब ये देखिए, अगर आपके, आपको वर्ड्स मिलते हैं ईच, एवरी, तो इन सभी का मतलब क्या होता है? ऑल ए आर बी। या फिर अगर आपको एनी भी मिल जाए तो इसका भी मतलब क्या होता है? A, all A R B. अगर आपको नन या फिर not a single A R B मिल जाए तो इसका मतलब होता है नो, नो ए आर बी। हमेशा याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। आई बात समझ? नेक्स्ट पे चलते हैं। अब, अब कुछ बहुत और इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सब हमने देख ली। अब देखिए, अगर आपको कुछ स्टेटमेंट्स मिल जाए not every A R B या फिर not all A R B, तो देखिए मैंने बहुत अच्छे से एक एग्जाम्पल भी दिया है। अगर आपको मिलता है not every A is B, इसका मतलब होता है some A are not B, ठीक है। मतलब वो क्या बोल रहे हैं, वो यही तो बोल रहे हैं हर एक ए बी नहीं होगा, तो इसका मतलब कुछ ए बी नहीं होगा। मतलब सबको वो बोल रहा है कि जरूरी नहीं है कि हर एक ए बी हो, तो मतलब ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा, दैट्स इट। अगर वो लिखता है not all A is B, ठीक है, इसका मतलब भी क्या होता है, ये क्या बोल रहा है कि सभी ए नहीं हो जाएंगे बी में, तो इसका मतलब ये, ये बोलना चाह रहा है some A are not B, कि कुछ है तो पक्का बी नहीं है। इसने ये बात हमें कंफर्म कर दी।
एग्जाम्पल के साथ एक मैंने क्वेश्चन दिया है आपको, not all batsman are bowler. Okay, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब इसका डायग्राम कैसे बनेगा, दैट सम बैट्समैन, बैट्समैन का कुछ पार्ट बॉलर में नहीं होगा, इसका मतलब some batsman are not bowlers. आई बात समझ? नेक्स्ट पे चलते हैं। दूसरा वर्ड है नॉट ए। अगर आपको आता है not a P is Q, तो ए लग गया, ठीक है, नो की जगह नॉट लग गया, लेकिन इसका मतलब यही होता है नो पी इज क्यू। मतलब अगर वो बोलता है not a ball is bat, इसका मतलब नो बॉल इज बैट, और इसका डायग्राम बनेगा no ball is in bat, ये बनेगा इसका। ये स्टेटमेंट्स डिस्कस कर रहे हैं हम आपके साथ, काफ़ी आप में से लोग नहीं जानते होंगे, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल आपको मॉक टेस्ट में भी मिल जाते होंगे, चाहे आप किसी भी, आ, किसी भी इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट दे रहे हो, वहाँ पे अगर वो अपडेटेड मॉक टेस्ट हैं तो ये वाले क्वेश्चन ज़रूर मिलते होंगे। अब देखिए यहाँ पे कुछ वर्ड्स होते हैं none except A R B. Hindi में I am really sorry guys, यहाँ पे मैं हिंदी में इसको आज लाना भूल गई, डेली बेसिस पे लाती हूँ, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश में ही ये थोड़ी हमें दिक्कत करते हैं, हिंदी में तो आपको समझ में आ ही जाता है, ज़्यादातर समझ में आ जाता है। चलिए फिर भी अगली बार से ऐसा नहीं होगा। नन एक्सेप्ट ए या फिर नन बट, इसका मतलब क्या होता है देखिए, जब वो बोलते हैं none except A R B, तो इसका मतलब होता है all B are A, but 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 इसके साथ इसका एक और मतलब हो जाता है दैट ओनली, <clears throat> एक सेकेंड, हाँ एग्जाम्पल के साथ देखते हैं, none except teachers are students, ठीक है, अभी इसमें बताऊंगी मैं ओनली वाला क्या बोल रही हूँ। इसका मतलब ये होगा कि ऑल स्टूडेंट्स आर टीचर्स, ये तो होगा, बट ये ओनली वाला कॉन्सेप्ट भी फॉलो करता है। जैसे हम बोलते थे ना ओनली ए इज बी, तो इसका मतलब होता था all B are A, but उसमें एक और मतलब निकलता था कि भाई ये जो बी रहेगा ना ये बस ए में ही रहेगा, मतलब आइसोलेटेड पर्सन वाला कॉन्सेप्ट। नीचे आइएगा, none but A R B, जब नन बट यूज होता है उसका मतलब होता है ऑल बी आर ए, ठीक है, उसका मतलब होता है ऑल बी आर ए। अगर आपका एग्जांपल है none but phones are cellular, it means सभी सेल्यूलर फोन्स होंगे, पीछे वाले सभी फोन्स के अंदर आके बैठ जाएंगे। ये बातें आपको पता होनी चाहिए। और <laughs> Thank you Yogendra, my favourite teacher Sharma ma'am, thank you, thank you. मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग जब मुझे बोलते हो ना माय फेवरेट टीचर ये सब, और काफ़ी काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को भी मिलती है, उसके लिए भी आप मुझे बहुत लंबे चौड़े कमेंट्स देते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि अ, मैंने अपनी लाइफ में हमेशा, मैंने जब भी किसी से कुछ सीखा, मैंने ग्रैटिट्यूड ज़रूर शो किया और इसलिए मैं, अ, ग्रो करती रह, करती गई अपनी लाइफ में। तो ग्रैटिट्यूड शो करना इज़ वेरी गुड, ठीक है। ये मतलब हमेशा, अ, अगर आप किसी से कुछ सीख रहे हैं तो उसे एक्सेप्ट भी कीजिए और बताइए भी, क्योंकि जब उसे पता चलता है कि इसके वजह से आपका ये लेवल हो चुका है, आपको ये चीज़ समझ में आ गई और आपके एग्ज़ाम में इससे बहुत हेल्प मिली, तो उसे सच में बहुत खुशी होती है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। All except and all but, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी। हाँ, all except and all but. अगर आपको मिलता है ऑल एक्सेप्ट वर्ड, इसका मतलब क्या होता है? ये बोलते हैं अगर all except A R B का मतलब होता है नो ए आर बी। ये क्या बोल रहा है, अगर आप ध्यान से भी सोचे तो ये क्या बोल रहे हैं, all except A R B, केवल ए को छोड़ के, ऑल एक्सेप्ट सभी लोग बी में हैं, ऐसा कुछ बोल रहा है। और इसने क्या बोला, इसने यही तो बोला, मतलब आप यही कह रहे हो ना, इसे छोड़ के, एक्सेप्ट मतलब इसे छोड़ के, ये वो वाला एक्सेप्ट नहीं है एक्सेप्टेंस वाला, ये, अ, एक्सेप्ट है वो जो छोड़ दिया जाता है, एक्सेप्ट दिस, एक्सेप्शन केसेस जो होते हैं। तो all except A R B मतलब भाई ए को छोड़ के सभी बी हैं, बट ए नहीं होगा, मतलब no A is B statement है आपकी। डायग्राम कैसा बनेगा, कोई भी ए बी में नहीं आएगा, ठीक है। तो जैसे for example if your, uh, example is all except boat are ship, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, नो बोट्स आर शिप, ठीक। नीचे आइए, अगर वो आपको देते हैं ऑल बट, अगर ये वर्ड आता है all but A R B, इसका मतलब भी होता है नो ए इज बी, इसका भी डायग्राम बनेगा कि कोई भी ए बी में नहीं आएगा, ठीक। हाँ जी जितेंद्र जी, हो जाएगा, ठीक है, हाँ हो जाएगा, डोंट वरी, दैट इज, वो मेरा हेडेक होना, मतलब हेडेक भी नहीं बोलूँगी, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अ, वो हो जाएगा। चलिए ओके, तो आज यहाँ पे हमने सभी वर्ड्स देखे, एक क्वेश्चन और हमने देखा था वो भी कर लेते हैं, because, uh, we have time right now ना, तो कर लेते हैं ये वाला क्वेश्चन जो हमने छोड़ दिया था। आज हमने काफ़ी चीज़ें सीखी, आई होप आप लोगों को भी काफ़ी चीज़ सीखने को मिली होगी। और काफ़ी कम लोग ऐसे क्वेश्चंस बताते होंगे और, uh, ऐसे क्वेश्चंस आपको मॉक टेस्ट में मिलेंगे। मॉक टेस्ट ज़रूर दीजिए, दिया कीजिए, वो भी अभी के, मतलब कि अपडेटेड मॉक टेस्ट दिया कीजिए। ऑल ग्रीन आर ब्लू इसको करते हैं तो ये सभी ग्रीन ब्लू में आ जाएंगे, Only a few blue is white, तो ओनली अ फ्यू मतलब कुछ और कुछ नहीं, तो कुछ ब्लू वाइट में आ जाएंगे और ब्लू का कुछ हिस्सा वाइट में नहीं आएगा। Only white are red means what, कि सभी रेड वाइट में होंगे और आइसोलेटेड पर्सन वाला कॉन्सेप्ट तो है ही। तो ये सभी रेड वाइट में ले गए और इस पे बना दीजिए जिगजैग। अब याद रखिएगा ये रेड कभी और किसी के घर नहीं जाएगा। पहला कंक्लूजन है कुछ red can be blue is a possibility. सभी क्वेश्चन ये आए हुए क्वेश्चन है पिछले साल के 2021 के। कुछ रेड ब्लू हो सकते हैं, एक संभावना है। रेड का कुछ हिस्सा इस ब्लू में जा सकता है क्या? इसके घर जाएगा? कभी नहीं जाएगा, आइसोलेटेड पर्सन है, बिल्कुल गलत बात है जी, ऐसा हो ही नहीं सकता। सभी ग्रीन वाइट हो सकते हैं, ये सभी ग्रीन इस वाइट के अंदर लेके जाइए, कोई रोक रहा है? नहीं, कोई नहीं रोक रहा। हाँ, रेड के कमरे में मत लेके जाना, यहाँ पे बिठाइए ना लॉबी में, कोई रोक रहा है? नहीं। तो ये हो सकता है, मतलब ये हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल सही, सभी ग्रीन कैन बी वाइट। अब एक कंक्लूजन मैं भी दूंगी अपनी तरफ से। अगर मैं आपको बोलूंगी all blue are white is a possibility, तो क्या ये सही होगा या गलत? सभी ब्लू वाइट में हो जाए एक संभावना है, सही या गलत? भाई लाइक्स इतने कम क्यों हैं यहाँ पे? अभी भी लाइक्स नहीं बढ़ाए हैं। मे, देखो मेरा जो मेरा फंडा है ना, मैं चाहती हूँ जो मेरे साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं उनका भी वही हो। मुझे कोई चीज़ पसंद आती है मैं बेधड़क बेझिझक उसे लाइक करती हूँ उसी टाइम, ठीक है। तो अगर पसंद आ रहा है सेशन तो आपके हाथ में फ़ोन है, उसमें लाइक कर दीजिए, क्योंकि उस लाइक से आपका कुछ नहीं जाएगा, बट मैं यहाँ पे मेरा मोटिवेशन बहुत बढ़ जाएगा और मुझे बहुत खुशी होगी, ठीक है। Wrong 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 wrong, very good guys. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, सभी ब्लू व्हाइट में आ जाए, एक संभावना आ रही, सभी ब्लू को लेके जाओगे ना व्हाइट में, तो ये हिस्सा तो मतलब ये जो आप है ना अपने रिश्तेदार के घर नहीं जाते, ये तो कभी नहीं जाएगा व्हाइट में, कसम खा रखी है, तो ये गलत हो जाएगा। अब अगर मैं आपको एक और बात बोल रही हूँ, अगर मैं बोलती सभी व्हाइट ब्लू में आ जाए एक संभावना है, तो ये भी गलत होता, क्योंकि व्हाइट का जो ये पार्ट है ना, ये जो ये जो ये जो इस रूम में बैठा व्यक्ति है, ये तो कभी नहीं जाएगा ना उसके घर, तो ऐसा कभी हो पाएगा कि ये सब चले जाए? कभी नहीं जाएंगे, तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ओके। हम्म, ये बड़े ना तेजी के साथ लाइक्स। <laughs> चलिए फिर आज के लिए इतना ही। और मैंने अब इसमें एक तो कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे हम। अब इसे मैं एक और चीज़ मैं आपको कराने वाली हूँ जो होता है डेफिनेटली डज नॉट फॉलो। ये डेफिनेटली फॉलो नहीं होगा। मैं हर वो चीज़ आपको करा रही हूँ यहाँ पे जो आने की पूरी पूरी संभावना है। रिवर्स syllogism की जब तक बात, जहाँ से बात आती है, रिवर्स syllogism अगर हम ट्रेंड में देखें तो अभी नहीं है ट्रेंड में। एक मतलब दौर था जब रिवर्स syllogism हर एक हम लोग सिखा रहे थे आप लोगों को, क्योंकि वो उस टाइम आया था एसबीआई में, और जैसे ही वो वहां पे आया तो एक्स-, मतलब एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई कि अब आने वाले एग्जाम्स में ये ही मिलेगा, बट इतना नहीं मिला वो, और अभी कुछ टाइम से वो देखने को हमें नहीं मिल रहा एग्जाम में। उसकी जगह मेंस एग्जाम में रिप्लेस हो गया है, उसको रिप्लेस कर दिया गया है। मतलब वो बहुत कम दिखा था, मैं बोलूँगी तो दो तीन साल पहले, और उसके बाद जो रिप्लेसमेंट आई है वो है उसकी, उसका जो सब्सटीट्यूट आया है वो है उसका कोडेड, कोडेड syllogism. तो वो आना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो po मेंस में मेरे अकॉर्डिंग आपको ज़रूर मिल सकता है। यहाँ पे आज हम करने वाले हैं, अब हम एक स्टेप और आगे जाने वाले हैं। हमने स्टार्टिंग के, जिन्होंने मेरे पार्ट वन टू थ्री फोर फाइव नहीं देखे तो जाके ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि अगर अभी तक आपको syllogism में कुछ थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो रही थी तो अब नहीं होगी, ठीक है। वो सेशन ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें मैंने बिल्कुल बिगिनिंग से स्टार्ट किया है और आपको प्रो लेवल तक हम लेके गए हैं। हर एक टाइप यहाँ पे मैंने आपको सिखाया है। स्टार्टिंग में हमने बेसिक किया, फिर आइदर और केसेस किए, पॉसिबिलिटी की, उसके बाद हमने अ, अभी जो पिछले जो सेशंस गए हैं उसमें हमने अलग-अलग जो न्यू पैटर्न कीवर्ड्स होते हैं, जो कुछ न्यू पैटर्न केसेस होते हैं वो भी देखे, जैसे कि only a few, only, can be, can never be, and इतने सारे वर्ड्स जैसे कि minimum, maximum, almost, at most, at least, frequently, occasionally, often, ये सबको हम क्या बोलते हैं, और नन एक्सेप्ट दिस, ये सब जब आ जाते हैं वर्ड्स तो इन सबको क्या, कैसे हम आ, मतलब डिनोट करते हैं, इन्हें क्या मानते हैं, हर परसेंटेज बेस्ड भी आज हम बात करेंगे। अब इन सब चीज़ के आगे हम थोड़ा जाते हैं और देखते हैं आज हम क्या करने वाले हैं। तो आज सबसे पहले हम देखेंगे डेफिनेटली फॉलो और डेफिनेटली डज नॉट फॉलो वाले क्वेश्चंस में क्या होता है। डिफरेंस भी देखेंगे डेफिनेटली और लॉजिकली डज नॉट फॉलो वाले क्वेश्चन में। फिर हम देखेंगे कोडेड syllogism कैसे होते हैं और रिवर्स syllogism की भी हम थोड़ा सा एक, एक दो क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो आज हम ये सब कवर करने वाले हैं। और इससे पहले मैं एक और आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाली हूँ कि भाई परसेंट अगर आ जाता है स्टेटमेंट में तो आप उसे कैसे अज्यूम करेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आ, सेशन को भाई पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे चलते हैं पहले क्वेश्चन पे आने से पहले मैं आपको लेके जाऊंगी, यहाँ पे ही लिख लेते हैं, ठीक है। आ, परसेंट के ऊपर पहले तो परसेंटेज की बात करते हैं। यदि आपको एक परसेंट से निन्यानवे पॉइंट नौ या फिर 99.9% तक की कोई भी वैल्यू मिलती है ना, तो उन सभी का मतलब सम होता है, मतलब कि कुछ। अगर आपको ये मिलेगा, मतलब ऐसा लिखा आ गया कि 12% ए आर बी, इसका मतलब some A R B. Got it? Second thing, if you are getting percentage value 0%, तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा नो, मतलब 0% ए इज बी, मतलब कोई भी ए बी नहीं होगा। और अगर आपको 100% मिल जाता है, 100% ए आर बी या ए इज बी, तो ये क्या हो जाएगा? इसका मतलब होगा ऑल, मतलब ऑल ए आर बी। ठीक है, तो ये होती है परसेंटेज की। अगर 1% से 99.99% भी आ जाए ना, तो भी आप उसे सम ही बोलेंगे। 0% को नो और 100% को ऑल बोलेंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं डेफिनेटली फॉलो और डेफिनेटली डज नॉट फॉलो पे। आइए, तो आपको क्वेश्चन कुछ ऐसा मिलेगा जो मैंने यहाँ पे दे रखा है। इनमें ये बोलेंगे इन ईच, अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है वरना आप गलत कर जाएंगे। हाँ, In each questions are given three statements followed by five conclusions, one of which definitely does not follow, and this is very important. जब भी आपको IBPS एक क्वेश्चन देता है तो ऐसे नहीं देता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ हाईलाइट नहीं करा है, बट IBPS एक अच्छा काम करता है। बट हाँ, एक दो एग्जाम्स में ऐसा भी हुआ है कि उसने हाईलाइट नहीं करी है वो चीज़, जब वो PGDBF के एग्जाम्स हुआ करते थे तब के टाइम की बात है। तो यहाँ पे ये जो डेफिनेटली डज नॉट फॉलो है ना, वो आपको बोल्ड लेटर्स में देगा। तो एक अगर आप एक लुक भी मार लेंगे आपको एकदम से क्लिक हो जाएगा, डज नॉट फॉलो वाला क्वेश्चन है। इधर आइएगा, from the given statement that conclusion is your answer. अब ये बोलते हैं कि पहले तो आप इस स्टेटमेंट का क्या बनाएंगे, हम वेन डायग्राम बना लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन्होंने क्या बोला है कि वो वाला फाइंड कीजिए जो फॉलो नहीं कर रहा, वो भी डेफिनेटली निश्चित रूप से फॉलो नहीं करेगा। अब डेफिनेटली डज नॉट फॉलो और लॉजिकली डज नॉट फॉलो में क्या डिफरेंस होगा, तो उससे पहले हम ये देख लेते हैं डेफिनेटली फॉलो वाले क्वेश्चंस में क्या होता था। कोई भी चीज लॉजिकली फॉलो या फिर डेफिनेटली फॉलो कब होती थी, जब हमें उस पर 100% श्योरिटी होती थी, हम तभी उसे राइट करते थे, ठीक है। पर जब डेफिनेटली डज नॉट फॉलो आ जाता है और लॉजिकली डज नॉट फॉलो आ जाता है तो एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है बहुत बड़ा। डेफिनेटली डज नॉट फॉलो मतलब होता है कि आपको उस पर 100% श्योरिटी होनी चाहिए कि ऐसा होगा ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहाँ पे आ गई और मैंने बोला my name is Sona Sharma, अब कोई और आके आपको कंक्लूजन दे हर नेम इज गोल्ड शर्मा, कुछ और बोल दिया, तो आप बोलेंगे डेफिनेटली गलत बोल रही हो, डेफिनेटली डज नॉट फॉलो। लेकिन अम, और आपको यहाँ पे हम समझाएंगे कि और क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, क्वेश्चन के थ्रू बहुत अच्छे से तरीके से समझ में आएगा। और मतलब आपको उस पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होनी ही होनी चाहिए। अगर मैंने बोल दिया आप सभी स्टूडेंट्स हैं, अब कोई आके बोले इनमें से कुछ स्टूडेंट नहीं है, आप क्या बोलेंगे, अरे तुम तो डेफिनेटली डज नॉट फॉलो वाली बात कर रहे हो। पक्का हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बोल रहा हूँ, तुम गलत हो। अभी तक हम क्या दिखा रहे थे, श्योरिटी दिखा रहे थे सही पे, और अब दिखाएंगे गलत पे भी श्योरिटी, ठीक है। तो जब आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी तब आप बोलोगे हाँ तुम गलत हो। अगर मैंने बोला इनमें से कुछ स्टूडेंट्स हैं, आप में से सब बैठे हुए हैं, मैंने बोला कुछ स्टूडेंट्स हैं, अब किसी ने आके एक कंक्लूजन निकाला कि इनमें से शायद कुछ स्टूडेंट्स नहीं है, इनमें से कुछ स्टूडेंट्स ना हो ऐसी एक संभावना है, तो क्या ये डेफिनेटली डज नॉट फॉलो होगा? पहली बात है ये डेफिनेटली डज नॉट फॉलो होगा ही नहीं, ठीक है, ये तो फॉलो हो जाएगा क्योंकि पॉसिबिलिटी लगा दी। अगर वो ऐसे बोलता है इनमें से कुछ स्टूडेंट्स नहीं हैं, ठीक है, तो हम बोलेंगे अच्छा, पर क्या ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बोलोगे कि ये चीज गलत बोल रहा है? नहीं, क्योंकि हमें खुद नहीं पता। हमें पता है कि इन सब स्टूडेंट्स में से ये हिस्सा, मतलब ये जो सभी लोग हैं, आप सभी, इनमें से ये लोग तो स्टूडेंट्स हैं, स्टेटमेंट ने बोल दिया, पर इनके बारे में हम कोई टिप्पणी नहीं करेंगे, ना ही ट्रू उसमें मतलब कि फॉलो वाली बात में डेफिनेटली, और ना ही डेफिनेटली डज नॉट फॉलो वाली बात में। मतलब ये जो हिस्सा है, ये जो लोग हैं, ये स्टूडेंट्स हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। अगर कोई आके बोलेगा कि इनमें से कुछ स्टूडेंट्स नहीं हैं, तो आप इस बात को पूरी पक्की तौर पे गलत नहीं कहेंगे, पर लॉजिकल तौर पे गलत कह देंगे। समझ में आई बात? समझ में आई बात? चलिए इधर देखते हैं, समझ में आएगा। क्वेश्चन पहला ये है, तो पहले क्वेश्चन का स्टेटमेंट का हम सबसे पहले डायग्राम बनाते हैं। No word is letter, word का कोई भी हिस्सा लेटर में नहीं होगा। ऑल लेटर्स आर अल्फाबेट्स, ये सभी लेटर अल्फाबेट में है। सम वॉवल्स आर अल्फाबेट, कुछ वॉवल अल्फाबेट में है, ठीक। आगे देखिएगा, पहला कंक्लूजन क्या फाइंड करना है कि पक्की तौर पे फॉलो नहीं करेगा। कुछ अल्फाबेट वॉवल ना हो ऐसी संभावना है। अल्फाबेट ये है, वॉवल ये है, अल्फाबेट का ये हिस्सा वॉवल से क्या रिश्ता रखता है हमें खुद नहीं पता, तो हाँ ऐसा तो हो सकता है, ये बात तो सही है, तो ये तो आंसर नहीं होगा। Some alphabets are not words, alphabet का कुछ हिस्सा वर्ड्स में नहीं है, ये बात भी सही है भाई, अल्फाबेट का ये वाला हिस्सा कभी भी वर्ड में नहीं जाएगा, सही बात है। तीसरा देखिए, कोई भी लेटर वर्ड नहीं है।
लेटर का कोई भी हिस्सा वर्ड में नहीं है, ये बात भी सही है। No alphabet is a letter, कोई भी अल्फाबेट, पूरा ये जो अल्फाबेट है ना, ये लेटर में नहीं होगा। हम बोलेंगे अरे एक तुमने कर दी ना गलत बात, अभी अभी तो बोला था आप में से कुछ स्टूडेंट्स है, अब आके क्या बोल रहे हैं, इनमें से कोई भी स्टूडेंट नहीं है, बिल्कुल पक्की तौर पर गलत बात है। तो ये क्या कह रहे हैं, no alphabet is a letter, alphabet का कोई भी हिस्सा लेटर में नहीं होगा। हम बोलेंगे अरे ये है तो हिस्सा, बिल्कुल सही, ये बिल्कुल गलत बात कर रहे हो आप, तो यही हो जाएगा हमारा आंसर। हम बोलेंगे, हम श्योरिटी के साथ बोलते हैं ये गलत है। All vowels being letter is a possibility, ये सभी वॉवल्स इस लेटर में आ जाए पॉसिबल है, हाँ है, दोनों अलग अलग बैठे हैं ना, लीजिए पॉसिबिलिटी। समझ में आई बात? आई होप आपकी ये क्लियर क्लियर हुई होगी चीज़। और ये अच्छा खासी क्वेश्चन है, प्री के लिए तो मैं नहीं बोलूँगी बट मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्री में भी आ सकता है, संभावना पूरी रहती है हर चीज़ की आने की। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, ये क्वेश्चन कीजिए। अब पहले वाला मैंने बहुत आराम से प्यार से सिखाया है, अब ये वाला आप बहुत आराम से प्यार से करेंगे और हम इसे बहुत अच्छे से नहीं सिखाएंगे। अब जल्दी से करिए। चलिए फिर चलते हैं। यहाँ पे सभी लोग यहाँ पे आंसर दे रहे हैं और सभी आ चुके हैं, जैसे गगन, श्रेया, एरविन, मोहन, खुशबू और अवंतिका सभी आ चुके हैं। चलिए फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं आंसर करना, ठीक है। सम कप्स आर टी, तो कप्स का कुछ हिस्सा टी में आ जाएगा। ऑल टी आर प्लेट्स, ये सभी टी आ जाएंगे आपके प्लेट्स में। फिर बोलते हैं नो प्लेट्स इज स्पून, कोई भी प्लेट स्पून में नहीं होगा। ये लीजिए पहला कंक्लूजन। हमें क्या देखना है, हमें डेफिनेटली डज नॉट फॉलो देखना है। नो टी इज स्पून, कोई भी टी स्पून में नहीं होगी। हाँ नो का रिलेशन है ना, को, कोई भी टी नहीं आएगी, ये तो सत्य बात है, गलत कहाँ है। Some cups are plates, cups का कुछ हिस्सा प्लेट में है, हाँ है, ये भी सही बात है। सभी प्लेट कप हो जाए एक संभावना है, ये सभी प्लेट इस कप के अंदर आ जाए संभावित है, हाँ है, ये आके यहाँ पे बैठ जाएगा, कोई नहीं रोक रहा, ये भी सही बात है। सभी स्पून टी है, ये सभी स्पून इस टी के अंदर है क्या? अभी अभी इन्होंने बोला था कि ये कोई भी स्पून इस प्लेट में नहीं जाएगा और इस प्लेट के अंदर ये पूरा टी है, मतलब इन दोनों की नो एंट्री है। ये बोल रहा है भाई सभी स्पून टी में है, ये बात हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बोलेंगे कि ये गलत है, इसलिए यही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। आई बात समझ? नेक्स्ट, मैम आपने सिलॉक्स बहुत अच्छे से क्लियर कर दिए हैं, ये सब आपकी वजह से हुआ बहुत। और क्या कह रहे हैं आप, रियल में बहुत अच्छे से स्टडी कराते हो और मैम हमारा सिलेक्शन इस बार हो जाएगा और होना ही चाहिए क्योंकि मुझे आप लोगों के सिलेक्शन से बहुत मतलब है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं रात को 10 बजे खड़े होके बीइंग अ फीमेल फैकल्टी यहाँ पे पढ़ा रही हूँ और तो उसके पीछे मेरा कोई मोटिव है, ठीक है। यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स ने मुझे ज्वाइन किया है, मैं चाहती हूँ कि उसमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स का इसी ही साल सिलेक्शन हो। आईबीपीएस आरआरबी से मुझे बहुत ज़्यादा आपकी उम्मीद है क्योंकि आरआरबी एक ऐसा एग्ज़ाम रहेगा जो आपको जनवरी में ही रिजल्ट दे देगा और आपका अलॉटमेंट हो जाएगा। और मेरे पास भी जल्दी जल्दी मैसेजेस आएंगे आपके, मतलब आपके स्क्रीनशॉट्स स्टेटस के, ठीक है। चलिए ओके, चलिए Our first statement is some good are tax, कुछ गुड टैक्स में आ गए। सम रेट इज डील, अब रेट और डील नहीं दिख रहे, इसे एक बार के लिए इग्नोर कर दीजिए। ऑल टैक्स इज लेस, ये सभी टैक्स लेस में आ जाएंगे। नो लेस इज रेट, कोई भी लेस रेट में नहीं आएगा, तो रेट को बिठाया अलग और कोई भी लेस रेट में नहीं आएगा। नाउ एक स्टेटमेंट जो हमने छोड़ा था उसे भी यूज कर लेते हैं। सम रेट इज डील, रेट का कुछ पार्ट डील में है। ओके, पहला कंक्लूजन क्या फाइंड करना है, डेफिनेटली डज नॉट फॉलो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होनी चाहिए तभी ही गलत करना, आ, मतलब तभी आप आंसर करना वो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ गलत होना चाहिए। कुछ गुड रेट नहीं है, अब देखिए गुड का कुछ हिस्सा रेट में नहीं है, हाँ गुड का ये हिस्सा कभी भी रेट में नहीं जाएगा क्योंकि इसकी यहाँ से नो एंट्री है। जब इसका कोई भी हिस्सा इसमें नहीं जाएगा तो भाई कुछ ही, कोई सा भी हिस्सा उठा लो कभी भी इसमें नहीं जाएगा, और ये वाला हिस्सा तो भाई गुड का भी है, ये बात तो सही है। नो टैक्स इज रेट, अच्छा टैक्स यहाँ है रेट यहाँ है, हाँ टैक्स कभी भी रेट में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, ये बात तो सही है। तीसरा, कुछ लेस डील है, लेस का कुछ हिस्सा इस डील के अंदर है क्या? अब देखो बहुत ध्यान से, यहाँ पे आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, आप देखो बहुत ध्यान से देखना। ये बोल रहे हैं सम लेस आर डील, देखो लेस इधर बैठा है डील इधर बैठा है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपका ले लेती हूँ, आप में से दो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, ममता है और सोनू है। ममता कहीं बैठी है, सोनू कहीं बैठे हैं, हमें नहीं पता ये दोनों का क्या, ये दोनों फ्रेंड्स हैं कि एनिमीज हैं, हमें नहीं पता, कुछ नहीं पता। अब मैं आके आपको कहूँ ये दोनों फ्रेंड्स हैं तो आप बोलेंगे गलत तो हो तुम, पर मैं पक्की तौर पे नहीं कह सकता कि तुम गलत हो। क्यों कहोगे ऐसे? क्योंकि तुम्हें खुद नहीं पता भाई इन दोनों का क्या रिश्ता है, है ना। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे है। जब ये जो एल है आपका, सॉरी और हमारा लेस था, सम लेस, हाँ ये जो लेस है, लेस इधर बैठा है, डील इधर बैठा है।
इन दोनों में अगर कोई रिश्ता नहीं दिखता और ये कहते कि कुछ, अ, लेस डील में है, जैसे हमें इन दोनों का अभी रिश्ता पता नहीं है, एक इनडायरेक्ट रिश्ता है, वो मैं बताऊंगी अभी आपको। यहाँ पे ये कह रहे हैं कुछ लेस डील नहीं है, सॉरी डील है, लेस का कुछ हिस्सा डील में है। ये कब होता? जब हमें कुछ ओवरलैपिंग दिखती, लेस का कुछ हिस्सा डील में दिखता, ऐसा होता तभी हम इसे बोलते हैं हाँ भाई ये सही है। पर क्या आप इसे गलत बोल सकते हैं? आप बोलेंगे भाई ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ ये गलत है, इस पे तो हम कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, क्योंकि हमें इतनी बात बहुत अच्छे से पता है कि डील का ये हिस्सा कभी भी लेस में नहीं जाएगा। पर, पर लेस और डील का जो ये हिस्सा है, ये जो पूरा लेस है और डील का जो ये हिस्सा है, क्या रिश्ता रखता है ये हमें खुद नहीं पता। भाई इनका सम का भी हो सकता है, नो का भी हो सकता है, और ऑल का तो ऑल का नहीं होगा, मतलब ऑल का इस साइड से तो हो सकता है, ये जो लेस है इस साइड से ऑल का हो सकता है, बट इस साइड से नहीं होगा क्योंकि ये हिस्सा कभी नहीं जाएगा। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती है, ऑलरेडी हम कर चुके हैं, after doing lots of practice आपको ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और अच्छी तरीके से। ये बोल रहे हैं कुछ लेस डील है, हम बोलेंगे तुम, अ, अ, सही तो मैं तुम्हें नहीं कहूँगी, पर पक्की तौर पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ गलत भी नहीं कहूँगी, मुझे नहीं पता। ठीक है, तो इसे हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ डेफिनेटली निश्चित रूप से गलत नहीं कह सकते। ठीक है, नीचे देखिए, इसको नहीं छुएंगे, ये नहीं होगा answer. Some good are rate, good का कुछ हिस्सा रेट में है, इसके बारे में भी हमें नहीं पता, भाई हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, पक्की तौर पे गलत कैसे कर दूं। नीचे सभी डील लेस में आ जाए एक पॉसिबिलिटी है, ये सभी डील इस लेस के अंदर आ जाए, जो अभी अभी मैंने आपको एक बात बताई थी, देखो बहुत ध्यान से, ये बोल रहे हैं ये सभी डील इस लेस में आ जाए पॉसिबिलिटी है। हम बोलेंगे चलो लेके जाते हैं ना, इसे लेके गए उठा के, अरे पर ये जो हिस्सा है ये तो रेट में है, रेट का कोई भी हिस्सा, मतलब रेट का कुछ भी हिस्सा उठा लो कहीं से भी, कभी भी लेस में नहीं जाएगा। और जब रेट का ये हिस्सा रेट का ही है, ये भी लेस में कभी नहीं जाएगा, इसकी हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। ये बोल रहे हैं ऐसी भी संभावना है कि सारा का सारा डील इस लेस में जाके बैठ जाए, तो हम बोलेंगे नहीं नहीं नहीं, ऐसी कभी संभावना हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये हिस्सा तो कभी जाएगा ही नहीं। मतलब ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ हम राइट टिक करेंगे कि ये डेफिनेटली डज नॉट फॉलो होगा। समझ में आई बात? ये वाला डेफिनेटली डज नॉट फॉलो नहीं है, लॉजिकली डज नॉट फॉलो है। ये वाला डेफिनेटली नहीं है, बट हाँ लॉजिकली अगर बोले तो ये फॉलो नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पे हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि तुम गलत हो और इसलिए हमने इसे टिक कर दिया। समझ में आया डिफरेंस क्या हुआ? मेरा मेन मकसद यहाँ पे आके बस क्वेश्चंस करा के जाना नहीं है। यहाँ पे अगर आई हूँ तो चार कॉन्सेप्ट आप सीख के ही जाएंगे। हर एक क्वेश्चन के साथ एक अगर कॉन्सेप्ट भी आपने सीख लिया तो प्रैक्टिस आपका काम है। वो प्रैक्टिस में आपके कॉन्सेप्ट जब ऐड हो जाएंगे तो आपका आंसर कभी भी रॉन्ग नहीं जाएगा। ठीक है, स्पीड आपकी खुद से आएगी, पर जो कॉन्सेप्ट होता है वो मैं यहाँ पे आपको सिखा रही हूँ, तो ये आप हमेशा याद रखिएगा। <laughs> चलिए नेक्स्ट, इसमें और क्लियर हो जाएगा हर एक क्वेश्चन, बहुत बेहत, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस है। It's okay, sorry ma'am wrong हो गया, इट्स ओके।
Your way of teaching and solve me. Thank you. <laughs> चार नहीं चालीस सिखाए ये है अपने मैम। अरे वाह, क्या बात है, आज इतनी, इतना कैसे सब लोग, इसलिए तो हमारी फेवरेट है ये मैम। यस मैम, आपसे बहुत कुछ सीखा है मैं, और सब लोग स्टार्ट हो गए तारीफ के, मतलब तारीफ ही तारीफ हो रही है यहाँ पे। <laughs> लो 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 लो। <laughs> चलिए, ये रिपीटेड क्वेश्चन है क्या? नहीं, रिपीटेड कहाँ है, ये हो चुका है मैम। थैंक यू नुपुर। ये क्वेश्चन हो गया है, तो चलिए आगे चलते हैं। ठीक है, ये लीजिए, ये वाला क्वेश्चन कीजिए। ओके, इतनी तारीफ कर रहे हैं तो सबसे पहले तो शुक्रिया इसका भी भाई, ये भी एक तरीके से जब आपको कोई, जब हम आपको मोटिवेट करते हैं, आपकी कोई अच्छी चीज़ देखते हैं और मोटिवेट करते हैं तो अ, बहुत खुशी होती है और एक, अ, आती है अंदर से एक स्पिरिट आती है कि हाँ अब करना है, ये निकालना है किसी भी हाल में। तो जहाँ जब यहाँ पे आप लोग को कोई कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है या फिर आप इतनी जो तारीफ़ कर रहे हैं तो, <laughs> तो मुझे भी अच्छा लगता है। ठीक है, ये द-, मैं ऑनेस्ट रहती हूँ हमेशा, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मेरी तारीफ़ होती है, पर अब, अब हो गई है बहुत, और थैंक यू एवरीवन, अ, इसके लिए। अब हम थोड़ा कॉन्सेप्ट भी देख लेते हैं और जल्दी से अब इसका आंसर भी कीजिए। और, और, और भाई लाइक्स इतने कम क्यों हैं? 600 प्लस यहाँ पे व्यूअर्स हैं और 300, ये 300 और बच्चे कौन हैं जो यहाँ पे बैठे हुए पढ़ तो रहे हैं पर लाइक नहीं कर रहे? प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ओ गॉड, मैं इस लाइव चैट को फिर से रिप्ले करके देखने वाली हूँ, ठीक है? मैं भी आपकी जैसी ही हूँ, मुझे भी तारीफ बहुत पसंद है। ओके, चलिए अब आ जाते हैं इस क्वेश्चन पे। नो नाइट इज डे, कोई भी नाइट डे में नहीं होगी, तो नाइट को रखा यहाँ और डे को रखा यहाँ, और कोई भी नाइट डे में नहीं होगी। ऑल नाइट इज नून, ये सभी नाइट नून में आ जाएंगे। Then they are saying no evening is summer, evening और समर यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं, छोड़ दीजिए इस लाइन को। सम इवनिंग इज नून, इस लाइन को यूज कीजिए, इवनिंग का कुछ हिस्सा नून में आ जाएगा, ये लीजिए आ गया। अब ये क्या कह रहे थे, कोई भी इवनिंग समर नहीं होगा, तो नो देखते ही दोनों वेन बन जाएंगे अलग अलग, और समर को मैं यहाँ बिछा रही हूँ, और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मेंस लेवल का क्वेश्चन है ये, तो कोई भी इवनिंग समर में नहीं होगा। डन, सॉरी, नो इवनिंग, हाँ ठीक है ठीक है, चलिए फिर आगे चले।
ओके, पहला कंक्लूजन क्या फाइंड करना है हमें? Definitely does not follow, 100% surety होनी चाहिए कि ये गलत है तभी सही करना, तभी राइट करना। All day being noon is a possibility, ये सभी डे इस नून में आ जाए पॉसिबल है, लेके आके देखो पॉसिबिलिटी बोली है, इस ये यहाँ पे नाइट में तो नहीं आ पाएंगे लेकिन नून के इस हिस्से में आके बैठ जाए कहीं भी, कोई रोक रहा है? कोई नहीं रोक रहा ना, हो तो सकता है ना, क्योंकि हमें खुद नहीं पता कि भाई डे का नून के इस हिस्से से क्या रिश्ता है। तो हाँ ये तो सही बात है, गलत नहीं है। कुछ नाइट इवनिंग है, नाइट का कुछ हिस्सा इस इवनिंग में है क्या? दोनों अलग अलग बैठे हैं, हमें क्या पता, पर ये क्या 100% श्योरिटी के साथ गलत कर दोगे? नहीं, कभी नहीं करेंगे, क्योंकि हम बोलेंगे भाई हमें पता ही नहीं है। जब पता नहीं है तो 100% श्योरिटी के साथ ना ही सही करेंगे और ना ही गलत करेंगे। छोड़ दीजिए इसे भी। सभी नाइट समर हो जाए एक संभावना है, ये सभी नाइट इस समर के अंदर जाके बैठ जाए ऐसा संभावित है। अरे भाई इन दोनों में कोई रिश्ता ही नहीं है। हाँ क्यों नहीं संभावित है, है। सभी नून समर हो जाए इज अ पॉसिबिलिटी, ये सभी नून इस समर में आ जाए, आके बैठ जाए, पॉसिबल है। बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। ये बोल रहा है ये सभी नून, ये पूरा नून इस समर में आके बैठ जाए, ये पॉसिबल है। तो हम बोलेंगे भाई डायरेक्ट रिश्ता तो नहीं दिख रहा, बट एक इनडायरेक्ट रिश्ता जरूर है। इवनिंग का कोई भी हिस्सा समर में नहीं जाएगा, इवनिंग का कोई भी नहीं जाएगा तो कुछ भी नहीं जाएगा, कोई सा भी उठा लो पार्ट। तो भाई ये पार्ट इवनिंग का कभी भी समर में नहीं जाएगा और ये पार्ट तो नून का भी है, मतलब नून का ये हिस्सा कभी भी समर में नहीं जाएगा। और ये क्या बोल रहे हैं कि भाई ऐसी भी एक संभावना है कि ये पूरा का पूरा नून इसमें जाके बैठ जाए। हम बोलेंगे भाई ये तो कभी जाएगा ही नहीं, तो ये संभावना तो बिल्कुल गलत है, 101% गलत है। तो ये हो गया बिल्कुल सही आंसर। समझ में आया लॉजिक? चलिए फिर आगे चलते हैं। तो डी हो जाएगा आपका answer. Now it's the time कि अब हम थोड़ा क्वेश्चन चेंज करते हैं और अब आएगा logically does not follow. Logically does not follow मतलब जिस बात पे आपको 100% आपको लग रहा है कि भाई ये इसके बारे में मुझे पता नहीं है, मैं श्योरिटी के साथ इसे सही नहीं कर सकता, श्योरिटी के साथ इसे सही नहीं करूंगा, तो वो फॉलो जो लॉजिकली डज नॉट फॉलो हो जाएगा। ठीक है, हर एक वो कर, हर एक कंक्लूजन जिसमें आपको आ, खुद नहीं पता कि आंसर क्या हो सकता है या फिर क्या ये बात पूरी तरीके से गलत है या पूरी तरीके से सही है, जब आपको खुद नहीं पता तो वो वाला कंक्लूजन आप लॉजिकली डज नॉट फॉलो की कैटेगरी में डाल देंगे। समझ में आई बात? ये वाला कीजिए फिर हम बताएंगे। और एक बार इस वीडियो के लिंक को अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर कर देंगे और इस वीडियो को दिल से लाइक भी कर देंगे। भाई 700 से ऊपर तो हमें करने ही है, जल्दी से कीजिएगा।
हाय मधु, हम किसी को नहीं भूलते, एक एक नाम याद रहता है हमें। चलिए, सभी टेबल फैन हैं तो ये सभी टेबल फैन में आ गए। सम फैंस आर चेयर, कुछ फैन चेयर में हैं। नो टेबल इज डेस्क, तो नो दिखाए तो दोनों अलग अलग बैठ जाएंगे, कोई भी टेबल डेस्क में नहीं होगी। पहला कंक्लूजन, एक सेकेंड, पहला conclusion, all chairs can be fans, सभी चेयर इस फैन में हो सकते हैं। हाँ लेके आइए ना, कोई रोक रहा है नहीं रोक रहा है, ये बात तो सही है, गलत कहाँ है। सभी फैंस डेस्क में हो सकते हैं, ये सभी फैन इस डेस्क के अंदर जा सकते हैं, क्या गलत बात है? ये सभी फैन, ये बोल रहे हैं सभी फैन डेस्क में जा सकते हैं। अरे सब में से ये भी तो आ रहा है, ये तो कभी नहीं जाएगा डेस्क में, तो ये बात तो गलत है, इसलिए ये आंसर हो जाएगा। और देखते हैं आगे भी देख लेते हैं, और तो कोई नहीं है। Some fans can not be desk, कुछ फैंस डेस्क में नहीं है। हाँ फैन का फैन का ये हिस्सा डेस्क में नहीं है, सही है। Some chair can be desk, chair का कुछ हिस्सा डेस्क में हो सकता है। हाँ चेयर का ये हिस्सा या फिर ये हिस्सा, कोई सा भी हिस्सा डेस्क में हो सकता है। Some chair can be table, और कुछ चेयर टेबल में आ सकती है। हाँ दोनों में एक रिश्ता ही नहीं पता, बनाई लगाई है ना पॉसिबिलिटी। तो ये आपका सेकंड हो गया आंसर। आई होप आपको लॉजिकली डज नॉट फॉलो समझ में आया होगा। मतलब आपको गारंटी तो नहीं है कि ये गलत है, फिर भी आप उसे गलत कर दोगे। समझ में आई बात? मतलब आपको ये नहीं पता कि ये सही है पूरी तरीके से या गलत है, तो वो लॉजिकली डज नॉट फॉलो में आ जाएगा। ठीक। <coughs> तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं ये आपको बोलूँगी कि ये सब हम मेंस लेवल के क्वेश्चंस कर रहे हैं। अभी तक जो भी सीरीज थी, हमें बिगिनर से प्रो बनना है, तो भाई प्रो लेवल के क्वेश्चंस तो करने पड़ेंगे। हर सेशन में आपको मैंने बिगिनिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी कराए हैं, साथ ही साथ प्रो लेवल के क्वेश्चंस भी कराए हैं। These questions are of pro level. जल्दी देखिए। <laughs> इस बार सिलेक्शन होगा तो सक्सेस आपको डेडिकेट करेंगे, डेडिकेट करना ही होगा और सिलेक्शन भी होना चाहिए, है ना। थैंक यू। चलिए फिर आ जाइए। कुछ इंग्लिश हिंदी है, इंग्लिश का कुछ हिस्सा हिंदी में आ जाएगा। सभी इंग्लिश संस्कृति है, संस्कृत है सॉरी, सभी इंग्लिश संस्कृत में आ गए।
No Hindi is language, तो दोनों को अलग अलग बिछा देंगे। ये लीजिए, कोई भी हिंदी लैंग्वेज में नहीं होगा। पहला कंक्लूजन, सभी इंग्लिश हिंदी हो सकते हैं। ये सभी इंग्लिश हिंदी में हो सकते हैं, हाँ हो सकते हैं, सही बात है ये तो। All Hindi can be Sanskrit, ये सभी हिंदी संस्कृत में हो सकते हैं, सही बात है। कुछ संस्कृत इंग्लिश है, संस्कृत का कुछ हिस्सा इंग्लिश में है, हाँ जी ये वाला हिस्सा है। Some English can be language, English का कुछ हिस्सा लैंग्वेज में हो सकता है, हाँ इंग्लिश का ये वाला हिस्सा लैंग्वेज से क्या रिश्ता रखता है हमें खुद नहीं पता, इसलिए होने को कुछ भी हो सकता है। आ, इसका कुछ हिस्सा इसमें हो सकता है, सही बात है। सभी संस्कृत मतलब यही बचा, यही गलत होगा। All Sanskrit can be language, ये सभी संस्कृत लैंग्वेज हो सकती है, तो बोलेंगे भाई अब तुम गलत हो गए, क्योंकि लैंग्वेज जो संस्कृत का ये पार्ट है जो हिंदी के साथ कॉमन है ये कभी भी लैंग्वेज में नहीं जाएगा, इसलिए यही हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब चलिए ये आप करेंगे अब होमवर्क में और कमेंट सेक्शन में आंसर भी देंगे और, और भी बताएंगे सेशन कैसा लगा आपको। अब मैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस पे आ रही हूँ, ये सारे आपको करने हैं, these are your homework questions. मैंने चाह रही थी कंटेंट देना, नाउ इट्स द टाइम हम करेंगे कोडेड syllogism. अब ये क्या है भाई, कोडेड syllogism में ये क्या होता है, हम इसे वो भी नहीं करते आगे पीछे और ये खुद हो जाता है, एक सेकेंड, ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं। कोडेड syllogism में अब हम क्या करने वाले हैं। कोडेड syllogism क्यों इंपॉर्टेंट है आपके मेंस के लिए, स्पेशली rrb po मेंस और rrb clerk मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ibps po मेंस 24 जो तारीख को हुआ था, इसी ही साल हुआ था, उसका मेंस जनवरी में हुआ था। उसमें कोडेड syllogism से 3 क्वेश्चंस पूछे गए थे, उसमें ओनली अ फ्यू वाले क्वेश्चंस भी थे। तो यहाँ पे आज हम देखने वाले कोडेड syllogism होते कैसे हैं, तो चलिए देखते हैं। इसमें इन्होंने कहा कि भाई कुछ कोडिंग दे दी गई है, इससे ऊपर वो कुछ एक सेंटेंस काफी बड़ा देंगे, उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देना, इस पे आ जाना आप। ए एच बी का मतलब सभी ए बी है, ए एच बी का मतलब कुछ ए बी है, ए परसेंट बी का मतलब वही, मतलब कोडेड इनइक्वालिटी की याद सी आ गई। बट यहाँ पे कोई मैजिक बॉक्स नहीं बनेगा, बट यहाँ पे मैजिक बॉक्स की जगह हम क्या बनाएंगे, हमारा पुराना वाला वेन डायग्राम ही बनाएंगे और उसी के थ्रू आंसर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बोलते हैं कि इतने सारे इन्होंने क्या दिए, स्टेटमेंट्स दिए हैं, ठीक है, 3 statements, we have 3 statements. Now litchi hash orange, hash means what? They have said that A hash B means some A is B, it means some litchi are in orange, है ना। तो कुछ लीची ऑरेंज में आ गए, दैट इज इट। फिर ऑरेंज पे जाइए, ऑरेंज एट टू एप्पल। अच्छा, एट का मतलब क्या है कि सभी A, all A is B, सभी ए मतलब कि आगे वाला एलिमेंट, आगे वाला वेरिएबल सबका सब बी के अंदर आ जाएगा। ऐसे ही सभी ऑरेंज एप्पल में आ जाएंगे, एट का मतलब यही है। तो यहाँ पे यही कर दीजिए, ये सभी ऑरेंज एप्पल में आ गए। एप्पल एंड कीवी, एंड मतलब क्या है, एंड मतलब some A is not B, मतलब कुछ एप्पल कीवी में नहीं होंगे। तो एप्पल का कुछ हिस्सा, जैसे ये नो या नॉट दिखे, दोनों मैन को पहले तो आप अलग अलग बिठाइए, है ना, और कुछ एप्पल का हिस्सा कभी भी कीवी में नहीं होगा, ठीक। हाँ, एप्पल एंड का मतलब ये हो गया। हम्म, अब देखो वो एक नोट डालेंगे यहाँ पे, नोट। अब नोट में ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होगी, वो आपको यहाँ पे तो डॉलर का मतलब पॉसिबिलिटी केस है, वहाँ पे वो एक पूरी लंबी चौड़ी लाइन लिखेंगे। वो ऐसा बोलेंगे कि भाई जब भी किसी सिंबल के साथ डॉलर का उपयोग होगा तो इसका मतलब इस सिंबल की तो की जो बात ऊपर कही गई है वो तो आप मानेंगे ही, बट उसके साथ इज अ पॉसिबिलिटी भी लगा देंगे, मतलब कि संभावना लगा देंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, पहला कंक्लूजन क्या है, एप्पल एट लीची। एट मतलब सभी एप्पल, मतलब सभी, ऑल, एट का मतलब क्या हो गया, ऑल, मतलब कि सभी एप्पल लीची में है। तो ये सभी एप्पल लीची में दिख रहे हैं क्या? गलत है ना, ये तो गलत है। बोलेंगे हमें क्या पता भाई, डेफिनेटली पूछ रहे हो। लीची हैश डॉलर, अब देखिए हैश का मतलब तो हमें पता है, हैश मतलब सम, हैश मतलब सम है, बट डॉलर लगा दिया साथ में मतलब पॉसिबिलिटी, मतलब ये क्या कहना चाह रहे हैं वो आपको पूरा नोट में लिख के भी देगा, फॉर एग्जांपल दिस, और एग्जांपल के बाद लिख के देगा। जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो ये सब चीजें एड ऑन होंगी उसमें। अब यहाँ पे इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, हैश का मतलब है सम ए आर बी, यहाँ पे हो जाएगा सम लीची इज एप्पल, ठीक है, some litchi are apple, some litchi are apple, इसके आगे लगा देंगे इज अ पॉसिबिलिटी, ठीक है। लीची का कुछ हिस्सा एप्पल में आ जाए एक पॉसिबिलिटी है। तो देखो लीची यहाँ पे है, एप्पल यहाँ है, हम बोलेंगे भाई लीची का कुछ हिस्सा एप्पल में ऑलरेडी है और इस पे हमें हंड्रेड परसेंट श्योरिटी भी है। तुम बोल रहे हो इस पे शक कर रहे हो, डाउट कर रहे हो, मतलब बोल रहे हो कि ये एक संभावना है। दिस इज नॉट अ संभावना, this is not a possibility, this is a definite case and, uh, हम इस पे डेफिनेटली, uh, इसे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ बोलेंगे ऐसी ये सच है, सत्य है, ठीक है। तो ये भी हो जाएगा गलत। समझ में आई बात? हमारा पुराने ही कॉन्सेप्ट है, बस उसे थोड़ा सा इन लोगों ने ट्विस्ट कर दिया है इस रूप में देके, दैट्स इट। वरना कॉन्सेप्ट जो हमने अभी तक सीखे हैं सब वो ही लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों ही क्या हो गए, गलत हो गए, इससे आंसर हो जाएगा neither first nor second follows. Next question, जल्दी से करेंगे इस क्वेश्चन को। <coughs> मधु का सही हुआ है, वेरी गुड, और सभी का सही हुआ है, हंसने वाले इमोजीज भेज रहे हैं। चलिए फिर यहाँ पे मोहल्ला, बालकनी, मार्केट ये सब आ चुका है, ठीक है। मोहल्ला एट होम, यहाँ पे हमारे पास वी हैव थ्री स्टेटमेंट्स। मोहल्ला एट होम, एट का मतलब क्या है जी? एट का मतलब ऑल है, मतलब कि सभी मोहल्ला घर में होगा, सभी मोहल्ला होम में होंगे, ऐसा कभी ना हो, है ना। सभी मोहल्ला इस होम में आ गए, ओ गॉड, ठीक। अब होम पे पहुंच जाओ। अब यहाँ पे क्या है, balcony percent home, balcony percent home, percent मतलब नो, मतलब कि कोई भी बालकनी होम में नहीं होगी, मतलब नो लग गया तो दोनों अलग अलग बैठेंगे। ये लीजिए, सारी उल्टी बात कर दी इन्होंने, बालकनी भी नहीं होगी घर में, लो कर लो, ठीक। आगे मार्केट हैश मोहल्ला, हैश मतलब कुछ, मतलब कुछ मार्केट मोहल्ले में होंगे, तो मोहल्ले के अंदर से निकाल लीजिए मार्केट, ये लीजिए, ये आ गया मार्केट, गॉट इट। <coughs> ओके, पहला कंक्लूजन, बालकनी हैश और डॉलर, ये भी लगा दिया है डॉलर, ठीक है। मार्केट, इस डॉलर का मतलब तो पॉसिबिलिटी है ना, मतलब ये क्या कह रहे हैं, हैश मतलब होता है सम, और जब सम के साथ इन्होंने पॉसिबिलिटी वाला मार्क लगा दिया, इसका मतलब होता है some balcony are market is a possibility, कुछ बालकनी मार्केट में हो एक संभावना है। तो मार्केट का, बालकनी का कुछ हिस्सा इस मार्केट में आ जाए, ऐसा कभी संभावित है? हाँ है, क्यों नहीं है भाई। बालकनी का कोई भी हिस्सा या कुछ भी हिस्सा मार्केट के इस हिस्से में तो नहीं दिखेगा, है ना, ये तो कंफर्म है। लेकिन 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 मार्केट के इस हिस्से में आ जाए तो कोई रोक रहा है क्या? कोई नहीं रोक रहा, क्योंकि हमें खुद नहीं पता इनका रिश्ता, तो ये सही हो जाएगा। समझ में आई बात? दूसरा देखिए, home hash dollar market, hash और डॉलर, पहले हैश, हैश का मतलब कुछ होम मार्केट में होंगे, ये भी एक संभावना है बोल रहे हैं। कुछ होम मार्केट में हो एक संभावना है, हम बोलेंगे ये संभावना नहीं है, डाउट क्यों कर रहे हो ये बोल के, ये तो सच्चाई है, सत्य है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि कुछ मार्केट, कुछ होम मार्केट में है, कुछ मार्केट होम में है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। Only conclusion first follow. I hope आपको समझ में आएगा कोडेड syllogism कैसे होते हैं। अब आपको प्रैक्टिस करनी है लगातार, आ, दे दनादन बस प्रैक्टिस कीजिएगा। ये आपके सभी टाइप्स के क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे कराए हैं, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा।
जो इसकी एक जो बैच स्टार्ट हो रही है उसकी, उसमें सबसे अच्छी बात ये रहेगी, उसमें आपकी जो भी डाउट है जो यहाँ पे नहीं सॉल्व हो पाए आपके, काफ़ी लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन भी होती है, वहाँ पे वो सभी डाउट्स सॉल्व हो जाएंगे और आपको पता चलेगा कि भाई एक्चुअली क्या होता है ना, अगर हमारा वो जो डाउट है, अगर हमने आज उस क्वेश्चन पे वो डाउट नहीं, उस वो डाउट सॉल्व नहीं हो पाया, उसमें वो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी नहीं हो पाई, हम बार बार उस चीज़ में फंस रहे हैं, इट मीन्स क्या होगा, आप हर बार उस कॉन्सेप्ट में फंसेंगे, उस क्वेश्चन में, उस टाइप के क्वेश्चन में फंसेंगे। जब आपको वो डाउट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा तभी आपको ऐसा लगेगा हाँ अब ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाए मैं आराम से कर दूंगा। चलिए अब करते हैं रिवर्स syllogism. और रिवर्स syllogism पे जाने से पहले ए, हम लॉजिकल फॉलो वाले जो क्वेश्चन छोड़ दिए थे वो भी कर लेते हैं। तो ये वाला एक क्वेश्चन आपको देती हूँ, जिससे कि यहाँ पे जल्दी से करेंगे आप लोग, जल्दी से करेंगे इस क्वेश्चन को, कराया जाए। चलिए आइए। सम क्रिकेट इज फुटबॉल, कुछ क्रिकेट फुटबॉल में आ गए। ऑल टेनिस इज फुटबॉल, ये सभी टेनिस फुटबॉल में आ गए। ऑल वॉलीबॉल इज क्रिकेट, ये सभी वॉलीबॉल क्रिकेट में आ गए। ठीक, पहला कंक्लूजन सब पॉजिटिव दिख रहा है। ओके, कुछ वॉलीबॉल टेनिस हो सकते हैं, वॉलीबॉल का कुछ हिस्सा टेनिस में हो सकता है, हाँ हो सकता है, दोनों अलग अलग बैठे हैं। कुछ टेनिस क्रिकेट हो सकते हैं, टेनिस का कुछ हिस्सा क्रिकेट में हो सकता है, हाँ दोनों अलग बैठे हैं, हो सकता है। सभी क्रिकेट फुटबॉल हो सकते हैं, इसे यहाँ पे लेके जाइए, हाँ हो सकते हैं। कुछ फुटबॉल क्रिकेट हो सकते हैं, फुटबॉल का कुछ हिस्सा क्रिकेट हो सकता है। अब देखो इनने कर दी गलत बात, भाई मैंने बता दिया है मेरा नाम Sona Sharma है, अब उस पर आके बोल रहे हो शायद इनका नाम Sona Sharma है, तो क्या होगा, गलत होगा। तो यहाँ पे यही हुआ, हमें ऑलरेडी पता है कि भाई फुटबॉल का कुछ हिस्सा क्रिकेट में है, दिख रहा है भाई हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, उस पर तुमने क्या किया, डाउट किया, पॉसिबिलिटी लगा दी, कैन भी लगा दिया, तो ये हो गया गलत, मतलब ये लॉजिकली डज नॉट फॉलो हो जाएगा। तो आपका भी यही आ रहा है, D will be the right answer. Ritika C कैसे किया आपने, सी तो सही है बेटा, सभी क्रिकेट फुटबॉल हो जाए, हो सकते हैं, तो ये सभी क्रिकेट इस फुटबॉल में जाके बैठ सकते हैं। समझ में आया, क्लियर? कुछ क्रिकेट वॉलीबॉल है, क्रिकेट का कुछ हिस्सा वॉलीबॉल में है, हाँ है, ये भी सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो लॉजिकली डज नॉट फॉलो समझ में आया? आई होप आप सभी को काफी मजा आया होगा सेशन में। रिवर्स syllogism का एक क्वेश्चन देख लेते हैं। अब मैं इसके लिए आपको यही बोलूंगी, आ, ये आपका क्वेश्चन है, ओके। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि सबसे अच्छी बात ये है कि आज मैंने आपको मेंस लेवल के क्वेश्चंस कराए, बट स्ट्रेंथ में आपकी कोई कमी नहीं हुई। आप उसे भी उसी तरीके से कर रहे हैं जैसे कि आप सोच के बैठे हैं कि भाई प्री तो हमारा निकलेगा, मेंस हमारा जॉब के लिए हमें मेंस निकालना ही होगा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सब यहाँ पे लगे रहे, क्योंकि आप में वो सीखने की इच्छा है कि भाई हर टाइप का क्वेश्चन हमें आना चाहिए। बिगिनर से प्रो बनना है तो हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर तो होना चाहिए और ये भी पता होना चाहिए किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। अब देखिए इसमें होगा क्या, यहाँ पे रिवर्स syllogism एक्चुअली आजकल ट्रेंड में नहीं है ऑनेस्टली। आजकल रिवर्स syllogism की जगह कोडेड syllogism पूछा जाता है। रिवर्स syllogism मतलब एक टाइम था जब देखा गया एक दो बार एग्जाम में, उसके बाद सब रिवर्स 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 करने लगे, ठीक है। और उसी की बहुत मैंने देखा है बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं। नहीं, ज़रूरत नहीं है इतनी प्रैक्टिस करने की, आपको बस कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। I don't think कि uh, कोई ऐसी चीज़ जो आजकल ट्रेंड में नहीं है वो एकदम से आ जाए। rrb po या फिर rrb clerk में तो मैं कोई भी सरप्राइज एक्सपेक्ट नहीं करती हूँ। sbi po और क्लर्क की एक अलग बात होती है, वो सरप्राइज देने में बहुत मशहूर है। बट rrb po या फिर आईबीपीएस भी कहूँगी मैं, ibps clerk भी ज़्यादा सरप्राइज देता नहीं है। अगर लास्ट ईयर का पेपर उठाएंगे तो ज़्यादा कुछ सरप्राइज नहीं दिया है उसने। हाँ, डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे, मैं ये नहीं कहूँगी कि वो ईजी क्वेश्चंस थे। एक बात और, एनालिसिस के टाइम मैंने ऐसा देखा है बहुत लोग ऐसे बोलते हैं अच्छा इसमें तो आपने इतने बना लिए होंगे, ये तो आपका ऐसा, जो वहाँ पे बैठता है स्टूडेंट उससे जाके अगर कोई पर्सनली पूछे तो वो बताएगा मैम, खुद स्टूडेंट्स बताते हैं मैम यहाँ पे तो ऐसा लगता है कि अच्छा ये वाला फॉर्मेट आया था फिर तो ये इजी होगा, पर वहाँ पे उस प्रेशर में जब हम कर रहे होते हैं तो कोई चीज़ इजी नहीं होती, ठीक है। तो जो आप, जो आपको लगता है ना कि अच्छा ये वाला फॉर्मेट था तो ईजी होगा, नहीं, वो बहुत ट्रिकी होता है। आईबीपीएस ऐसे ही आपको पेपर सेट करके नहीं दे देता है, वरना सभी फिर कट ऑफ फिर बहुत हाई जाए जाती। अगर कट ऑफ इसकी कम जा रही है तो उसके पीछे रीज़न है। ओके, चलिएगा ये कीजिए। अब देखो इसमें क्या होता है, कुछ नहीं होता है। देखो ये आएगा मेंस में, मेंस में आपके पास इतना टाइम होगा कि आपका वहां पे मेन मोटिव यही होगा कि मुझे अब किसी भी तरीके से इतने नंबर लाने ही लाने हैं। तो कुछ आप क्वेश्चंस उठाओगे, उन्हें उसमें एक्यूरेट आंसर्स लाने की पूरी कोशिश करोगे। उनमें से एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है। मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा है कि एग्जाम में आएगा, आरआरबी के एग्जाम में तो नहीं मिलने वाला है, मेंस में भी मैं, मुझे ऐसा लग रहा है। कुछ glasses are not files, all tanks are glasses. अब इसमें एक ट्रिक होती है और एक होता है बिल्कुल सिंपल, सिंपली आप कर दो। सिंपली कैसे करोगे ये देखो, हर एक स्टेटमेंट देखो होता क्या है, ये कंक्लूजन राइट होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट। हमें इस कंक्लूजन से पता लगाना है कि ये किस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग राइट कंक्लूजन है। अगर हम पहले का देखें तो इसका वेन बना लो, कितनी देर लगेगी, कुछ सेकंड लगेंगे। कुछ टैंक पाइप है, जैसे आपने बना लिया टैंक का कुछ हिस्सा पाइप में है, फिर कुछ पाइप ग्लासेस हैं, पाइप का कुछ हिस्सा ग्लास में है। No file is pipe, file को अगर अलग रखा और कोई भी फाइल पाइप पे नहीं है, ठीक है। अब इसमें कुछ कुछ हिंट्स भी होती है, क्लूज भी होते हैं, वो आपको प्रैक्टिस के बाद पता चलेगा। कुछ नेगेटिव चीज मिल गई तो वो वाला स्टेटमेंट कट हो जाता है, ये सब चीजें भी होती है, बताएंगे। कुछ दो वेरिएबल्स को पकड़ लिया जाता है, ठीक है। अब ये बन गया। अब क्या इसके अकॉर्डिंग ये कंक्लूजन सही बैठ रहा है? बिल्कुल बेसिक बता रही हूँ आपको। कुछ ग्लासेस फाइल नहीं है, सही बात है क्या इसमें? ग्लासेस का कुछ हिस्सा फाइल में नहीं है, हाँ ये वाला हिस्सा नहीं है, ये बात तो सही बैठी। सभी टैंक ग्लास हैं, ये सभी टैंक इस ग्लास के अंदर है क्या? नहीं ना, दोनों अलग अलग बैठे हैं, तो ये बात तो यहाँ पे फ्लॉप हो गई, गलत हो गई, ठीक। तो ये वाला स्टेटमेंट तो नहीं है इस कंक्लूजन का। अगर इसका वेन बनाऊं मैं, ऑल ग्लासेस आर पाइप, ये सभी ग्लासेस पाइप में आ जाएंगे, और यहाँ पे लिखने की जगह नहीं है क्या आगे? नहीं है। हम्म। सभी ग्लासेस पाइप में आ जाएंगे, कुछ पाइप टैंक है, पाइप का कुछ हिस्सा टैंक में आ गया। नो फाइल इज पाइप, कोई भी फाइल पाइप में नहीं है, कोई भी फाइल इस पाइप में नहीं है, ठीक है। अब बताइए सेटिस्फाई कर रहा है क्या ये कंक्लूजन? कुछ ग्लास फाइल नहीं है, ग्लास का कुछ हिस्सा फाइल में नहीं है, अरे कोई भी हिस्सा नहीं है तो कुछ भी नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट सही है। सभी टैंक ग्लास है, ये सभी टैंक ग्लास में दिख रहे हैं क्या? फिर ये गलत हो गया। तीसरा देखेंगे, सभी टैंक पाइप है, ये बना लो, सभी टैंक पाइप के अंदर, ये तीसरा बना रही हूं मैं। सम पाइप आर ग्लासेस, कुछ पाइप ग्लास में है। सम फाइल्स आर ग्लासेस, कुछ फाइल्स ग्लास में है। अब देखो कंक्लूजन, कुछ ग्लासेस फाइल नहीं है, ग्लासेस का कुछ हिस्सा फाइल में नहीं है। भाई पॉजिटिव बात हो रही थी, नेगेटिव कंक्लूजन कैसे आ जाएगा? तो ये बात तो गलत है, गलत हो गई ये बात भी, ये वाला स्टेटमेंट भी गलत है, ठीक ठीक है। आगे चलते हैं फोर्थ में, ऑल टैंक्स आर पाइप्स, सभी टैंक पाइप हैं, ये सभी टैंक पाइप के अंदर आ गए। सभी पाइप ग्लासेस हैं, ये सभी पाइप ग्लासेस के अंदर आ गए। नो फाइल इज पाइप, कोई भी फाइल पाइप नहीं होंगे, कोई भी फाइल पाइप में नहीं होंगे, ठीक है। आगे देखिएगा, अब कंक्लूजन मैच कीजिए उसके अकॉर्डिंग। कुछ ग्लासेस फाइल नहीं है, ग्लासेस का कुछ हिस्सा, हाँ ये वाला हिस्सा ग्लासेस का कभी भी फाइल में नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, राइट है। सभी टैंक ग्लास हैं, ये सभी टैंक ग्लास के अंदर बैठे हैं, हाँ बैठे हैं, ये वाला सही हो गया। जब ये एग्जाम में आया था तो इसमें जो सेकंड वाला था कंक्लूजन वो इसका आंसर हो गया था। मतलब कि अगर आप ऐसे डायग्राम बना के, ये तो मैंने थोड़ा ट्रिकी दिया था, डायग्राम बना के करते हैं तो वो आपको बिल्कुल ऐसा नहीं है कि वो नीचे तक लेके जाएगा रिवर्स syllogism में, ठीक है। आरआरबी के पेपर में अगर आ जाए ये, अगर बाई चांस आ गया ये, या फिर ibps po के पेपर में आ गया, तो ज़्यादातर वो यही करता है कि स्टार्टिंग में ही आपको सेकंड या थर्ड के अंदर वो आपको आंसर दे देगा, ठीक है।
ओके, तो अब मैं यहाँ पे ही वाइंड अप करती हूँ इस सेशन को। यहाँ पे मैंने सारे ही आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए हैं, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी, हर एक कॉन्सेप्ट से रिलेटेड प्रैक्टिस भी कराई है। Now it's your time. Syllogism मैंने आपको बिगिनर से प्रो लेवल तक का करा दिया है, इसके बाहर आपको कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा, एक भी कॉन्सेप्ट इसके बाहर आपको नहीं मिलेगा। हर एक वर्ड, कोई भी एलियन वर्ड भी आता है तो वो मैंने आपको सिखा दिया है।